बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में कुछ मेटल आयन का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है। तो इसमें Al plus सी से एल्यूमिनियम का रिडक्शन पोटेंशियल जो वैल्यू है वो है minus one point six six volt दिया हुआ है। Ag प्लस से Ag का जो रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है ये है point eight zero. K plus से K का वैल्यू है minus two point nine three volt और Cr plus three से क्रोमियम का वैल्यू दिया हुआ है minus point seven four volt दिया हुआ है रिस्पेक्टिवली। अब इस वैल्यूज़ का यूज़ करके आपको बताना है what is the correct decreasing order of reducing power of the metal. तो ध्यान देंगे मेटल का जो रिड्यूसिंग पावर होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है रिडक्शन पोटेंशियल। तो जिस मेटल का रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, ज़्यादा हाई होगा, उसका रिडक्शन उसका रिड्यूसिंग पावर क्या होगा, लो होगा। रिवर्स हो सकते हो, जिस मेटल का रिड्यूसिंग पावर क्या होगा, सबसे ज़्यादा हाई होगा, उसका रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, सबसे लोएस्ट होगा। तो सबसे लोएस्ट रिडक्शन पोटेंशियल किसका दिया हुआ है, तो K प्लस से K का दिया हुआ है। तो K प्लस से K में मेटल कौन है, पोटेशियम। तो पोटेशियम का रिड्यूसिंग पावर क्या होगा, हाईएस्ट होगा। उसके बाद जो है aluminium, then chromium, then silver. Option B आपका करेक्ट होगा। तो सिर्फ फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्या है, जिस मेटल का रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट होगा उसका रिड्यूसिंग पावर क्या होगा, लोएस्ट होगा। या फिर आप उल्टा बोल सकते हो, जिस मेटल का रिडक्शन पोटेंशियल लोएस्ट होगा उसका रिड्यूसिंग पावर क्या होगा, हाईएस्ट होगा। तो अल्टीमेटली आपका आंसर क्या था, बी। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपके button cell का नेट सेल रिएक्शन दिया हुआ है और उसका जो हाफ सेल इन्वॉल्व है उसका पोटेंशियल भी दिया हुआ है। और अल्टीमेटली आपको पता क्या करना है, आपको इस सेल का ई नोट वैल्यू निकालना है, यानी ई नोट सेल निकालना है आपको, ठीक है। तो ध्यान देंगे आपको अल्टीमेटली क्या दिया, आपको दिया हुआ रिडक्शन पोटेंशियल, आपको दिया हुआ है रिडक्शन पोटेंशियल। तो रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म में अगर हम बात करते हैं कि नेट सेल रिएक्शन जो है, यानी नेट सेल पोटेंशियल कैसे निकालेंगे, तो बहुत सिंपल है। आप क्या करना, जो कैथोड होगा, कैथोड का रिडक्शन पोटेंशियल ले लेना माइनस एनोड का ले लेना, एनोड का रिडक्शन पोटेंशियल ले लेना। तो यहाँ पे ऑलरेडी आपको रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, तो बस आपको जज करना है इसमें कैथोड कौन होगा, एनोड कौन होगा। तो ध्यान देना, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल लोएस्ट होगा उसको आप एनोड बनाओगे। जैसे यहाँ पे जिंक प्लस टू से जिंक का जो वैल्यू है नेगेटिव में है, यानी इसका वैल्यू लोएस्ट होगा, तो ये बनेगा एनोड और सिल्वर बनेगा, यानी Ag2 जो है बनेगा कैथोड। तो दोनों के वैल्यू को पुट कर देते हैं ना। कैथोड का वैल्यू कितना लिया हुआ आपके पास सिस्टम में, पॉइंट थ्री फोर, और एनोड जो है उसका वैल्यू कितना, माइनस पॉइंट सेवन सिक्स। अब ध्यान देंगे दोनों को सम कर लो तो कितना हो जाएगा अल्टीमेटली, तो अल्टीमेटली हो जाएगा वन पॉइंट वन वोल्ट, यानी इसका जो आंसर होगा सी होगा करेक्ट।
तो ये था आपका अप्रोच। इसको आप ऐसे भी सोच सकते हो। तो सेल पोटेंशियल का एक और तरीका आप समझा रहे हैं कि एनोड सेल जब भी आप निकालना होता है तो बहुत सिंपल सा तरीका होता है कि जिस इलेक्ट्रोड पे जो प्रोसेस हो रहा है उसी का पोटेंशियल को आप मेजर कर लो। तो जैसे मान लेते हैं कि एनोड में प्रोसेस क्या होता है, एनोड में प्रोसेस ऑक्सीडेशन होता है। तो ऑक्सीडेशन होता है तो वहाँ का आप ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पता करोगे, बात समझे। और कैथोड में प्रोसेस क्या होता है, कैथोड में प्रोसेस होता है रिडक्शन। तो आपको कैथोड का चाहिए रिडक्शन पोटेंशियल, यानी मैं सिंपली बता रहा हूँ कि जिस इलेक्ट्रोड पर जो प्रोसेस हो रहा है उसका पोटेंशियल पता कर ले। तो एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है तो वहाँ का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पता कर ले, कैथोड में रिडक्शन होता है रिडक्शन पोटेंशियल पता कर ले, दोनों को जोड़ लोगे तो भी ई नोट से मिल जाएगा। बुक में फॉर्मूला नहीं होता है लेकिन ज़्यादा लॉजिकल है। तो आपका इस केस में एनोड क्या था, एनोड था जिंक, जिंक प्लस टू से जिंक का जो था एनोड पे होगा रिएक्शन हो, तो यहाँ पे उसका रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है तो उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होता है, तो सेम रिएक्शन का जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है जस्ट नेगेटिव होता है रिडक्शन पोटेंशियल के, यानी इस केस में एनोड का जो अगर बात करेंगे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना होगा तो हो जाएगा पॉइंट सेवन सिक्स वोल्ट, यानी जस्ट नेगेटिव को पॉजिटिव कर दिया हम लोग, इतना ही काम करना है। और कैथोड का मेरे को चाहिए रिडक्शन पोटेंशियल जो कि गिवन दिया हो क्वेश्चन में कितना दिया हो पॉइंट थ्री फोर, तो इसका समेशन कितना हो जाएगा वन पॉइंट वन फिर से हो जाएगा। तो आप इस तरीके से भी सोच के इस क्वेश्चन को बना सकते हो। कभी-कभी क्या होता है, ये तरीका भी आपसे पूछा जा सकता है कि इस तरह से भी हम कैसे सेल को पोटेंशियल को निकाल सकते हैं। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने हैलोजन्स का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, यानी हैलोजन अपने हैलाइड्स में कन्वर्ट कर रहा है, उसका प्रोसेस का रिडक्शन जो हो रहा है उसका पोटेंशियल गिवन दिया हुआ आपके पास। अब बोला गया है इनमें से आपको चूज करना है strongest oxidising agent and strongest reducing agent. तो ध्यान देंगे जिस हैलोजन का रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट होगा वो खुद को रिड्यूस करना चाहेगा, यानी वो बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। तो इन वैल्यू को चेक करोगे तो हाईएस्ट जो वैल्यू है रिडक्शन पोटेंशियल का किसका है, एफ टू से एफ माइनस का। तो जो फ्लोरीन होगा उसका टेंडेंसी होगा रिड्यूस करने का, यानी बेस्ट क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। ठीक है, तो एक ही जगह पे ये ऑप्शन दिया हुआ ऑप्शन ए में, तो हम लोग बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट चूज कर लिए एफ टू। अगर हम बात करते हैं कि बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन होगा, तो ध्यान देना जिसका रिडक्शन पोटेंशियल लोएस्ट होगा उसका रिड्यूस होने का टेंडेंसी क्या है, लो है, तो उसके जो अनायन फॉर्म कर रहा है वो बैक आना चाहेगा, बैक मतलब खुद को ऑक्सीडाइज करेगा। तो उस केस में जो अनायन है उसका खुद को ऑक्सीडाइज करेगा तो क्या होगा, उसका रिड्यूसिंग पावर क्या होगा, हाईएस्ट होगा। इन यहाँ पे आप देखोगे आई टू से आई माइनस का रिडक्शन पोटेंशियल लोएस्ट है, तो उस केस में जो अनायन है, अनायन का टेंडेंसी जो होता है ऑक्सीडाइज करने का सबसे ज़्यादा होगा, यानी रिवर्स आने का सबसे ज़्यादा होगा। तो अनायन क्या होगा, खुद को ऑक्सीडाइज करेगा तो उसका reducing पावर क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो इसमें जो होगा हाईएस्ट reducing पावर यानी रिड्यूसिंग एजेंट जो होगा वो होगा आई माइनस का। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपके पास तीन मेटल है, एक्स वाई जेड, और तीनों का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है और बोला है इसको अरेंज करना है reducing पावर ऑफ के अकॉर्डिंग। तो ध्यान देंगे, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल लोएस्ट होगा वो मेटल खुद को ऑक्सीडाइज करना चाहेगा, यानी उसका reducing पावर क्या होगा, हाईएस्ट होगा। तो सबसे लोएस्ट वैल्यू किसका दिया हुआ बच्चों लोग, जेड का दिया हुआ है माइनस थ्री, जेड के बाद होगा एक्स, और सबसे हाईएस्ट जो है रिडक्शन पोटेंशियल किसका है, आपका वाई का है, तो उसका reducing पावर क्या होगा, लोएस्ट होगा। तो reducing पावर का अगर ऑर्डर अरेंज करते हैं तो हाईएस्ट होगा जेड, देन होगा एक्स, देन होगा वाई, यानी ऑप्शन सी क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, आपके सामने दो इलेक्ट्रोड दिया हुआ है, एक में एस एन प्लस फोर से प्लस टू जा रहा है और उसका रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है पॉइंट वन फाइव वोल्ट दिया हुआ है, और एक इलेक्ट्रोड दिया हुआ है क्रोमियम प्लस थ्री से क्रोमियम वाला, जिसका वैल्यू है minus point seven four volt दिया हुआ है। अब बोला गया है इन दोनों अगर इलेक्ट्रोड को यूज करके हम सेल बनाएंगे तो सेल का पोटेंशियल क्या होगा पता करना है। तो ध्यान देना, जो सेल का पोटेंशियल बनेगा तो इसमें आपको पहले पता करना पड़ेगा इसमें एनोड कैथोड किसको लोगे। तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट होगा इन दोनों में उसको लेंगे आप कैथोड, और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल इन दोनों में लो होगा उसको लेंगे एनोड। तो सिंपल सा आप फॉर्मूला पढ़े होगे, E right minus E left. Right मतलब होता है कैथोड और लेफ्ट मतलब होता है एनोड, जो कि सेल रिप्रेजेंटेशन में आप जानते होंगे लेफ्ट राइट का मतलब। तो कैथोड इसमें से कौन बनेगा, तो ध्यान देना एस एन प्लस फोर है उससे एस एन प्लस टू जाएगा तो उसका जो आर पी है हाई है तो उसको बना लेना कैथोड, और जिस इस क्रोमियम प्लस से क्रोमियम का जो आर पी है इन पोटेंशियल लो है तो उसको बना लोगे आप एनोड। तो इसमें वैल्यूज क्या होगा, तो वैल्यूज को पुट करो point one five minus of minus point seven four, इसका समेशन क्या आ जाएगा पॉइंट एट नाइन वोल्ट, यानी आंसर जो होगा बी होगा करेक्ट। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। इसको एक और तरीके से हम एनालाइज कर सकते हैं हम लोग, कैसे कर सकते हैं तो ध्यान देंगे, जब भी आपको सेल का पोटेंशियल पूछा जाता है तो इसमें एक और तरीका है, आप बोलोगे कि जो एनोड है, जो एनोड है, एनोड प्रोसेस क्या होता है, ऑक्सीडेशन। तो एनोड पे ऑक्सीडेशन प्रोसेस होगा तो एनोड का हमको चाहिए ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, क्योंकि वहाँ प्रोसेस ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। और जो कैथोड होता है वहाँ प्रोसेस क्या होता है, वहाँ पर प्रोसेस होता है रिडक्शन, तो वहाँ पे जो प्रोसेस हो रहा है उसका पोटेंशियल दो। तो क्या पुट करोगे आप, रिडक्शन पोटेंशियल पुट करोगे।
तो यहाँ पे आपको इस कपल में आपका कैथोड कौन था, एस एन प्लस फोर से प्लस टू, तो उसका आपको आर पी चाहिए, तो आर पी आपको दिया हुआ है पॉइंट वन फोर, वो पॉइंट वन फाइव, तो पॉइंट वन फाइव पुट करना था आपको। इसमें एनोड किसको हमें बना लिए, क्रोमियम प्लस थ्री से क्रोमियम का जो कपल है वो बन गया आपका एनोड, यानी वहाँ प्रोसेस क्या होगा, वो रिवर्स होगा, यानी वहाँ प्रोसेस क्या हो रहा होगा, क्रोमियम जाएगा क्रोमियम प्लस थ्री में, तो वहाँ का जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होगा वो उसके रिडक्शन पोटेंशियल का जस्ट नेगेटिव होगा। तो यहाँ पे इसका रिडक्शन पोटेंशियल कितना दिया हुआ था, माइनस पॉइंट सेवन फोर वोल्ट, उसका जस्ट नेगेटिव क्या होगा, यानी पॉइंट सेवन फोर होगा, तो यहाँ पे आप पॉइंट सेवन फोर को पुट कर दोगे। तो ये भी आप सोच सकते हो। तो इसका वैल्यू क्या होगा, नेट सम होगा कितना आएगा, पॉइंट एट नाइन वोल्ट आ जाएगा। यानी ये भी एक तरीका है आपकी एनोड सेल को निकालने का, जिस इलेक्ट्रोड पे जो प्रोसेस हो रहा है उसी प्रोसेस के पोटेंशियल को लेकर जोड़ दो। यानी एनोड का आपको चाहिए ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्योंकि यहाँ प्रोसेस ऑक्सीडेशन होता है, और कैथोड का चाहिए आपको रिडक्शन पोटेंशियल क्योंकि यहाँ प्रोसेस क्या हो रहा है, रिडक्शन होता है। उसको एडअप करके आपको नेट सेल पोटेंशियल मिल जाएगा। तो ये था बच्चों लोग इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके सामने R M plus two plus three और आई माइनस आयन है, और इसमें आपके पास बोला गया है कि एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस टू का जो पोटेंशियल दिया हुआ है पॉइंट सेवन सेवन वोल्ट दिया हुआ है, और आई टू से आई माइनस का जो पोटेंशियल है वो दिया हुआ पॉइंट फाइव थ्री सिक्स वोल्ट दिया हुआ है। अब बोला है इसमें कौन सा रिएक्शन फेवर करेगा, तो ध्यान देंगे दोनों का आपको रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा वो बिहेव करेगा कैथोड की तरह, यानी वहाँ पर रिडक्शन होगा, और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल लो होगा वो बिहेव करेगा एनोड की तरह, यानी वहाँ पे क्या हो, ऑक्सीडेशन होगा। तो आप देखिएगा आर एन प्लस सी से प्लस टू का जो आर पी है ज़्यादा हाई है, यानी यहाँ पे आर एन प्लस सी से प्लस टू जाना चाहेगा, और आप देखोगे कि जो आई टू से आई माइनस का वैल्यू जो है थोड़ा लो है, तो यानी लो है तो इसको आप क्या मानोगे, इसको मानोगे एनोड, यानी यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो अल्टीमेटली क्या होगा, आई माइनस से कन्वर्ट होगा आई टू में। तो रिएक्शन जो फेवर करेगा उसमें आर एम प्लस थ्री से प्लस टू जाएगा और आई माइनस से क्या होगा, आई टू आएगा, यानी ऑप्शन जो सी होगा, सी होगा करेक्ट। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में बोला गया है कि आप इनोड सेल को किस किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो, तो ध्यान देना। तो फंडामेंटल अप्रोच जो होगा, ध्यान सुनना, आपका जो इनोड सेल होता है उसको आपको सिंपली क्या करना है, एनोड और कैथोड का सम करना है, ठीक है। तो एनोड और कैथोड का सम करना है, तो एनोड पे प्रोसेस क्या होता है, ऑक्सीडेशन। तो सिंपली क्या करना है, जो इलेक्ट्रोड पे जो प्रोसेस होगा उसके पोटेंशियल को जोड़ लो। तो एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, कैथोड पे क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो जब सेल वर्क कर रहा होगा तो एनोड पे ऑक्सीडेशन हो रहा होगा और कैथोड पे क्या होगा, रिडक्शन हो रहा होगा। तो उस केस में आपको सिंपली क्या करना है, आपको एनोड का लेना है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ठीक है, और कैथोड का लेना है आपको रिडक्शन पोटेंशियल। तो ये बाय डिफॉल्ट आपको ये चाहिए होता है। बात समझ में आया? तो शॉर्ट में हम बोल रहे हैं कि एनोड का हमको चाहिए ओपी, ओपी मतलब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, और कैथोड का चाहिए हमको आरपी, यानी रिडक्शन पोटेंशियल चाहिए। तो ये लॉजिकल वे है। अगर मान लेते हैं दो, इस केस में अगर आपको मान लेते हैं कि तुमको दे देगा दोनों का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे देगा, यानी एनोड का भी ओपी है तो एनोड का ओपी कोई दिक्कत नहीं है, और कैथोड का भी ओपी दे देगा तो कैथोड को ओपी को आपको आरपी में चेंज करना पड़ेगा। आरपी में कैसे चेंज करोगे? उसको माइनस से मल्टीप्लाई करके, यानी नेगेटिव ऑफ कैथोड का ओपी, यानी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, ये भी एक फॉर्मूला हो सकता है। अगर मान लेते हैं कि दोनों का आरपी दे देगा, दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल दे देगा, तो उस केस में क्या करोगे? तो उस केस में आपको कैथोड का तो आरपी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट एनोड पर, एनोड का आपको ओपी चाहिए और कैथोड का आपको अगर आपको आरपी दिया हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है। एनोड का भी अगर आरपी दिया हो तो उसमें ओपी में चेंज करना पड़ेगा, तो एनोड को के आरपी को ओपी में कैसे चेंज करेंगे? तो उसको माइनस से मल्टीप्लाई करके, तो ये भी एक फॉर्मूला हो सकता है, ठीक है। और अगर मान लेते हैं कि आपको कैथोड का ओपी दे दे और एनोड का आरपी दे दे, उसमें क्या होगा? तो उसमें माइनस मल्टीप्लाई करके एनोड के आरपी को आप ओपी में चेंज किए और माइनस मल्टीप्लाई करके कैथोड के ओपी को आप आरपी में चेंज किए, तो ये भी आपका सेल पोटेंशियल का फॉर्मूला हो सकता है। अब ध्यान देंगे, इसको यूज़ करके देखते हैं कि कौन सा सेटिस्फाई करेगा। तो ई ऑफ द सेल में ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ एनोड ये सही है और minus reduction potential of cathode ये गलत हो जाएगा, क्योंकि आपका जो प्रोसेस यहाँ पे साइन प्लस होता तो सही हो जाता, ठीक है, यहाँ पे माइनस नहीं होता, प्लस होता है, यानी oxidation potential of anode and plus reduction potential of cathode होने से सही होता है, यानी आपका वन गलत हो गया। अगला बोला गया है oxidation potential of anode and plus reduction potential of cathode, ये आपका सही है, ठीक। इन जो प्रोसेस हो रहा है उसको सिंपली ऐड कर दिया गया है। थर्ड में बोला गया है रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ एनोड, तो ध्यान देना एनोड में प्रोसेस ऑक्सीडेशन होता है, तो इसका आरपी लेते तो यहाँ पे माइनस साइन होना चाहिए था, तो माइनस साइन नहीं दिया हो इसलिए गलत हो जाएगा। अगला पॉइंट है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ऑफ एनोड, सही है, जो प्रोसेस हो रहा है उसका पोटेंशियल, एंड माइनस, माइनस यहाँ माइनस साइन है, minus oxidation potential of cathode, तो ध्यान देना आपको कैथोड का क्या चाहिए था, रिडक्शन पोटेंशियल, तो यहाँ माइनस से जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं उससे क्या होता है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो है कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, रिडक्शन पोटेंशियल में, तो ये भी वैल्यू क्या होगा, सही होगा, यानी आपका जो टू और जो फोर है वो सही होगा। इसमें बस ये आपको करेक्शन करना था कि यहाँ पे माइनस साइन दिया हुआ है जो कि मिसिंग था हमारे क्वेश्चन में, तो यहाँ माइनस साइन आप लगा लेना, ठीक है। तो टू और फोर क्या होगा, करेक्ट होगा, इसका मतलब, इसका मतलब ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके पास दो हाफ सेल दिया हुआ, दोनों का ऑक्सीडेशन प्रोसेस रिप्रेजेंटेड है, तो दोनों का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया हुआ है, ठीक है। अब बोला गया इनमें स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा होगा, तो चूंकि आपको ऑक्सीडेशन प्रोसेस का पोटेंशियल दिया हुआ है तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा होगा उतना ही उसका ऑक्सीडाइज होने का टेंडेंसी ज़्यादा होगा, उतना ही उसके आयन का रिड्यूस होने का टेंडेंसी क्या होगा, कम होगा। तो आप ध्यान देना, चूँकि यहाँ पे आपका माइनस साइन लगा हुआ है तो आप बताओगे कि किसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा दिया हुआ है, तो ज़्यादा दिया हुआ इसका माइनस पॉइंट थ्री फाइव, तो जिसका ज़्यादा है वो वापस रिड्यूस होना का टेंडेंसी कम होगा, और जिसका कम है ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, तो इसका कम है तो वापस रिड्यूस होना चाहता है, तो वापस रिड्यूस कौन होगा, आयरन प्लस थ्री। तो आयरन प्लस थ्री से जब प्लस टू होगा तो उसका जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा पॉइंट सेवन सेवन, यानी पॉइंट सेवन सेवन वोल्ट हो जाएगा। यानी जो स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा वो होगा आयरन प्लस थ्री, यानी ऑप्शन ए क्या होगा, करेक्ट होगा। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों वापस हमने एक सेल का रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है, इसमें एनोड पे क्या है, ए से ए प्लस है, और कैथोड पे क्या है, बी प्लस से बी फॉर्म कर रहा है। और उसका सेल का पोटेंशियल पॉजिटिव दिया हुआ है, यानी सेल वर्क कर रहा है, ठीक है। तब सेल वर्क करता तो सेल रिएक्शन क्या होगा, तो ए हो, ए से जाएगा ए प्लस में, और बी प्लस से क्या बनेगा, बी बनेगा। तो आप देखोगे सेल रिएक्शन किसके साथ मैच कर रहा है, तो मैच कर रहा है ऑप्शन ए के साथ। ऑप्शन ए क्या होगा, करेक्ट होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोगों सामने आयरन प्लस टू से आयरन का आरपी दिया हुआ है, यानी रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है minus point four four one volt, और आयरन प्लस थ्री से प्लस टू का भी रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है point seven seven one volt. तो बोला गया है कि standard E M F the reaction क्या होगा। तो इस रिएक्शन में क्या है, आयरन से आयरन प्लस टू को बनाया गया है क्या, एनोड बनाया गया है, और आयरन प्लस थ्री से प्लस टू को बनाया गया है कैथोड, यानी ये रिएक्शन हो रहा होगा। यानी इस हाफ सेल को आपको बनाना है एनोड और इसको बनाना है कैथोड। तो आपका जो एनोड सेल होगा, तो दोनों का चूंकि आरपी दिया हुआ है, तो कैथोड का आरपी माइनस एनोड का आरपी, तो कैथोड का आरपी कितना, point seven seven one minus of minus point four four one volt. इसको आप एडअप कर लो, तो एडअप कर लोगे तो क्या हो जाएगा, तो ध्यान देंगे एडअप करने पे वैल्यू कितना हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा one point two one two volt हो जाएगा। तो ये था प्रोसेस का निकालने का। इनफैक्ट आप ऐसे भी सोच सकते हो कि जो एनोड बनेगा तो दोनों का चूंकि आरपी दिया हुआ है, तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, ज़्यादा होगा, वो बनेगा कैथोड, जो बनेगा कैथोड, और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल कम होगा बनेगा एनोड। तो उसमें एनोड सेल कैसे निकालेंगे, तो जिसका पोटेंशियल आरपी हाई है वो बनेगा कैथोड, तो उसका आप रिडक्शन पोटेंशियल ले लो point seven seven one volt, और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल कम होगा उसको बना होगा एनोड, तो उसको आपको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल चाहिए। तो चूंकि आपको आरपी दिया हुआ है तो आरपी को ओपी यानी रिडक्शन पोटेंशियल को ऑक्सीडेशन पोटेंशियल में कैसे चेंज करते हैं, माइनस से मल्टीप्लाई करके, तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हो जाएगा point four four one volt, उसको सिंपली आप ऐड कर लो, तो point four four one volt को ऐड कर लिए तो भी आंसर सेम होगा one point two one two volt. मतलब आप किसी भी तरीके सॉल्व करो कोई दिक्कत नहीं है। तो पहला वाला जो अप्रोच था आपके बुक में लिखा हुआ होता है, सेकंड वाला बुक जो अप्रोच है ज़्यादा लॉजिकल है कि एनोड का चाहिए ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और कैथोड का चाहिए आपको रिडक्शन पोटेंशियल, तो इस तरह से इसका आंसर आपको मिल सकता है। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके सामने एफ ई प्लस टू से एफ ई का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ minus point four four and F E plus three से प्लस टू जाने का जो रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है पॉइंट सेवन सेवन दिया हुआ है, यानी दोनों का आपको रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है। आपसे पूछा गया है कि अगर F E plus two plus three in F E का ब्लॉक्स को अगर एक साथ रखेंगे तो क्या हैपन होगा। तो ध्यान देना यहाँ पे दो आपके इलेक्ट्रोड का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, तो आप ध्यान देना कौन सा इलेक्ट्रोड पे ऑक्सीडेशन होगा और किस पे रिडक्शन होगा आपको पहचानना है। तो दोनों का चूंकि आपको रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल ज़्यादा होगा वहाँ पे रिडक्शन होगा और जिसका रिडक्शन पोटेंशियल कम होगा वहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो इन दोनों में आपके इस पॉइंट पे रिडक्शन होगा क्योंकि यहाँ पर आरपी वैल्यू क्या हाई है और यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। यानी इस सेल रिएक्शन को हम लिख के देखें तो इसमें क्या होगा, एफ ई से एफ ई प्लस टू बनेगा, यानी यहाँ ऑक्सीडेशन होगा और आयरन प्लस थ्री से क्या होगा, प्लस टू बनेगा। अब इन दोनों को जोड़ करके नेट सेल रिएक्शन लिख लो, तो नेट सेल रिएक्शन क्या होगा, F E F E plus three gives two F E plus two. अब इस प्रोसेस में हो क्या रहा है कि अगर इन सब के ब्लॉक को तुम एक साथ रखे हो तो आपका अल्टीमेटली क्या होगा, आयरन और आयरन प्लस थ्री प्रोसेस में क्या होगा, कंज्यूम होगा, और आयरन प्लस टू क्या होगा, बिल्ड होगा। यानी समय के साथ क्या होगा, आयरन यानी एफ ई और एफ ई प्लस थ्री का अमाउंट क्या होगा, घटेगा, और एफ ई प्लस टू क्या होगा, बढ़ेगा। यानी ऑप्शन जो होगा बी, बी हमारे सॉल्यूशन से मैच कर रहा है। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके सामने दो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया हुआ है, ध्यान ना, इन दोनों का ऑक्सीडेशन प्रोसेस का पोटेंशियल दिया हुआ है, इन दोनों का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल मेरे पास दिया हुआ है। तो अगर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया रहता है तो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज़्यादा होगा उसका टेंडेंसी ऑक्सीडाइज होने का होगा, तो उसको आप एनोड बनाओगे। तो इसमें आप जिंक से जिंक प्लस टू को एनोड बनाओगे, ये आपका एनोड हो गया, और आर एन से आर एन प्लस टू को आप क्या बनाओगे, कैथोड बनाओगे। अब दोनों में आपको क्या दिया हुआ, दोनों में आपको ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया हुआ है। तो आप जो ई नोट सेल निकालोगे तो ई नोट सेल जो होगा उसमें क्या होगा, उसमें आपका कैथोड का आरपी चाहिए। तो कैथोड का चूँकि ओपी दिया हुआ है आपको, तो उसको आरपी में चेंज करेंगे, क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यानी बेसिकली आपको चाहिए एनोड जो भी है, एनोड का ओपी चाहिए और कैथोड जो है उसका आपको आरपी चाहिए। तो एनोड जिंक है तो जिंक का आपको ओपी दिया हुआ है, ओपी कितना, पॉइंट सेवन सिक्स, और कैथोड का आपको आरपी चाहिए था, कैथोड का दिया क्या है, ओपी दिया हो क्वेश्चन में plus point four four, RP कितना होगा, माइनस पॉइंट फोर फोर। तो इसको यहाँ पुट करोगे, कैथोड का आपको आरपी चाहिए तो minus point four four volt हो जाएगा। इन दोनों को आप सम कर लो तो सम करके आ जाएगा ये plus point three two volt. तो आपके जो है ये जो सेल आप बनाए हो इसका जो पोटेंशियल होगा ये होगा ऑप्शन डी, यानी पॉइंट थ्री टू वोल्ट। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, आपके सामने इलेक्ट्रोकेमिकल सेल सेटअप किया हुआ है और उसका सेल का रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है। तो आपके एनोड पे एच टू गैस के प्रेशर का वैल्यू वन ए है और यहाँ पे एच सी एल का पॉइंट वन मोलरिटी है। राइट साइड में कैथोड वाले पॉइंट पे आपके पास है acetic acid point one molar और आपका एच टू गैस होगा वन ए टी एम। तो आपके पास ध्यान देना, जो एनोड पे प्रोसेस होगा उसमें क्या होगा, आपका एच टू गैस से एच प्लस जाएगा। अब जो एच प्लस आ रहा है आपका स्ट्रॉन्ग एसिड से आ रहा है, तो यहाँ पे एच प्लस का अमाउंट को लिख सकते हो पॉइंट वन मोलर, यहाँ पे टू लगा दो। राइट से जो कैथोड होगा उसमें क्या होगा, टू एच प्लस से एच टू जाएगा, एच टू का प्रेशर यहाँ भी क्या है वन ए टी एम है और लेफ्ट साइड में क्या था वन ए टी एम था। अब यहाँ जो कॉन्सेंट्रेशन, यहाँ जो एच प्लस आ रहा है ये आ रहा है वीक एसिड से, तो वीक एसिड से आएगा तो यहाँ पे एच प्लस का जो अमाउंट होगा वो पॉइंट वन से छोटा होगा, जो भी होगा एक्स मान लेते हैं हम लोग, ठीक। अब ध्यान देंगे इन दोनों रिएक्शन को ऐड करके जब नेट रिएक्शन लिखते हो तो आपका अल्टीमेटली आ जाएगा टू एच प्लस जो है ये वाला, इसको यहाँ लिख रहे हैं हम लोग, से टू एच प्लस, यहाँ पे कौन सा एच प्लस है, ये वाला एच प्लस है, दोनों को जोड़ने पे मिलेगा। अब यहाँ जो एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन होगा उसे एक्स माना गया है, एक्स का वैल्यू क्या होगा पॉइंट वन से छोटा होगा, और यहाँ जो है पॉइंट वन होगा जो कि एच सी एल से आया है, क्योंकि एच सी एल का ऐसा स्ट्रॉन्ग एसिड है और आपका एसिटिक एसिड वीक एसिड होता है तो फुली आयनाइज करेगा नहीं, तो हम जो अमाउंट होगा वो पॉइंट वन से काफ़ी कम आएगा, काफ़ी कम आएगा। अब पॉइंट है इस रिएक्शन में आपका एन कितना लेंगे तो एन होगा टू, एन इलेक्ट्रॉन कितना लेंगे एन होगा टू। अगर इसी रिएक्शन को आप ऐसा लिखते यहाँ पे टू टू कैंसिल, अगर टू टू को कैंसिल करना चाहते हैं आप तो टू टू अगर कैंसिल करते हैं अगर इन दोनों टू को, तो उस केस में आ जाता एच प्लस से एच प्लस, और उस केस में एन क्या हो जाता है, एन हो जाता वन। आप कोई भी रिएक्शन लोगे आंसर सेम आएगा, कोई टेंशन मत लो, आंसर सेम आने वाला है। तो मान लेते हैं कि हम ऊपर वाले इस रिएक्शन को फॉलो कर रहे हैं, तो इसका इस रिएक्शन का क्यू क्या लिखोगे, तो क्यू हो जाएगा एच पॉइंट वन का स्क्वायर डिवाइडेड बाई एक्स का स्क्वायर, यानी पॉइंट वन बाई एक्स का होल स्क्वायर। अभी जो चूँकि एक्स एक्स पॉइंट वन से काफ़ी छोटा है तो क्यू का वैल्यू जो वैल्यू होगा वो आपका वन से बढ़ा जाएगा, वन से काफ़ी ज़्यादा बढ़ा जाएगा, ठीक है, याद रखना। तो अल्टीमेटली आपका जो नर्न्स्ट इक्वेशन सेटअप करोगे तो इस न, का नर्न्स्ट इक्वेशन चूँकि एक कॉन्सेंट्रेशन सेल है तो यहाँ पे जो ई सेल होगा ये क्या होगा, E naught cell minus zero point zero five nine by N log Q. अब ध्यान देंगे यहाँ पे चूँकि ये हाइड्रोजन सेल है इसका ई नोट सेल, तो इसका ई नोट सेल क्या होगा, जीरो होगा। ऐसे भी कॉन्सेंट्रेशन सेल का क्या होता है, यहाँ पे ई नोट सेल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ultimately E cell equal to क्या हो जाएगा, minus point zero five nine by N log Q. अब चूँकि क्यू का वैल्यू वन से बड़ा है, क्यू का वैल्यू वन से बड़ा होगा तो चूँकि बाहर एक, तो इसका लॉग वन क्या होगा, लॉग वन पॉजिटिव होगा। अब लॉग एनी लॉग क्यू क्या होगा, पॉजिटिव हो गया, तो इसका मतलब ई सेल क्या हो गया, ई सेल नेगेटिव आ जाएगा। ई सेल नेगेटिव आ जाएगा मतलब प्रोसेस होगा क्या, नहीं, प्रोसेस ऑकर नहीं करेगा। तो इसका मतलब क्या होगा, इसमें आपका जो है प्रोसेस नेगेटिव होने का आपका रीजन क्या हो सकता है, तो रीजन बेसिकली है कि दोनों का एच प्लस का जो कॉन्सेंट्रेशन सेम नहीं है, प्लस जो है आपके कैथोड वाले पॉइंट पे जो एच प्लस का अमाउंट है वो कम है देन एनोड। तो जबकि ऐसा होगा तो आपका जो क्यू होगा वन से बड़ा हो जाएगा और ई सेल क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो इस सेल को अगर काम करना था तो उसमें क्या होना था कि कैथोड वाले पॉइंट पे आपका जो एच प्लस का अमाउंट है वो ज़्यादा होना चाहिए था एज कंपेयर टू एनोड। तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर आप ले लोगे तो इसका आंसर जो मैच करेगा हमारे साथ, तो इसका आंसर जो होगा बच्चों लोग, इसका आंसर होगा option D, P H of point one molar H C L and point one molar C H three C are not same, यानी दोनों अलग अलग है, तो दोनों का एच प्लस कॉन्सेंट्रेट डिफरेंट होगा, तो क्यू भी क्यू वन से बड़ा आ गया, तो आप इसको अपना बेस्ट आंसर मान सकते हो। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके सामने कुछ इलेक्ट्रोड्स का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है। तो जैसे एल आई प्लस एल आई का दिया हुआ है, बैरियम प्लस बैरियम का दिया हुआ है, एन ए प्लस एन ए का दिया हुआ है और एम जी प्लस एम जी का दिया हुआ है, और वैल्यूज आपके पास मेंशन किया हुआ है। अब ध्यान देंगे, आपको बोला गया है कि which one of the following is strongest oxidising agent. तो ध्यान देना सबका आपका रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, तो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट होगा, जिसका रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट होगा वो जो आयन है वो बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, यानी जिसका रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट होगा, खुद को रिड्यूस करना चाहेगा, खुद को रिड्यूस करेगा मतलब उसका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का जो बिहेवियर होगा सबसे बेटर होगा। तो आप देखोगे यहाँ पे जो भी रिडक्शन पोटेंशियल है हाईएस्ट किसका है, तो इसमें आपको साइन को इंक्लूड करना पड़ेगा। तो साइन जब इंक्लूड करोगे तो जिसका मैग्नीट्यूड छोटा होगा उसका वैल्यू सबसे हाईएस्ट होगा, यानी सबसे इन सारे वैल्यू में सबसे जो हाईएस्ट वैल्यू है किसका होगा, कौन सा होगा, माइनस टू पॉइंट थ्री सेवन। अब ये किसका है, ये है एम जी प्लस टू से एम जी का, इसका मतलब एम जी प्लस टू आयन का जो रिडक्शन पोटेंशियल हाईएस्ट है, मतलब M G plus two is best oxidising among them, यानी आंसर इसका हो जाएगा बी। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि आपके पास के बी आर का सॉल्यूशन है, और के बी आर मतलब क्या होता है, बी आर माइनस है। तो आपके पास बेसिकली क्या है, K plus and B R minus है। बोला गया है कि आप इसमें क्या डालोगे कि बी आर माइनस खुद को ऑक्सीडाइज करेगा बी आर टू में। तो ध्यान देंगे अगर किसी के अनायन को उसके हैलोजन में कन्वर्ट करना है तो हम लोग क्या करते हैं उस केस में अगर उससे जो ऊपर का हैलोजन ऐड करते हैं, जैसे ब्रोमीन माइनस को बी आर टू भेजना है तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, इसमें उसको ऊपर वाला हैलोजन यानी फ्लोरीन या क्लोरीन ऐड करते हैं, तो क्या होगा उसमें नीचे वाला हैलोजन का जो नेगेटिव है उससे आप हैलोजन निकाल सकते हो। तो इस केस में अगर क्लोरीन पास करोगे तो क्लोरीन खुद को भेजेगा सी एल माइनस में, वो जो बी आर माइनस उसको कन्वर्ट कर देगा कहाँ पे, बी आर टू में। ठीक है, अगर आपको मान लेते हैं कि आई माइनस को भेजना होता आई टू में, तो उस केस में हैलोजन जो होता है, तो यहाँ पे जो हैलोजन आप यूज करते हैं एक्स टू, एक फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये तीनों हो सकता था। अगर बी आर माइनस रहेगा तो या तो क्लोरीन लेते या तो क्या लेते आप, फ्लोरीन लेते। तो ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन में क्लोरीन दिया हुआ है, तो आपका सी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट। तो ये था बच्चों इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने एक असर्शन रीजन क्वेश्चन दिया हुआ है, जिसमें असर्शन क्या दिया हुआ है कि in equation delta G equal to minus N F E cell, the value of delta G depend upon N small N, जो कि होता है number of electron involve in the process. इसका रीजन क्या बोला हुआ है, E cell is an intensive property and delta G is an extensive property. अब ध्यान देंगे आपका इसको यूज करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ध्यान देंगे पहला जो एक असर्शन है ए करेक्ट है, यानी आपका जो डेल्टा जी वैल्यू होता है कहीं ना कहीं आपका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करता है। तो पहला असर्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। जो रीजन है तो वो भी करेक्ट होगा, क्योंकि जो सेल पोटेंशियल है इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है और जो डेल्टा जी होता है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होता है। बट ध्यान देंगे जो रीजन है वो असर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, असर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा option D, both assertion and reason are correct but reason is not correct explanation of assertion.
दोनों सही है, बट रीजन जो है असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, आपके सामने दो हाफ सेल दिया हुआ है। तो पहला हाफ सेल में क्या है, M N O four minus in acidic medium खुद को भेजता है एम एन प्लस टू में, खुद को रिड्यूस कर रहा है। और यहाँ पे एक पोटेंशियल दिया हुआ, हुआ है, बट ध्यान देना यहाँ जो पोटेंशियल दिया हुआ है ये ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है, यानी इसका उल्टा का पोटेंशियल है। तो मेरे को चाहिए क्या, यहाँ प्रोसेस क्या हुआ, रिडक्शन हुआ है, तो मुझे इसका पोटेंशियल चाहिए। तो इसका पोटेंशियल कैसे मिलेगा, तो जो ये, ये जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दिया है आपको, ओपी मतलब ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, इसको उल्टा कर दो ना, इसको उल्टा कर दो तो ये हो जाएगा E M N O four minus से एम एन प्लस टू, इसका वैल्यू हो जाएगा one point five one zero. तो मेरे को ये चाहिए आर पी, ठीक। नीचे दिया हुआ है, आप अगर ओ टू को रिड्यूस करोगे वाटर में तो उस रिडक्शन पोटेंशियल दिया हो आपको plus one point two two three volt. बात समझे। अब इसमें क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि will the permanganate ion यानी M N O four minus ion liberate O two from water in the presence of an acid. तो ध्यान देंगे, अगर ओ टू को लिबरेट करना है वाटर से इन एसिडिक मीडियम तो आपका रिएक्शन क्या होना चाहिए था, तो एच टू ओ से ओ टू निकालना है एसिडिक मीडियम में, यानी ए रिएक्शन होना चाहिए था आपके एनोड प्रोसेस पे, ठीक है। तो इस रिएक्शन का जो पोटेंशियल होगा वो कितना होगा, तो ये पोटेंशियल होगा इस पोटेंशियल का जस्ट नेगेटिव होगा। तो आपका ये जो पोटेंशियल होगा ई ऑफ एच टू ओ से ओ टू, इसका वैल्यू हो जाएगा minus one point two two three volt. बात समझ में आया। और M N O four minus का जो रिडक्शन पोटेंशियल ये दिया आपको, यानी सेल अगर फिजिबल होगा तो M N O four minus खुद को रिड्यूस, रिड्यूस करेगा और एच टू ओ खुद को ऑक्सीडाइज करेगा। तो दोनों का नेट सेल अगर हम देखेंगे तो दोनों को सेल को कंबाइन करते हैं तो ई सेल जो होगा उसमें एनोड कौन है, एनोड है आपका वाटर, तो एनोड का आपको ओपी चाहिए, एनोड का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो पोटेंशियल होता है प्लस कैथोड का क्या चाहिए, जो कैथोड की तरह काम कर रहा है यानी जो रिड्यूस हो रहा है उसको हमको आरपी देना पड़ेगा, क्योंकि कैथोड पर प्रोसेस क्या होता है, रिडक्शन पोटेंशियल होता है। तो एनोड का ओपी का वैल्यू कितना निकल चुका है, minus one point two two three volt, और कैथोड जो है एम एन ओ फोर माइनस से जो एन प्लस टू बनने वाला है उसका आरपी दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव वन। तो नेट सेल का जो पोटेंशियल होगा ये कितना हो जाएगा, प्लस में आ जाएगा, प्लस में कितना आएगा, point two eight seven volt आ जाएगा। यानी प्रोसेस का जो पोटेंशियल है नेट पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव पोटेंशियल है मतलब सेल जो है फिजिबल होगा, यानी रिएक्शन जो है फिजिबल होगा, यानी permanent and in acidic medium में वाटर से ओ टू गैस निकाल सकता है। तो इसका आंसर ए होगा करेक्ट। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने कुछ इलेक्ट्रोड का रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, तो कॉपर प्लस टू से कॉपर का जो वैल्यू दिया हुआ है दिया हुआ पॉइंट थ्री फोर वोल्ट, जिंक प्लस टू से जिंक का कितना दिया हुआ है, minus point seven six volt. आपका जो आयरन प्लस टू से आयरन जो है उसका वैल्यू दिया हुआ है minus point four four volt. और आपका जो है ए जी प्लस से ए जी बनने का है पॉइंट एट वोल्ट। अब बोला गया है इन पोटेंशियल को यूज करके आपको प्रेडिक्ट करना है कि कौन सा रिएक्शन फीजिबल है कौन सा रिएक्शन फीजिबल नहीं है। तो ध्यान देंगे, जब भी हम बात करते हैं रिएक्शन फीजिबल है कि नहीं फीजिबल है, तो हम सिंपली क्या करेंगे, हम निकाल लेंगे ई सेल, ठीक है। तो ई सेल अगर पॉजिटिव आएगा तो डेल्टा जी होता है माइनस एन एफ ई ना, माइनस एन एफ ई, तो डेल्टा जी नोट क्या होगा, minus N F E naught होगा। तो ई सेल अगर पॉजिटिव आएगा तो तो डेल्टा जी क्या आएगा, डेल्टा जी नेगेटिव आएगा। डेल्टा जी नेगेटिव आएगा मतलब प्रोसेस क्या है, प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है। प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है मतलब प्रोसेस हो रहा होगा, ठीक है। तो सारा कहानी है, आप क्या करोगे, अगर इन पोटेंशियल को यूज करके निकालना है तो सिंपली आपको ई नोट सेल निकाल लेना है, जहाँ का ई नोट सेल पॉजिटिव आएगा वो रिएक्शन हो सकता है। अब ध्यान देंगे बुक्स में क्या लिखा रहता है, बुक्स में लिखा रहता है ई नोट सेल का फॉर्मूला लिखा रहता है, E naught cell equal to क्या होता है, कैथोड, कैथोड प्रोसेस क्या रिडक्शन, तो कैथोड का आरपी वैल्यू चाहिए और माइनस एनोड का भी आरपी चाहिए, दोनों का आरपी रहेगा तो कैथोड का आरपी माइनस एनोड का आरपी से आपका ई नोट निकालते हो, ठीक। अब ध्यान देंगे नॉर्मली इससे बेटर हम लोग क्या बोलते हैं कि जो कैथोड है उसमें रिडक्शन हो रहा है और, और एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है। तो इसको इसी चीज़ को हम मॉडिफाई करके ऐसे लिखते हैं कि E naught cell equal to क्या होगा, जिस electrode पे जो प्रोसेस हो रहा है उसका पोटेंशियल, जिस electrode पे जो हो रहा है उसका पोटेंशियल चाहिए। यानी आपका एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है तो एनोड का हमको ओपी दे दो, यानी उसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल दे दो, और कैथोड का मेरे को दे दो रिडक्शन पोटेंशियल। तो हम ज़्यादा प्रेफर इसको करते हैं। अब ध्यान देंगे अगर आपको आरपी दिया है, किसी का भी आरपी दिया है, जैसे मान लेते हैं तुमको दिया हुआ है जिंक से प्लस टू से जिंक का पोटेंशियल दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तो ये, ये रिडक्शन हो रहा है तो इसको हम बोलते हैं आरपी, कितना दिया हुआ माइनस पॉइंट सेवन सिक्स, और मेरे को सेम प्रोसेस का ओपी चाहिए, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम यानी मेरे को चाहिए जिंक से जिंक प्लस टू का वैल्यू चाहिए, तो सेम वैल्यू को माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी ये हो जाएगा प्लस पॉइंट सेवन सिक्स। बहुत सिंपल सा चीज़ है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, हम इस, इस फॉर्मूले को यूज करके अपना काम करेंगे, ठीक है। जिस electrode पे जो प्रोसेस हो रहा है उसका पोटेंशियल, सिंपल सा चीज़ यही है। अब ध्यान देंगे इस क्वेश्चन को आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हल्का भी अगर टेंथ लेवल का रिएक्टिविटी चार्ट का अगर आपको चीज़ अगर पता हो कि कौन ज़्यादा मेटल, मेटल रिएक्टिव है और कौन ज़्यादा मेटल, मेटल कम रिएक्टिव होता है, तो भी क्वेश्चन जल्दी बन सकता है। तो आप देखोगे ऑप्शन डी में क्या है, ए जी है यहाँ पे सारे एक डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, तो आपको पता है कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में क्या होता है कि जो मोर रिएक्टिव मेटल होता है वो लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस करता है। तो यहाँ पे हर जगह देखना कि मोर रिएक्टिव मेटल लेस को डिस्प्लेस कर रहा है, बट ध्यान देना लास्ट जो डी ऑप्शन में क्या है, आपका एजी का रिएक्टिविटी क्या होता है, सिल्वर आपका एजी का कॉपर से रिएक्टिविटी कम होता है, तो सिल्वर कॉपर को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, बट यहाँ डिस्प्लेस करवा दिया गया है, तो आपका जो डी ऑप्शन क्या होगा, ये नहीं होगा, ठीक है, ये डी ऑप्शन जो होगा वो नहीं होगा। तो आपको क्वेश्चन में क्या बोला था कि कौन सा रिएक्शन ऑकर नहीं करा इसको पहचानना है, कौन सा ऑकर नहीं करेगा इसको पहचानना है, तो ये हम पहचान लिए। अब ध्यान देना, तो ये तो अपना आंसर तो निकल गया, लेकिन क्वेश्चन बोला था कि cell potential का यूज करके कैसे पता करेंगे, तो सिंपल था कि हर रिएक्शन का cell potential निकाल लो और देखो कि किसमें जो cell potential है वो नेगेटिव आएगा, जिसमें cell potential नेगेटिव आएगा उस केस में प्रोसेस नहीं होगा। तो पहला वाला जो है हम हर का ई नोट सेल निकाल के दिखा दे रहे हैं आपको। तो फर्स्ट वाले में कॉपर काम कर रहा है जो कैथोड की तरह, यानी कॉपर का आरपी होगा, कॉपर का आरपी कितना दिया हो पॉइंट थ्री फोर, और जिंक काम कर रहा है ऑक्स-, ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो जिंक का ओपी लेंगे तो जिंक का ओपी कितना होगा पॉइंट सेवन सिक्स। दोनों का सम क्या होगा, दोनों का सम पॉजिटिव होगा, मतलब सेल फिजिबल है, सेल फिजिबल है। नेक्स्ट वाले केस में कॉपर प्लस टू से कॉपर जा रहा है, यानी कॉपर का हमको आरपी चाहिए जो कि होता है point three four. Next iron जा रहा है, आयरन से प्लस टू में, यानी आयरन का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो आयरन वाले का हमारे को ओपी चाहिए, तो उसका आरपी कितना दिया होता है पॉइंट फोर, नेगेटिव में पॉइंट फोर फोर था, उसको पॉजिटिव कर लो, तो ये वैल्यू भी क्या होगा, ये वैल्यू भी पॉजिटिव होगा, यानी सेल क्या होगा, फिजिबल होगा। थर्ड वाले में आयरन का क्या हो रहा है, आयरन रिड्यूस हो रहा है, तो आयरन का आरपी चाहिए, आयरन का आरपी कितना है माइनस पॉइंट फोर फोर, और जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो जिंक का ओपी का वैल्यू कितना प्लस पॉइंट सेवन सिक्स, तो इस केस में भी क्या होगा, वैल्यू क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, यानी सेल फिजिबल है। तो ध्यान देना ए बी सी का सेल क्या फिजिबल है, क्योंकि इनका ई नोट क्या हो रहा है पॉजिटिव आ रहा है। ऑप्शन डी में ई नोट क्या आ रहा है नेगेटिव आ रहा है, तो उसका सेल फिजिबल नहीं होगा। वो नेगेटिव कैसा चेक कर लेते हैं, तो कॉपर इसमें काम कर रहा है कैथोड की तरह, तो कॉपर का होगा पॉइंट थ्री फोर, और जिंक काम कर रहा है जो एनोड की तरह, जिंक का हो जाएगा, जिंक का आपको आरपी दिया हुआ है पॉइंट एट जीरो, तो जिंक का ओपी कितना हो जाएगा माइनस पॉइंट एट जीरो, तो अल्टीमेटली सिस्टम का जो बैटरी का पोटेंशियल क्या होगा नेगेटिव आ जाएगा, यानी cell potential फिजिबल, यानी सेल का प्रोसेस क्या होगा फिजिबल नहीं होगा। तो ऑप्शन डी है जो सेल फिजिबल नहीं है, यानी रिएक्शन ऑकर नहीं कर सकता। तो इसको दो तरीका था, एक तो ELECTROCHEMISTRY का यूज़ कर सकते थे या फिर सिंपल क्लास टेंथ का रिएक्टिविटी जो ऑर्डर है उसके यूज करके भी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का कॉन्सेप्ट अप्लाई करके भी क्वेश्चन बन जाता है। तो जो आपको अच्छा लगे उसको फॉलो कर लो, बट दोनों प्रोसेस को समझ में आना चाहिए। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ इस क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, आप सामने एक सेल रिएक्शन दिया हुआ है और इस सेल रिएक्शन में जो भी आयन इन्वॉल्व हैं उनका कॉन्सेंट्रेशन दिया हुआ आपको, ठीक है। और सब पूछा गया है कि इस सेल रिएक्शन का ई सेल निकालना है और क्वेश्चन में आपको ई नोट सेल दिया हुआ सेल का 1.05, इसके अलावा आपको 2.33 R T by F का जो वैल्यू लेना है एट 298 केल्विन पे वो भी दिया हुआ है 0.059। तो ध्यान देंगे हम लोग इसके लिए नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करते हैं। नर्न्स्ट इक्वेशन क्या होता है, E cell इक्वल टू क्या होगा बच्चों लोग, E naught cell minus zero point zero five nine by N log Q. अब रिएक्शन का हम लोग क्यू लिख लेते हैं, तो इस रिएक्शन का क्यू क्या होगा, तो ऊपर होगा एन आई प्लस टू का कॉन्सेंट्रेशन और नीचे हो जाएगा ए जी प्लस का कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर। इसमें वैल्यूज को पुट कर लो तो ऊपर होगा पॉइंट जीरो जीरो वन और नीचे हो जाएगा पॉइंट जीरो जीरो वन का स्क्वायर। तो अल्टीमेटली इसका जो क्यू आएगा, क्यू का वैल्यू जो लोगे तो ये आ जाएगा क्यू इक्वल टू क्या आ जाएगा चलो ये हो जाएगा one by point zero zero one, यानी हो जाएगा टेन टू पावर ट्वेंटी थ्री हो जाएगा क्यू। अब इस वैल्यूज को यहाँ पुट करो तो ई सेल का जो इक्वेशन है उसमें पुट करोगे आप तो इस इक्वेशन में आपको क्यू का वैल्यू पुट कर देना है। अब ध्यान देंगे जो वैल्यू लिया है ना पॉइंट जीरो फाइव नाइन, इसको आप अप्रोक्सीमेट कर सकते हो पॉइंट जीरो सिक्स में, ताकि आपका कैलकुलेशन क्या हो जाए, ईजी हो जाए। अच्छा, इस रिएक्शन में आपका कितना इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हुआ है, तो निकल दो इलेक्ट्रॉन लूज किया है और ए जी प्लस अल्टीमेटली उसका दो मोल है तो दो मोल इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो इसका जो एन होगा एन हो जाएगा टू। तो आप पुट करोगे तो ई सेल इक्वल टू क्या हो जाएगा, ई नोट सेल जो कि दिया है one point zero five minus point zero five nine को पॉइंट जीरो सिक्स ले लो by two log ten to power three. अब जो पावर है थ्री उसको बाहर ले सकते हैं हम लोग, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा one point zero five minus point zero six into three by two, और लॉग टेन है, लॉग टेन को आप क्या मान सकते हो, लॉग टेन क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, तो लॉग टेन क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा। बात समझे? तो इसमें हो जाएगा one point zero five point zero six को दो से डिवाइड करो तो क्या होगा, ये हो जाएगा पॉइंट जीरो थ्री हो जाएगा इंटू थ्री, यानी हो जाएगा one point zero five minus point zero nine. तो नियरली जो आंसर होगा यह नियरली आंसर होगा पॉइंट नाइन सिक्स वोल्ट के अराउंड होगा। तो हमारा जो आंसर है आपके ऑप्शन सी से मैच करेगा। तो इस क्वेश्चन में कहाँ कहाँ कैसा अप्रोक्सीमेशन लेना है आपको मैंने बता दिया है। तो इस तरह के अप्रोक्सीमेशन और इस तरह के एनालिसिस के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपके सामने एक रिएक्शन दिया हुआ है और बोला गया है इस रिएक्शन का डेल्टा जी नोट पता करना है और रिएक्शन का ई नोट सेल दिया हुआ है। तो ध्यान देंगे delta G naught equal to formula क्या होता है, minus N F E naught cell. अब इसमें आपको ई नोट सेल दिया हुआ है, एफ होता है फैराडे कांस्टेंट, एफ का वैल्यू कितना लेना हमको, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है nine six five double zero coulomb. ठीक, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का नंबर एन कितना होगा, तो यहाँ देना आपका एफ ई प्लस थ्री से क्या है प्लस टू में, तो दो एफ ई प्लस थ्री से प्लस टू में इलेक्ट्रॉन कितना होगा, दो का गेन होगा। और आई माइनस आई टू में दो, अगर दो आई माइनस जाएगा तो यहाँ पे भी क्या दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा, यानी इसमें एन कितना होगा टू लेंगे। तो वैल्यूज को पुट करो minus two into nine six five double zero into E naught cell होगा पॉइंट टू फोर, ठीक है। अब इस वोल्ट का जब कैलकुलेशन करोगे तो यहाँ कूलम है, यहाँ वोल्ट है, तो जूल में आएगा आंसर, आपका सबका जूल में आएगा। अब जूल को अगर आपको, चूँकि आपको सारे वैल्यू में क्या है किलो जूल लगाया हुआ है, तो इसको क्या करेंगे थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, तो अल्टीमेटली ये जो आंसर आने वाला जूल में आने वाला है, ठीक। अब ये जो वैल्यू निकल के आ जाएगा बच्चों लोग, तो वैल्यू निकल के आने वाला आएगा माइनस में four six three, four six three two zero joule के आसपास आएगा, ठीक। अब इस फोर सिक्स थ्री टू जीरो के वैल्यू को अगर आपको चेंज करना किलो जूल में तो डिवाइड करोगे थाउजेंड से, तो कितना हो जाएगा ये forty six point three two zero kilo joule per mole. बात समझे? तो आपका जो आंसर मैच करेगा हमारे ऑप्शन बी से मैच करेगा, तो बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो बच्चों लोग मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के एनालिसिस पे। बच्चों लोग एक सेल के बारे में इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है और बोला उसमें एक इलेक्ट्रॉन का इन्वॉल्वमेंट होगा, यानी इसका एन क्या होगा, इसका एन होगा वन। उसका ई नोट सेल दिया है point five nine volt at two nine eight kelvin, और आपको बोला कि आपको के पता करना है, रिएक्शन का के पता करना है। ध्यान देंगे, हमको पता है कि नर्न्स्ट इक्वेशन में अगर हम प्रोसेस इक्विलिब्रियम में होता है तो उसके इसमें ई सेल क्या होता है, उसमें ई सेल जीरो हो जाएगा, ठीक है। और उस केस में क्यू क्या होता है, के के बराबर होता है, तो उस केस में हमारा नर्न्स्ट इक्वेशन कन्वर्ट होता है E naught cell equal to जो होता है point zero five nine by N log K में कन्वर्ट हो जाता है। तो ई नोट सेल का वैल्यू कितना दिया हुआ है पॉइंट फाइव नाइन, और यहाँ पे क्या पॉइंट जीरो फाइव नाइन, और यहाँ पे एन का वैल्यू कितना था वन लॉग के, तो लॉग के का वैल्यू कितना आ जाएगा, लॉग के का वैल्यू आ जाएगा टेन, तो के का वैल्यू कितना होगा टेन टू पावर टेन। तो हमारा आंसर जो है मैच करेगा ऑप्शन डी के साथ, तो इसका डी होगा करेक्ट आंसर। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने एक सेल रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ, बोला इस सेल का जो पोटेंशियल है वो है ई वन, ठीक है, और बोला है कि इस पॉइंट पे इनका कॉन्सेंट्रेशन दिया हुआ है, तो ध्यान देंगे हम लोग ई वन निकालते हैं। तो इस प्रोसेस में आपका जिंक काम कर रहा है एज ए, जिंक काम कर रहा है एज ए एनोड की तरह, और कॉपर काम करेगा कैथोड की तरह। तो इसमें जो सेल रिएक्शन होगा उसमें क्या होगा, zinc plus copper plus two gives copper zinc plus two. तो इसका जो हम लोग क्यू लिखते हैं तो क्यू में क्या होगा, जिंक प्लस टू होगा न्यूमरेटर में और कॉपर प्लस टू होगा न्यूमरेटर में। तो बिगिनिंग में जो क्यू का वैल्यू होगा उसको मैं ये क्यू वन हम बोल रहे हैं, तो क्यू वन का जो वैल्यू निकल के कितना आएगा, तो आपका जो जिंक का वैल्यू है पॉइंट जीरो वन है, और कॉपर का जो प्लस टू का वैल्यू है वन है, यहाँ पे था ना वन, ठीक है। तो आपका ये हो जाएगा ten to power minus two आ जाएगा। तो इस पॉइंट पे, यानी इस पॉइंट पे अगर हम क्यू वन पे बात करते हैं तो at at Q one point पे सिस्टम का जो पोटेंशियल उसको हम ई वन बोल रहे हैं, तो ई वन क्या हो जाएगा, E naught minus zero point zero five nine, यहाँ पे एन कितना होगा, एन होगा two, log ten power minus two है, और माइनस टू पे जो पावर है बाहर ले लो, तो ultimately E one equal to क्या हो जाएगा, ई नॉट माइनस, और माइनस जब पावर आएगा तो माइनस क्या हो जाएगा, प्लस कन्वर्ट कर लो तो पॉइंट जीरो फाइव नाइन हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका ई, ई वन का वैल्यू। अब मान, अब बोला गया है कि अब सेकेंड जो केस है उसमें क्या करो, concentration of zinc Z N four को तुम चेंज कर रहे हो वन में, और कॉपर सल्फेट को तुम चेंज कर रहे हो पॉइंट जीरो वन में, यानी कॉन्सेंट्रेशन को तुम रिवर्स कर दे रहे हो। तो ये पॉइंट टू हो गया, पॉइंट टू का जो क्यू है उसको क्यू टू बोल दे रहे हैं हम लोग। क्यू टू में क्या है, जिंक का वैल्यू हो जाएगा वन और कॉपर का वैल्यू हो जाएगा पॉइंट जीरो वन, तो क्यू टू का जो वैल्यू होगा ये हो जाएगा टेन टू पावर टू हो जाएगा। तो क्यू टू पॉइंट पे आप अगर ई टू निकालते हो तो ई टू का वैल्यू कैसे निकलेगा, E naught cell minus zero point zero five nine by N, N कितना होगा टू होगा, लॉग टेन का पावर टू होगा, टू बाहर ले लो, तो ई टू का क्या होगा ई नोट, अब चूँकि बाहर पॉजिटिव है तो यहाँ माइनस एन बना रहेगा, minus point zero five nine, यहाँ का जो टू है एट और ए टू कैंसिल कर जाएगा, तो ई टू इक्वल टू हो जाएगा E naught minus zero point zero five nine. तो ई टू का वैल्यू क्या होगा, ई वन से छोटा होगा, यानी इस केस में आप कंडीशन बोल सकते हो कि E one is greater than E two, यानी आपका जो ऑप्शन बी है ये होगा करेक्ट आंसर। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग बोला गया है कि आपका एक रिएक्शन का ई नोट सेल क्या है, नेगेटिव है, ठीक है, ई नोट सेल क्या है, नेगेटिव है, तो उस केस में क्या होगा, तो ध्यान देंगे आपका ई नोट सेल जो होता है वो डेल्टा जी नोट से कैसे लिंक होता है, minus N F E naught. तो अगर ई नोट सेल नेगेटिव है तो डेल्टा जी क्या होगा, डेल्टा जी जो होगा ये हो जाएगा पॉजिटिव। अब डेल्टा जी नोट जो है वो लिंक होता है आपके किससे, आपका लिंक होता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से, minus R T ln K equilibrium. तो चूँकि डेल्टा जी नॉट पॉजिटिव है और यहाँ माइनस लगा हो तो इससे क्या होगा, लॉन के इक्विलिब्रियम का वैल्यू क्या आएगा, ये वैल्यू हो जाएगा नेगेटिव। अब किसी भी फंक्शन का किसी वैल्यू का के लॉन का वैल्यू नेगेटिव क्यों आता है, क्योंकि वैल्यू वन से छोटा होता है। तो इसका मतलब क्या होगा, आपका जो के इक्विलिब्रियम का वैल्यू होगा वन से छोटा आएगा तभी लॉन उसका नेगेटिव होगा। तो आपके इस कंडीशन के अकॉर्डिंग डेल्टा जी नॉट का वैल्यू पॉजिटिव हो और के इक्विलिब्रियम वैल्यू क्या होगा, वन से छोटा आएगा, यानी आंसर जो होगा आंसर होगा ए। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड के पोटेंशियल को आपको जीरो करना है एट न्यूट्रल वाटर में, तो आपको बताना है कि आपको उसमें प्रेशर ऑफ एच टू कितना लोगे। तो ध्यान देना इक्वेशन लिख दिया हम लोग टू एच से एच टू इसका क्यू के लिए तो क्यू क्या हो जाएगा, प्रेशर ऑफ एच टू जो कि आपको निकालना है बाई एच प्लस का स्क्वायर। अब ध्यान देंगे, अगर आपके इस सेल के पोटेंशियल को जीरो करना है तो इसका नर्न्स्ट इक्वेशन क्या होता है, E equal to E naught cell minus zero point zero five nine by N log Q. अब ध्यान देंगे, चूँकि ये हाइड्रोजन सेल है तो हाइड्रोजन सेल का जो ई नोट वैल्यू होता है वो कितना होता है, जीरो होता है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट जीरो है। तो ई इक्वल टू क्या होगा, minus zero point zero five nine by N log Q. अब ये वैल्यू जीरो कब होगा, जब क्यू का वैल्यू क्या होगा, वन। जब क्यू वन होगा उस केस में ये टर्म क्या हो जाएगा, उस केस में पूरा लॉग क्यू क्या हो जाएगा, जीरो। तो आपको उस केस में आपका ई सेल क्या हो जाएगा, जीरो। अब क्यू का वैल्यू वन कब होगा, तो ध्यान देना, जब क्यू का वैल्यू वन होगा जब आपका प्रेशर ऑफ एच टू का जो वैल्यू होगा एच प्लस का स्क्वायर के इक्वल होगा न्यूमेरिकली। तो यहाँ पे ध्यान देना, एच प्लस का न्यूट्रल में कॉन्सेंट्रेशन का वैल्यू कितना होता है, तो एच प्लस का अमाउंट का वैल्यू होता है टेन पावर माइनस सेवन। तो नीचे में स्क्वायर करने पे वैल्यू कितना होगा, टेन माइनस फोर्टीन। तो प्रेशर ऑफ एच टू भी कितना होना चाहिए था, टेन पावर माइनस फोर्टीन होना चाहिए, तभी रेशियो क्या होगा, वन। तो आपका प्रेशर ऑफ एच टू का जो वैल्यू होगा ten power minus fourteen A T M होगा, तभी आपका जो सेल का पोटेंशियल होगा वो जीरो आएगा एट न्यूट्रल वाटर यानी प्योर वाटर में। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के एनालिसिस पे।
बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपसे हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पूछा गया है एट पीएच टेन। तो आपको पता है कि स्टैंडर्ड जो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होता है क्या होता है, जीरो होता है, वो चाहे ऑक्सीडेशन का हो और चाहे रिडक्शन का हो, बट स्टैंडर्ड कंडीशन में जो कॉन्सेंट्रेशन होता है एच प्लस का उसको माना गया है वन मोलर, और गैस का जो प्रेशर होता है उसको माना गया है वन बार। यानी वन मोलर का पीएच कितना होगा, तो पीएच नियरली जीरो के आसपास होता है। ठीक, अब ध्यान देंगे, आपको पूछा गया electrode potential at pH ten, यानी कंडीशन स्टैंडर्ड नहीं है, तो इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए आपके पास या तो फॉर्मूला अप्लाई कर लो। तो फॉर्मूला ध्यान देंगे, तो फॉर्मूला बोला गया है कि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल अगर चाहिए आपको एट पीएच टेन, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है point zero five nine into P H कर देना। अब क्वेश्चन का पीएच कितना दिया हुआ था टेन, तो इस टेन को पुट कर दो, तो point zero five nine into ten कर देंगे तो आंसर कितना आएगा, पॉइंट फाइव नाइन वोल्ट, यानी ऑप्शन डी क्या होगा, करेक्ट होगा। तो ये था ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का, सेल पोटेंशियल का फॉर्मूला विथ पीएच। अब ध्यान देंगे, अगर आपको रिडक्शन पोटेंशियल पूछा जाता या बाय डिफॉल्ट पूछा जाता कि पोटेंशियल क्या है, तो पोटेंशियल में हमेशा आपको ELECTROCHEMISTRY में फोकस करना है रिडक्शन पोटेंशियल पे, तो उसका फॉर्मूला जस्ट उल्टा हो जाता, तो रिडक्शन पोटेंशियल जो होता है ये हो जाता है point zero five nine into P H, और यहाँ पे साइन लगाते हैं माइनस, यहाँ पे साइन लग जाता माइनस या माइनस साइन लग जाता। तो ये होता है रिडक्शन पोटेंशियल का फार्मूला विद पीएच, और ये था आपका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, क्वेश्चन में था ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो कि हम निकाल चुके हैं। तो ये था आपका फार्मूला का अप्रोच। अगर लॉजिकल अप्रोच पे चलेंगे तो देखो कैसे करते हैं, ध्यान सुनना। तो लॉजिकली आपका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल का निकालना है तो उसका रिएक्शन लिख लो ना। रिएक्शन होगा एच टू से टू एच प्लस, और आपका दो इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर लॉस होने वाला है, इसका आप क्यू लिख लो तो क्यू क्या हो जाएगा, एच प्लस का square by pressure of H two, by default कुछ नहीं दिया तो प्रेशर ऑफ एच टू कितना मान लेते हैं हम लोग, वन बार लेते हैं। यहाँ पे क्यू क्या हो जाएगा, एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन का स्क्वायर बाई प्रेशर को वन बार मान लिए। अब ध्यान देंगे आप लोग यहाँ पे चूँकि पीएच का वैल्यू कितना लिया हुआ था, टेन लिया हुआ था, तो उसके इसमें एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन का वैल्यू कितना होता है, ten to power minus ten. अब नर्न्स्ट इक्वेशन को सेटअप करते हैं तो ऑक्सीडेशन प्रोसेस का जो स्टैंडर्ड पोटेंशियल होता है हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का क्या होगा, जीरो होगा। अब नर्न्स्ट इक्वेशन जब सेटअप करेंगे तो E, E cell equal to क्या होगा, ई नोट, तो ई नोट बाई डिफॉल्ट यहाँ जीरो है, point zero five nine by N log Q, तो ये तो वैल्यू क्या होगा, जीरो, क्योंकि आपका हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड का स्टैंडर्ड पोटेंशियल क्या होता है, जीरो होता है। आपको ई पता करना है तो ई कैसे पता चलेगा, minus zero point zero five nine into यहाँ पे क्या है, नीचे एन है तो एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा क्वेश्चन में। और लॉग यहाँ पे एच प्लस का वैल्यू क्या था, टेन पावर माइनस टेन, अब पुट कर दो टेन पावर माइनस टेन को यहाँ पे, और उसका स्क्वायर भी रखना है तो स्क्वायर का जो टू है बाहर आएगा, तो ये जो टू है यानी यहाँ का जो टू है इस टू के साथ कैंसिल करेगा तो बचेगा आपके पास minus zero point zero five nine into, अब ज-, यहाँ पे जो आप इतना लिखे हो ना इससे बेटर है आप लिख दो एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। तो आप ये लिख रहे हो तो भी चलेगा, नहीं तो उसे बदले आप लिख दो कि एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन, तो यानी यहाँ पे क्या होगा लॉग एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन, बात समझे। अब जो ये माइनस साइन है अंदर ले लो, माइनस साइन है उसको अंदर ले लो, तो ये हो जाएगा point zero five nine into minus log H plus. अब माइनस लॉग एच प्लस आखिर होता क्या है, तो इसको पी एच बोलते हैं हम लोग। तो अल्टीमेटली आपका जो ई का जो फॉर्मूला आ जाएगा माइनस जीरो पॉइंट, हाँ, जीरो पॉइंट, इसको हटा देंगे, इसको यहाँ लिख सकते हैं हम लोग क्या, zero point five nine into P H, ठीक है। माइनस लॉग एच प्लस किसको बोलते हैं, पी एच को बोलते हैं, तो वहाँ से भी आप सोच सकते हो। तो पी एच का वैल्यू क्वेश्चन में कितना दिया था, टेन दिया हुआ था, तो point zero five nine into ten कर देंगे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा पॉइंट फाइव नाइन वोल्ट।
तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लो इस क्वेश्चन में आपके सामने दो रिएक्शन दिया हुआ है और दोनों का पोटेंशियल ही मेंशन किया हुआ है, और इस दो रिएक्शन का यूज करके एक थर्ड रिएक्शन लिखा गया है और थर्ड रिएक्शन का पोटेंशियल आपको बताना है। तो जब भी आपके पास ऐसा सिचुएशन होगा कि आपके पास दो या दो से ज़्यादा रिएक्शन दिया है और उसका यूज करके एक नया रिएक्शन क्रिएट करना है, उसके पोटेंशियल को आपको बताना है, तो इसमें सिंपली आपको एक ट्रिक को फॉलो करना जो आपको बता रहा हूँ। तो आपको हेस लॉ को बस मॉडिफाई करके यूज करना है, जो आप लोग थर्मो में काम करते हो। तो ये मॉडिफिकेशन क्या होगा मैं आपको बस बता रहा हूँ। तो ध्यान देना, आपके पास मान लेते हैं रिएक्शन वन एंड टू है, तो रिएक्शन वन एंड टू, अच्छा इस रिएक्शन का जो पोटेंशियल है उसको मैं बोल रहा हूँ E one and E two है मान लेते हैं, और आपके रिएक्शन वन एंड टू में जो आपका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है उसको मैं एन वन और एन टू मान ले रहा हूँ। अब ध्यान देना, इस वन टू का यूज करके मैं एक रिएक्शन क्रिएट करना चाहता हूँ जिसमें वन और टू को मैं एडअप करूँगा। तो अगर वन टू को आप एडअप करोगे तो यहाँ जो रिएक्शन बनने वाला है इसमें आपका जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा उसको हम मान लेते हैं एन, यानी वन टू को एडअप करने के बाद जो आपका एन बन रिएक्शन बनेगा उसका मैं इलेक्ट्रॉन का नंबर को मैं एन मान लेता हूँ। तो इस प्रोसेस के बाद जो यहाँ पे इस रिएक्शन का जो ई होगा, यानी ये जो इसका जो पोटेंशियल होगा उसको आपको सिंपली कैसे लिख सकते हो, तो ये रिएक्शन कैसे मिला है वन टू को ऐड करके, तो वन टू के पोटेंशियल को आपको ऐड करना है, लेकिन जब पोटेंशियल को आप ऐड कर रहे होगे तो उसके करस्पॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई कर देना है। यानी सिंपली इसमें क्या करना आपको N one E one plus N two E two कर लेना है, और फिर क्या करना आपको डिवाइड कर देना है वन प्लस टू इस रिएक्शन के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, यानी एन से डिवाइड कर देना है आपको, तो इस कॉम्बिनेशन का आपको पोटेंशियल मिल जाएगा। सिमिलरली अगर मान लेते हैं कि वन को आप टू वन में टू इंटू टू कर रहे हो, यानी रिएक्शन वन में सेकेंड रिएक्शन को दो से मल्टीप्लाई करके जोड़ोगे तो उसमें क्या करेगा, तो यहाँ पे अगर मान लेते हैं इस, इस रिएक्शन का आपको ई पता करना है इस कॉम्बिनेशन का, तो आप सिंपली क्या करोगे, यहाँ के इलेक्ट्रॉन को हम एन बोल दे रहे हैं अभी, तो इसमें ई जो होगा ये होगा N one E one and two into N two E two by N हो जाएगा। ठीक है, इसमें एक और केस हम ले लेते हैं, क्या मान लेते हैं reaction two minus two into reaction one, अगर इस कॉम्बिनेशन का वो पता करना है तो मान लेते हैं इसका एन, एन इलेक्ट्रॉन एन है, तो इसका जो ई होगा, ई क्या हो जाएगा N two E two minus two into N one E one divided by N, ये इसका ई एफ हो जाएगा। अगर इस प्रोसेस का आपको क्लियर हो चुका है तो ध्यान देना,
आप इस रिएक्शन पे आ जाओ, तो यहाँ पे ध्यान देंगे, यहाँ पे दो रिएक्शन दिया हुआ है। पहले वाले में एन कितना है, एन है टू, और सेकेंड वाले में एन कितना है, वन। अब आपका जो थर्ड रिएक्शन जो यहाँ इनको निकालना है, तो थर्ड रिएक्शन में यहाँ पे एम एन प्लस थ्री के आगे दो लगा हुआ है, इसका मतलब आपको सेकेंड इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई करना होगा। तो इसमें सिंपली ये रिएक्शन कब मिलेगा, जब पहले वाले रिएक्शन में आप क्या करोगे, टू से मल्टीप्लाई करके सेकेंड रिएक्शन को ऐड करोगे, यानी इस कॉम्बिनेशन का आपको, आपको वोल्टेज चाहिए तो ठीक है। और इस कॉम्बिनेशन में जो है आपके पास क्या है, इसमें तीन एम एन प्लस टू दिया हुआ है, तो तीन में से जो दो एम एन प्लस टू है वो जा रहा है प्लस थ्री में, और एक एम एन प्लस टू जो है वो जा रहा है एम एन का जीरो स्टेट में। तो यानी इस केस में दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉन का गेन हो रहा है, तो इस कॉम्बिनेशन में आपका जो एन होगा, एन हो जाएगा कितना, एन हो जाएगा टू। अब इसको अगर हम देखें तो ध्यान देना, यानी जो कॉम्बिनेशन उसका, उसका एन कितना हो गया, टू हो गया। तो इसका हम ई निकालते हैं, ई कैसे निकलेगा, तो N one E one plus two into N two E two divided by क्या करना है आपको, एन कर देना है। तो एन वन कितना था, टू, ई वन अभी रखते हैं हम लोग, फिर टू इंटू एन टू कितना था, वन, और ई टू, और एन कितना था कॉम्बिनेशन का, तो एन था टू। तो अल्टीमेटली क्या होगा, E one plus E two हो जाएगा। ई वन कितना वैल्यू दिया हुआ, चलो ई वन दिया हुआ है माइनस वन पॉइंट वन एट, और ई टू कितना है माइनस वन पॉइंट फाइव वन, दोनों का समेशन जो हो जाएगा ये हो जाएगा आपके पास minus two point six nine volt. यानी आंसर क्या होगा, डी होगा। चूँकि आपको पोटेंशियल क्या, पोटेंशियल नेगेटिव हो रहा है, यानी प्रोसेस क्या होगा, प्रोसेस ऑकर नहीं करेगा, तो पॉसिबिलिटी ऑफ फॉरवर्ड डायरेक्शन क्या होगा, नो हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, डी होगा। तो ये था बच्चों इस क्वेश्चन एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
बच्चों इस क्वेश्चन में आपके सामने अल्युमिना का डिकम्पोजिशन इक्वेशन दिया हुआ है और इस इक्वेशन का आपको डेल्टा जी दिया हुआ है और बोला गया है इस डिकम्पोजिशन को परफॉर्म करने के लिए आपको कितना पोटेंशियल डिफरेंस का नीड होगा। चूँकि डेल्टा जी इसका पॉजिटिव है तो प्रोसेस क्या होगा, नॉन स्पॉन्टेनियस होगा। अब नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस को करने के लिए आपको बाहर से वोल्टेज सप्लाई करना पड़ेगा बैटरी का, तो आपको उस वोल्टेज को पता करना है। अब ध्यान देंगे तो डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, माइनस एन एफ ई, यानी इस रिएक्शन का जो पोटेंशियल बिल्ड हो सकता है वो आपको ई से पता चल जाएगा। अब हमको पता है कि चूँकि डेल्टा जी पॉजिटिव है तो ई सेल क्या आएगा, ई सेल नेगेटिव आएगा। नेगेटिव पोटेंशियल का मतलब है कि ये खुद से ऑकर नहीं करेगा, तो जितना नेगेटिव पोटेंशियल होगा वो पोटेंशियल को बाहर से सप्लाई करना पड़ेगा, बाहर से हमको सप्लाई करना पड़ेगा ताकि प्रोसेस हो। तो ध्यान देंगे डेल्टा जी का वैल्यू कितना हो गया आपके पास, नाइन सिक्सटी किलो जूल, तो उसको आप जूल में चेंज कर लोगे, nine sixty into ten to power three joule हो जाएगा।
बात समझ में आया? यहाँ पे माइनस एन हमको नहीं पता अभी, तो एन को अभी होल्ड पे डालते हैं। एफ होता है फैराडे कांस्टेंट होता है nine six five double zero. अब ई जो है, ई आपका वैल्यू आपको निकालना है, ई का वैल्यू आपको निकालना है। तो ध्यान देंगे यहाँ पे एन पता करते हैं, तो आप देखो बैलेंस इक्वेशन पे आ जाओ। बैलेंस इक्वेशन में क्या है कि एल्युमिनियम का जो स्टेट है, तो एल टू ओ थ्री में आपके एल्युमिनियम का स्टेट क्या होता है, प्लस थ्री, और ये प्लस थ्री जो है कहाँ जा रहा है, एल्युमिनियम में जा रहा है जीरो स्टेट में। तो अब देखो कि इसमें कितना एल्युमिनियम है, तो ध्यान देंगे आपके पास एल्युमिना का नंबर टू बाई थ्री है, तो उसमें नेट आपका एल्युमिनियम का एटम का नंबर कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री। तो four by three aluminium particles plus three state से कहाँ जा रहा है, प्लस थ्री से जीरो स्टेट में जा रहा है। तो आप देख लो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन का चेंज हो रहा है। तो ध्यान देंगे एक एल्युमिनियम में अल्टीमेटली कितने का चेंज होता है, तीन इलेक्ट्रॉन का। तो एक एल्युमिनियम में तीन इलेक्ट्रॉन का चेंज होने वाला है, तो four by three aluminium particle में कितने का चेंज होगा, तो three into four by three electron का, तो यानी हो जाएगा ये कितना, फोर इलेक्ट्रॉन। यानी आपका इस प्रोसेस का जो एन होगा, एन मतलब जो नंबर इलेक्ट्रॉन होगा हो जाएगा फोर, ठीक। तो एन को फोर पुट कर दो ना, तो यहाँ पे एन को फोर पुट कर देते हैं। तो इस एन को फोर पुट करने के बाद अल्टीमेटली मेरे को ई निकालना, तो ई इक्वल टू क्या होगा, तो ऊपर हो जाएगा नाइन सिक्स जीरो और यहाँ पे into ten to power three divided by nine six five double zero. बात समझ में आया? इंटू यहाँ पे क्या होगा, फोर। अब ध्यान देंगे यहाँ पे अगर नीचे वाले एक्सप्रेशन में अगर मान लेते हैं कि यहाँ से दो जीरो पर से काट लेते हैं हम लोग, तो क्या होगा, ऊपर नाइन सिक्सटी होगा, इंटू क्या होगा, इंटू टेन होगा, नीचे हो जाएगा नाइन सिक्स फाइव और नीचे फोर हो जाएगा। अब ध्यान देंगे थोड़ा सा, चूँकि आपका ऑप्शन क्या है दूर दूर है, मतलब फोर पॉइंट फाइव है, थ्री है, फाइव है, टू पॉइंट फाइव है, तो ये उतना क्लोज नहीं है, तो हम हल्का फुल्का अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं। तो नाइन सिक्सटी फाइव जो नीचे का जो वैल्यू है उसको आप अप्रोक्सीमेट कर लो नाइन सिक्सटी। अगर ऐसा अप्रोक्सीमेट करोगे तो क्या होगा, ए और एक कैंसिल कर जाएगा, तो अल्टीमेटली क्या होगा, टेन बाई फोर होगा, ठीक है। तो ये नियरली कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव वोल्ट। अब ये चूँकि यहाँ पे माइनस साइन था शुरू से, तो माइनस साइन आप आपको रखना है, यानी बैटरी पोटेंशियल कितना आ रहा है, minus two point five volt होगा। यानी आपका पोटेंशियल कितना, minus two point five volt, मतलब इतना पोटेंशियल जो है नेगेटिव में है, मतलब सेल फिजिबल नहीं है। तो उस रिएक्शन को फिजिबल करने के लिए हमको बाहर से पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ेगा, कितना, इसका पॉजिटिव कम से कम टू पॉइंट फाइव तो देना पड़ेगा। तो एटलीस्ट बाहर से जो हम सप्लाई करेंगे ई एक्सटर्नल, वो कम से कम क्या होना चाहिए, टू पॉइंट फाइव या उससे बड़ा होना चाहिए। तो उसका मिनिमम वैल्यू टू पॉइंट फाइव तो होना चाहिए। तो ध्यान देंगे आपका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन सी टू पॉइंट फाइव वोल्ट। तो कम से कम जो बाहर से हम पोटेंशियल अप्लाई करेंगे वो टू पॉइंट फाइव तो होना चाहिए। तो ये था इस क्वेश्चन का solution, analysis and answer. Move करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन में आपके सामने कॉपर प्लस टू से एक इलेक्ट्रॉन गेन करके जो कॉपर बन रहा है उसका पोटेंशियल दिया हुआ है आपके पास, यानी आपको इसको ई वन मान लेते हैं, ई वन का वैल्यू कितना दिया हुआ है, पॉइंट वन फाइव वोल्ट दिया हुआ है, ठीक है। और आपको क्या दिया हुआ है, तो आपको दिया हुआ है कॉपर प्लस से इलेक्ट्रॉन गेन करके जो कॉपर बनता है उसका भी वोल्टेज दिया हुआ, उसको हम ई टू बोल दे रहे हैं, इसका वैल्यू दिया है पॉइंट फाइव दिया हुआ है। अब इन दोनों डाटा का यूज करके आपको पता करना है कॉपर प्लस टू से कॉपर जाने का पोटेंशियल पता करना है, यानी ये, ये रिएक्शन आपको चाहिए। अब चाहिए इस रिएक्शन को अगर वन बोल दे, इसको टू बोल दे, ठीक है, तो ध्यान देना इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपके सामने एक छोटा सा एक ट्रिक है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ध्यान देना, जब भी आपके पास मोर देन वन रिएक्शन का कंबाइन करके नया रिएक्शन कुछ मिलता है तो आप पहले देखो कि क्या प्रोसेस के थ्रू एक रिएक्शन मिलेगा। तो आप सिंपली क्या करोगे, अगर रिएक्शन वन और टू को आप एडअप करते हो तो आपको ये रिएक्शन मिल जाएगा। अब रिएक्शन वन टू को एडअप करने पे रिएक्शन मिल रहा है, प्लस इस कॉम्बिनेशन का एन कितना है, एन मतलब इलेक्ट्रॉन कितना होगा, टू होगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको रिएक्शन वन के ई एफ और रिएक्शन टू के ई एफ को ऐड करना है। बस जब ऐड कर रहे होगे तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन जितना इन्वॉल्व था उससे उसको मल्टीप्लाई करना भी करना है। यानी यहाँ पे वन और टू को आप ऐड किए हो तो आपका जो इस रिएक्शन का जो पोटेंशियल होगा वो वन और टू के पोटेंशियल का एडिशन तो आएगा आएगा, बट जब एडिशन करेंगे तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व था, जैसे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना था इन्वॉल्व, वन, और यहाँ भी वन था, तो उसको मल्टीप्लाई करना है। तो यानी ई क्या होगा, और one into E one plus one into E two divided by क्या करना है, डिवाइडेड बाई क्या करना है, डिवाइडेड बाई इस जो आपका नेट रिएक्शन है उसके एन से डिवाइड कर देना आपको। तो आप जब ऐसा करते हो तो आपका वैल्यू क्या हो जाएगा, point one five plus point five by two यानी point six five by two. तो जो वैल्यू है वैल्यू होगा point three two five volt, यानी आपका जो आंसर होगा आंसर बी से मैच करेगा। हमारा आंसर इसका क्या होगा, बी होगा। तो ये, ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ अगले क्वेश्चन पे।
बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि सिल्वर आयन को रिडक्शन करने के लिए हम कॉपर मेटल का यूज करते हैं, तो उसका जो स्टैंडर्ड पोटेंशियल है उसका वैल्यू आपको दिया हुआ, वैल्यू कितना दिया हुआ, plus point four six volt, ठीक है। अब बोला गया है the value of standard Gibbs energy आपको निकालना है इस प्रोसेस का। तो ध्यान देंगे इसका बैलेंस इक्वेशन क्या होगा, तो आपका two A G plus में कॉपर डालेंगे तो कॉपर क्या करेगा, Ag को डिस्प्लेस करेगा, तो Ag बाहर निकल जाएगा और कॉपर ऑक्सीडेशन करके आपके सिस्टम में चला जाएगा। ठीक, आपको डेल्टा जी निकालना है तो डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, minus N F E cell. अब डेल्टा चूँकि स्टैंडर्ड कंडीशन है तो क्या हो, डेल्टा जी नोट लगा दो, ई नोट लगा दो, तो ई नोट सेल आपको दिया हो क्वेश्चन में प्लस पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट। इस प्रोसेस में कितना इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होगा, तो आपका देखना कॉपर से दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है और सिल्वर का दो आयन मिल के दो इलेक्ट्रॉन का गेन करेगा, तो यानी अल्टीमेटली प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन कितना होगा, टू होगा। तो यहाँ पे आप टू पुट कर दोगे, एफ का वैल्यू कितना होगा nine six five double zero और ई कितना हो जाएगा पॉइंट फोर सिक्स। ठीक है, तो आपका चूँकि आंसर किलो जूल में है तो उसको डिवाइड कर दो, क्या है तो वैल्यू जो भी आएगा उसको डिवाइड कर देंगे थाउजेंड से, तो पॉइंट फोर से डिवाइड बाई क्या करोगे आप थाउजेंड लगा जिससे डिवाइड कर दो। अब इसको सॉल्व करने से जो वैल्यू आएगा minus eighty eight point seven eight के आसपास आएगा किलो जूल में, जो नियरली हो जाएगा, नियरली हो जाएगा minus eighty nine kilo joule, यानी आपका जो आंसर होगा, आंसर होगा ऑप्शन ए। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आप सामने एक रिएक्शन वन दिया हुआ है, इसको वन बोल देते हैं। इसमें जो बैटरी का पोटेंशियल है वो आपको दिया हुआ है point three three seven volt, और दूसरे रिएक्शन में क्या दिया हुआ है, कॉपर प्लस टू से इलेक्ट्रॉन गेन के कॉपर प्लस वन रहा है, उसका पोटेंशियल दिया हुआ है point one five three volt दिया हुआ है। इसको हम ई वन बोल देते हैं, इसको हम ई टू बोल देते हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितना इन्वॉल्व होगा तो इसको हम एन वन बोलते हैं, इसको हम एन टू बोल दे रहे हैं। ठीक, अब ध्यान देना यहाँ पे इन दोनों का यूज करके आपको ए रिएक्शन लिखना है। कॉपर प्लस से इलेक्ट्रॉन गेन करके कहाँ जाएगा, कॉपर जाएगा। अब ध्यान देना इस रिएक्शन को आपको लाने के लिए आपको वन टू में क्या करना पड़ेगा, तो ध्यान देना चूँकि कॉपर प्लस वन आपका लेफ्ट साइड में है तो लेफ्ट साइड में मतलब आपको रिएक्शन टू को माइनस करना पड़ेगा तभी लेफ्ट साइड में आएगा। और इसमें आपका जो कॉपर है, कॉपर आपका राइट साइड में है, यानी आपका रिएक्शन जो वन होगा सिंपल रहेगा, यानी आप अगर वन माइनस टू करते हो, रिएक्शन वन को टू से माइनस करोगे तो हमारा जो नेट रिएक्शन हमको मिल जाएगा वन से टू को माइनस करने पे। अब मेरे को इस, इसका सेल पोटेंशियल पता करना है तो बहुत सिंपल है। अब चूंकि रिएक्शन वन से टू को माइनस किया तो आप क्या करना, रिएक्शन वन का ई एफ और रिएक्शन टू के एफ को माइनस करना, बट इस माइनस का करने के प्रोसेस में आपको उसमें इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई करके, यानी उस प्रोसेस में जो इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हुआ है उसको मल्टीप्लाई करके माइनस करना। और लास्ट में क्या करेंगे, लास्ट में जो आपका नेट रिएक्शन मिला है उसके इलेक्ट्रॉन के नंबर से डिवाइड करना होगा। तो यहाँ पे आपका पहला वाला जो रिएक्शन है उसका electron N one E one माइनस जो होगा, माइनस क्यों, क्योंकि यहाँ पे आप माइनस कर रहे हो, minus N two E two, और यहाँ जो, यहाँ जो इलेक्ट्रॉन होगा उसको एन बोल रहे हैं जो कि वन है, उससे हमको डिवाइड कर देना होगा, तो मेरे को इसका पोटेंशियल मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, एन वन का वैल्यू कितना था बच्चे लोग, तो एन वन का वैल्यू था टू, तो two into E one, E one का वैल्यू कितना लिया, point three three seven, minus N two कितना, एन टू आपका वन है तो वन हो जाएगा यहाँ पे, ई टू कितना है, पॉइंट वन फाइव थ्री है, बात समझे। और डिवाइड करेंगे एन से, तो यहाँ पे एन कितना है, वन है, इसे डिवाइड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा नेट पोटेंशियल इस प्रोसेस का। तो प्रोसेस का पोटेंशियल कितना मिलेगा, ध्यान देना, तो इसको जब सॉल्व करोगे तो वैल्यू मिल के आ जाएगा पॉइंट फाइव टू वोल्ट, यानी आपका जो ऑप्शन डी होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो चलो इस क्वेश्चन में आपके सामने है standard free energy of formation, standard free energy of formation in kilojoule per mole दिया हुआ है, किनका दिया हुआ है, एच टू ओ का दिया हुआ है minus two thirty seven point two, C O two का दिया हुआ है minus three ninety four point four, और पेंटेन का दिया हुआ है माइनस एट पॉइंट टू। अब इस वैल्यू का यूज करके हमको पता करना है cell potential of pentane oxygen fuel cell, pentane oxygen fuel cell. तो सबसे पहले ध्यान ना, पेंटेन ऑक्सीजन फ्यूल सेल का हम लोग पहले रिएक्शन को लिखते हैं। तो पेंटेन का फॉर्मूला होता है सी फाइव एच ट्वेल्व, इसको जब कंबशन करेंगे तो फाइव सी ओ टू होगा और सिक्स एच टू होगा, ठीक। अब इसमें ओ टू कितना कंज्यूम होगा, तो ध्यान देंगे आपका जो ओ टू कंज्यूम होने वाला है ये क्या होगा, एट ओ टू कंज्यूम होगा। अब ध्यान देना इस रिएक्शन का हमारा चैलेंज क्या रहेगा, हमको इसका डेल्टा जी पता करना है। ये जो रिएक्शन हम लोग निकाल चुके हैं इसका हमको डेल्टा जी पता करना है, ठीक। अब डेल्टा जी हम कैसे पता करेंगे, ध्यान सुनना। आपको डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन का, रिएक्शन का डेल्टा जी पता करने का सिंपल तरीका होता है, जो भी रिएक्शन में आपके कंपोनेंट्स इन्वॉल्व है उनका फॉर्मेशन का वैल्यू दिया रहेगा तो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन माइनस रिएक्टेंट का फॉर्मेशन करके हम डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन पता कर सकते हैं। तो delta G of formation of products, products ठीक है, का summation minus summation of delta G of reactants, ठीक है। तो ध्यान देंगे यहाँ पे आपके पास प्रोडक्ट में क्या है, सी ओ टू है, तो पाँच सी ओ टू है, तो five into formation of C O two कितना है, minus three ninety four point four, ठीक, प्लस प्रोडक्ट में और क्या है, छः एच टू ओ है, तो क्या होगा six into formation of H two O कितना होता है, minus two thirty seven point two, बात समझ में आया? तो ये हो गया प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट्स। तो माइनस रिएक्टेंट्स में जा, जाएंगे तो कौन कौन सा होगा, तो रिएक्टेंट में आपके पास पेंटेन है, तो पेंटेन का वैल्यू कितना होगा, चूंकि इसका नंबर एक है तो वन करेंगे, one into minus eight point two, और चूंकि ओ टू होता है तो ओ टू अपने स्टैंडर्ड स्टेट में है तो ओ टू का जीरो मान लेते हैं बाई डिफॉल्ट, तो एट इंटू क्या करोगे जीरो, यानी ओ टू के लिए क्या होगा जीरो हो जाएगा। इसका आप सॉल्यूशन इसका सॉल्व करोगे तो आपका जो वैल्यू आ जाएगा इस कैलकुलेशन के बाद आ जाएगा minus three three eight seven kilo joule आ जाएगा। ये आ जाएगा इस डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन का वैल्यू। बात समझ में आया? तो डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन मिल गया। अब रिएक्शन का ई सेल चाहिए तो बहुत सिंपल है, आपको इक्वेशन अप्लाई करना पड़ेगा, delta G equal to minus N F E. बात समझ में आया? अब आपको ई पता करना है तो डेल्टा जी का वैल्यू को पुट करेंगे हम लोग, ठीक। तो इसमें हम लोग का पहले हम लोग एन पता कर लेते हैं, तो एन पता करेंगे तो ध्यान देना आपका जो भी यहाँ पे ऑक्सीजन इन्वॉल्व हुआ है, जो भी आपका ऑक्सीजन इन्वॉल्व हुआ है उसमें इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, उसमें इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है क्योंकि गेन हो रहा है, क्योंकि ओ टू जो है अपने जीरो स्टेट से कहाँ जा रहा है, माइनस टू स्टेट में जा रहा है। तो आप क्या करोगे, आप ओ का, ओ का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल करके भी आप अपने आंसर को बता सकते हो, या फिर कार्बन यहाँ पे क्या है, कार्ब-, कार्बन का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो कार्बन इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है और ओ जो है ओ क्या कर इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। तो सिंपल सा बात है कि आपके पास ऑक्सीजन एटम कितना है, सोलह ऑक्सीजन एटम है जो कि जीरो स्टेट में है, कहाँ पे, ओ टू में, ओ टू में ऑक्सीजन का जीरो होता है ना, और ओ जा कहाँ रहा है, सी ओ टू में और वाटर में, तो वहाँ पे ओ का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, माइनस टू। तो सो-, सोलह ऑक्सीजन जो एटम है अपने जीरो स्टेट से कन्वर्ट हो रहा है माइनस टू स्टेट में, तो यहाँ पे अल्टीमेटली कितने इलेक्ट्रॉन का गेन होगा, तो गेन होगा बत्तीस इलेक्ट्रॉन का, यानी इसमें बत्तीस इलेक्ट्रॉन गेन करा, मतलब इस प्रोसेस का जो एन होगा, एन हो जाएगा थर्टी टू। अगर आपको यहाँ से नहीं क्लियर हो तो सिंपल है कार्बन से देख सकते हैं। तो कार्बन का भी देखोगे आप तो आपके पास लेफ्ट में कार्बन है और राइट में भी कार्बन है, तो आप कार्बन के वैल्यू को भी अगर चेक कर लो, इनका ऑक्सीडेशन स्टेट में कितना चेंज हुआ है, तो भी आपका आंसर आ जाएगा, सेम ही आंसर आएगा, सेम ही आंसर आने वाला है, ठीक है। तो आप कार्बन से या तो ओ से देख लो कि कितने इलेक्ट्रॉन का इन्वॉल्वमेंट हुआ, तो इन्वॉल्वमेंट कितना होगा थर्टी टू इलेक्ट्रॉन का। अब इसमें एन को थर्टी टू पुट करना है मेरे को, तो एन थर्टी टू पुट कर लो, एफ का वैल्यू कितना पुट करोगे nine six five double zero. आपको ई पता करना है रिएक्शन का, और डेल्टा जी का वैल्यू निकाल चुके हम लोग minus three three eight seven. अब ये चूँकि किलो जूल में था ना और यहाँ पे जूल में आता है, तो क्या करें इसको वैल्यू को आप थाउजेंड से डिवाइड करो ताकि ये भी चेंज हो जाए किसमें, ताकि ये भी चेंज हो जाए आपका किलो जूल में। बात समझाए? तो अब क्या करेंगे, अब डिवीजन के बाद अब जब ई निकालते हो तो ई का जो वैल्यू निकल के आ जाता है, तो ई का वैल्यू आप देख लो, तो ई का जो वैल्यू निकल के आ जाएगा ये आ जाएगा अराउंड One point one point zero nine के अराउंड आपका आंसर आएगा। तो ये था इस प्रोसेस से इस क्वेश्चन का आंसर। आंसर अपना मैच किससे करेगा, तो ध्यान देंगे आपका जो आंसर मैच कर रहा है, आंसर मैच कर रहा है आपके ऑप्शन ए के साथ, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन ए होगा करेक्ट होगा। तो इस क्वेश्चन में क्या था, आपको डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन पता करना था, आपको फ्री एनर्जी जो डेल्टा जी दिया हुआ था आपके अलग अलग कंपोनेंट का आपको दिया हुआ था, उसका यूज करके आपको क्या करना था, डेल्टा जी ऑफ रिएक्शन निकालना था। डेल्टा जी रिएक्शन को माइनस एन एफ ई करके आपको सेल का पोटेंशियल निकालना था। आपको ये भी इसमें ध्यान देना है कि जो माइनस एन एफ ई करते हैं उसमें एनर्जी निकलता है जूल में, और डेल्टा जी आप निकाले हो किलो जूल में, तो उसमें आपको यूनिट का कन्वर्जन करना बहुत ज़रूरी है था, नहीं तो आपका क्वेश्चन क्या होता है, गलत हो जाता, ठीक है। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। बच्चों लोग मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने एक रिएक्शन दिया हुआ है और इसका ई नोट यानी स्टैंडर्ड पोटेंशियल दिया हुआ है। आपको के इक्विलिब्रियम पता करना है, के इक्विलिब्रियम पता करना है। तो ध्यान देंगे आपके पास रिलेशन क्या हो जाएगा, तो E naught cell equal to होता है point zero five nine by N log K. तो यहाँ पे ई नोट सेल कितना है, पॉइंट फोर सिक्स दिया हुआ है। यहाँ पे क्या पॉइंट जीरो फाइव नाइन होगा, एन कितना होगा, इसका एन होगा टू लॉग के। तो लॉग के इक्विलिब्रियम आपके पास आ चुका है। अब ध्यान देंगे, अब इसको आप सॉल्व करोगे तो लॉग के इक्विलिब्रियम इक्वल टू क्या होगा, आपको आपको इसको निकालना है तो हो जाएगा point four six into two divided by point zero five nine. ये आपके पास लॉग के का आपका वैल्यू आ सकता है। अब लॉग के का जो वैल्यू निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेवन के आसपास आने वाला है। अब क्या करोगे, अब लॉग के का वैल्यू से आपको के निकालना है, तो इसका आपको एंटी लॉग लेना पड़ेगा। तो एंटी लॉग में जो होगा टेन टू पावर फिफ्टीन का टर्म आने वाला है। टेन टू पावर, देखो सिंपल सा बात है, यहाँ पंद्रह है और यहाँ पे पॉइंट फाइव सेवन है ना, तो के के वैल्यूज में आपका टेन टू पावर फिफ्टीन का टर्म तो पक्का रहेगा। तो अब देखो कि टेन पावर फिफ्टीन का टर्म कहाँ है, तो ये है बस ऑप्शन सी में, बाकी जो तो है ही नहीं, तो बाकी नहीं है तो मतलब आंसर जो होगा इसका आंसर वो होगा four into ten power fifteen होगा। तो यानी ऑप्शन क्या होगा, सी हमारा करेक्ट होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके पास एक गैल्वेनिक सेल का ई नोट दिया हुआ है, ठीक, और उसका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टू दिया हुआ है। अब बोला इस इन्फॉर्मेशन यूज करके आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पता करना है रिएक्शन का। तो ध्यान देंगे आपको सिंपली नर्न्स्ट इक्वेशन सेटअप करो इक्विलिब्रियम कंडीशन पे, तो ये हो जाएगा इतना अब यहाँ पे एन कितना है, एन है टू, पुट कर दो तो ई नोट सेल होगा point two nine five point zero five nine और यहाँ टू पुट कर देंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा लॉग के, तो इसको जब आप लिखोगे तो लॉग के इक्वल टू हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा पॉइंट फाइव नाइन और नीचे हो जाएगा पॉइंट जीरो फाइव नाइन, ये वैल्यू हो जाएगा टेन, यानी लॉग के का वैल्यू कितना आ चुका है, टेन आ चुका है, तो लॉग के, के का वैल्यू अगर टेन आ जाएगा तो इससे के का वैल्यू कितना निकलेगा बच्चों, तो ये होगा टेन टू पावर टेन हो जाएगा। तो आपका कौन सा आंसर सही होगा, तो आंसर जो है आपका डी होगा करेक्ट आंसर। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने एल्युमिना का फॉर्मेशन इक्वेशन दिया हुआ है, यानी एल्युमिनियम से ओ टू बन के एल्युमिना बनेगा, ठीक, उसका डेल्टा जी दिया हुआ है आपको किलो जूल पर मोल में। तो बोला गया है कि minimum E F required to carry out an electrolysis of L two O three, यानी आपको रिवर्स करना है, यानी आपको सिंपली क्या करना है कि एल टू ओ थ्री को आप क्या करना है, आपको फर्दर क्या करना है, तोड़ना है, यानी आपको रिवर्स में आना है। तो इसका आपको पोटेंशियल कम से कम कितना होना चाहिए पूछा गया। तो सिंपली क्या करना है, ये जो आपको इक्वेशन दिया है इसका आप ई निकाल लो। तो चूँकि प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगा, डेल्टा जी नेगेटिव होगा, तो इसका जो ई निकाल लोगे उसका रिवर्स जो होगा, तो उस रिवर्स प्रोसेस का जो ई होगा जस्ट नेगेटिव होगा, और जितना ई नेगेटिव होगा उतना ही पोटेंशियल आपको कम से कम देना पड़ेगा। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, जो गिवन इक्वेशन दिया उसका ई हम निकाल लेते हैं। तो जब इसका ई निकालेंगे तो डेल्टा जी कितना हो जाएगा, minus eight two seven into, इसको आप चेंज करो जूल में तो यह होगा थाउजेंड हो जाएगा। यहाँ पे एन जो है, एन को पुट करेंगे हम लोग, पहले एफ कितना होता है nine six five double zero, आपका ई आपको निकालना है। अब ध्यान देना, आपका चार four by three aluminium convert हो रहा है आपके पास जीरो स्टेट से, यानी फोर बाई थ्री एल्युमिनियम का जीरो स्टेट है लेफ्ट साइड में कन्वर्ट हो रहा है आपके एल प्लस थ्री में। तो एक एल्युमिनियम में, एक एल्युमिनियम में चेंज कितने का होता है, तीन का होता है, तो फोर बाई थ्री में चेंज कितने का होगा, तो three into four by three कर लो तो ये होगा चार इलेक्ट्रॉन का, यानी यहाँ पे एन होगा इस प्रोसेस का चार होगा, पुट कर लो तो ये minus four into nine six five double zero into E कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, इसको सॉल्व करके अपना ई का वैल्यू निकाल लो, ई का वैल्यू निकाल, तो ई का वैल्यू निकल के आ जाएगा, तो ई का वैल्यू जो निकलेगा तो ये आ जाएगा टू पॉइंट वन फोर वोल्ट, यानी इस प्रोसेस का, इस प्रोसेस का जो स्पॉन्टेनियस है उसका ई आ रहा है टू पॉइंट वन फोर वोल्ट। अब ध्यान देंगे, आपसे क्वेश्चन पूछा गया था इसको अब हमको इलेक्ट्रोलाइसिस करना है, तो इलेक्ट्रोलाइसिस मतलब रिएक्शन को रिवर्स करना है, तो रिवर्स रिएक्शन जो हो रहा है उसका जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, जस्ट नेगेटिव हो जाएगा।
Minus two point one four volt. तो अगर इस रिएक्शन को आपको करवाना है जो कि नेगेटिव हो चुका है पोटेंशियल, तो हमको बाहर से पोटेंशियल अप्लाई करना पड़ेगा। कितना अप्लाई करना पड़ेगा? तो कम से कम जो है इतना तो देना ही पड़ेगा बाहर से, या इससे ज़्यादा देना पड़ेगा। तो मिनिमम जो होगा यानी ई एक्सटर्नल जो होता है बाहर से जो अप्लाई करेंगे वो कम से कम 2.14 से तो ज़्यादा होगा, तो मीन या उसके इक्वल हो सकता है। तो मिनिमम जो वैल्यू होगा होगा 2.14, यानी ऑप्शन जो ए होगा, ए होगा करेक्ट। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने कॉपर प्लस टू से कॉपर बनने का पोटेंशियल दिया हुआ है, यानी आपके पास सी यू प्लस टू से दो इलेक्ट्रॉन गेन करके कॉपर बन जाएगा। इसका पोटेंशियल जो दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, इसको हम ई वन बोल देते हैं। तो ई वन का वैल्यू कितना दिया है, पॉइंट थ्री फोर वोल्ट दिया हुआ है। और कॉपर प्लस टू से एक इलेक्ट्रॉन गेन करके बनता है कॉपर प्लस वन, इसका वैल्यू भी दिया है, उसको हम ई टू बोल देते हैं। तो ये वैल्यू दिया हुआ कितना, ये वैल्यू दिया हुआ आपको पॉइंट वन फाइव वोल्ट। दोनों में आपका जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होगा उसको हम लिख देते हैं। तो यहाँ पे एन लिख रहे हैं, एन मतलब कितना इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हो रहा है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होगा दो, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होगा वन, ठीक है। अब दोनों को यूज करके मेरे को पता करना है इस रिएक्शन यानी कॉपर प्लस दो कॉपर प्लस टू से copper plus two and copper जाने का आपको, यानी आपको निकालना क्या है कि टू सी यू प्लस से copper and copper plus two बनने का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस का आपको ई निकालना है, यानी इसका एफ निकालना है। ध्यान देना यहाँ पर अल्टीमेटली क्या हो रहा है, आपके कॉपर प्लस वन का डिस्प्रपोर्शनेशन हो रहा है। तो एक कॉपर प्लस वन जो हो रहा है, एक कॉपर प्लस वन जो हो रहा है वो जा रहा है कॉपर के जीरो स्टेट में, और एक और कॉपर प्लस वन जो है वो कहाँ जा रहा है, कॉपर के प्लस टू स्टेट में। यानी इस केस में अगर बोलेंगे कि इसमें कितना इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हुआ है, तो चूंकि इसमें एक इलेक्ट्रॉन का लॉस है, एक इलेक्ट्रॉन का गेन है, तो इसमें एन क्या हो जाएगा, इस प्रोसेस का एन हो जाएगा, एन हो जाएगा इसका वन। अब ध्यान देना ये जो आपका गिवन इक्वेशन है इसको हम वन और टू मान लेते हैं जो दिया हुआ था। तो आपको इस वन टू का यूज करके ये जो नेट रिएक्शन कैसे मिलेगा, तो ध्यान देना इसमें हेस लॉ की तरह सोच रहे हो तो सोचो उसको आप पहले। तो आपका जो कॉपर प्लस वन है वो आपके लेफ्ट साइड में है, आपके लेफ्ट साइड में है, ठीक। तो इसको पता करने के लिए आपको चूंकि आपके पास कॉपर प्लस वन का क्या है, दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, आपको रिएक्शन टू को उल्टा करना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी सिंपली क्या है, आपको इस रिएक्शन को लाने के लिए reaction one minus two into two करना पड़ेगा। तो अगर ये आप ऑपरेशन करते हो तो आपका रिएक्शन मिल जाएगा। अब इस कॉम्बिनेशन रिएक्शन का आपको ई पता करना, तो ई कैसे पता चलेगा, तो जब भी आप रिएक्शन में जो काम किए वही काम पोटेंशियल में करना, जो काम आप रिएक्शन में किए हो वही काम पोटेंशियल में, पोटेंशियल में करोगे। बट इस प्रोसेस में बस क्या करना है, उस रिएक्शन का जो पोटेंशियल है उसको उस रिएक्शन के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई बस करते रहना आपको। तो आपको वन को लिखना है तो क्या होगा, आपको बस ई वन नहीं लिखोगे, आप एन वन ई वन लिखोगे, बात समझ में आया? और यहाँ पे माइनस टू इंटू टू है तो आप क्या करोगे, माइनस करोगे, टू करोगे, लेकिन जो रिएक्शन टू है उसका वोल्टेज ई टू है, ई टू के साथ उसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का मल्टीप्लाई करोगे, जो आपका दिया हुआ है आपको उसको एन टू मान लेते हैं, तो N two into E two करना है, और जो आपका आउटकम आने वाला है, यानी जो रिएक्शन आने वाला है उसमें जितना इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व होगा उसके नंबर से डिवाइड करना, उसको हम एन बोल दे रहे हैं अभी के लिए। अब हम वैल्यू पुट कर रहे हैं तो रिएक्शन वन का जो, जो इलेक्ट्रॉन था यानी एन वन था, ये क्या था, टू था, तो two into E one, E one का वैल्यू कितना था, point three four minus two into N two, N two का वैल्यू कितना बच लो आपके पास, यानी रिएक्शन का वैल्यू कितना है, वन है, है तो वन डाल देंगे, और ई, ई टू का वैल्यू कितना है, पॉइंट वन फाइव ए डाल देना, और डिवाइड करना नेट रिएक्शन के एन से, नेट रिएक्शन का एन कितना वन दिया हो तो वन से डिवाइड कर देंगे। अब इसको आप जब पूरा प्रोसेस सॉल्व करोगे तो वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा, तो वैल्यू नियरली निकल के आ जाएगा पॉइंट फोर नाइन वोल्ट, यानी इस कॉम्बिनेशन यानी ये जो डिस्प्रोपोर्शनेशन दिया हुआ था जो कि इन दोनों रिएक्शन के कॉम्बिनेशन से मेरे को मिला, उसका जो वोल्टेज होगा उसका वोल्टेज आएगा पॉइंट फोर नाइन वोल्ट। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
बच्चे लोगों के सामने एक सेल रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है और उसका ई नोट दिया हुआ है। आपसे बोला गया है आपको के निकालना है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना है, ठीक है, सेम प्रोसेस का, सेम प्रोसेस का। तो ध्यान देंगे आपका जो ई नोट सेल होता है क्या होता है, point zero five nine by N log K. आपका ई, ई नोट सेल दिया कितना है, वन पॉइंट वन वोल्ट दिया हुआ है, पॉइंट जीरो फाइव नाइन यहाँ होगा बाई एन, और एन क्या होगा प्रोसेस में, एन होगा दो, तो एन को टू कर लो, लॉग के कर लेते हैं हम लोग, ठीक। तो लॉग के का जो वैल्यू निकल, लॉग के हो जाएगा, ये हो जाएगा two into one point one, two into one point one, ठीक है, divided by point zero five nine. अब ध्यान देना आपका जो ऑप्शन काफ़ी दूर दूर है, टेन पावर एटीन है, टेन पावर सेवनटीन है, टेन पावर माइनस ट्वेंटी एट है, टेन पावर थर्टी सेवन है, तो ये काफ़ी दूर दूर ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेशन करने से अपना काम चलेगा। तो ध्यान देंगे तो बेसिकली क्या होगा, टू वन पॉइंट वन और जो नीचे वैल्यू है उसको आप अगर मान लेते हैं कि अगर थोड़ा सा आसान करने के लिए हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको ऐसा कर लेते हैं कि पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो अगर हम लोग कर ले फाइव फाइव मान लेते हैं, फाइव फाइव, ठीक है, तो पॉइंट जीरो फाइव फाइव मान लेते हैं। तो इससे क्या होगा, यहाँ पे ध्यान देंगे तो ये डेसिमल अगर यहाँ से आप लोगे तो ये डेसिमल एक दस ऊपर ले लो, टू इंटू टेन, और ये होगा वन पॉइंट वन और नीचे हो जाएगा पॉइंट फाइव फाइव, जो कि दो से कैंसिल कर लेगा। तो ये वैल्यू नियरली क्या हो जाएगा, नियरली आ जाएगा फोर्टी के आसपास, ठीक है, यानी आपका जो लॉग के का वैल्यू है फोर्टी के आसपास आएगा।
तो के का वैल्यू क्या होगा, टेन पावर फोर्टी। तो देखो आप टेन पावर फोर्टी के आसपास आपका कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, तो ऑप्शन जो है डी होगा जो सबसे क्लोज होगा, क्योंकि हम लोग ज़्यादा चेंज नहीं किए थे, हल्का सा यानी पॉइंट जीरो फाइव नाइन को पॉइंट जीरो फाइव माने थे, तो आंसर चेंज होगा बट बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होगा। तो नियरेस्ट जो आंसर होगा ये होगा ऑप्शन डी। अगर आप एक्चुअली सॉल्व करते, ठीक है, अगर आप एक्चुअली सॉल्व करते तो आप इसको सॉल्व करते, तो उसे हम लोग देख लेते हैं। तो अगर आपका लॉग के का वैल्यू जो होता है, ये लॉग के का वैल्यू कितना आ रहा है, तो लॉग के का वैल्यू क्या था, two into one point one divided by point zero five nine, ठीक है। तो इसको आप देखोगे तो टू पॉइंट, आप सिंपली क्या करना ना, आप सिंपली करो कि आप टू पॉइंट टू को, आप टू को मल्टीप्लाई कर लो वन पॉइंट वन से पहले, ठीक है। तो टू को मल्टीप्लाई करेंगे वन पॉइंट वन से तो कितना आएगा बच्चों वैल्यू, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट टू आ चुका होगा। उसको डिवाइड कर लो फर्दर आप लोग बच्चों लोग किससे, पॉइंट जीरो फाइव नाइन से, तो पॉइंट जीरो फाइव से डिवाइड करने पे कितना आएगा बच्चों लोग, तो ये आएगा आपके पास जो वैल्यू आ जाएगा thirty seven point two nine आ जाएगा नियरली। तो ये हो जाएगा लॉग के का वैल्यू। अब के का वैल्यू क्या होगा, तो के का यानी एंटी लॉग लेना तो ये क्या होगा, टेन का पर क्या होगा, थर्टी सेवन हो जाएगा। और ये पॉइंट टू नाइन जो होता है उसका एंटी लॉग ऑलमोस्ट टू के आसपास होगा, ऑलमोस्ट टू के आसपास होगा, ठीक है। तो आपका जो आंसर होगा यानी किसके पावर में रहेगा, पावर का वैल्यू क्या होगा, तो टेन पावर थर्टी सेवन आप बोल सकते हो डायरेक्टली। तो आपको इसमें अप्रोक्सीमेशन कैसे लेना अभी समझा दिया गया। तो ड्यूरिंग एग्जाम आप ट्राई करना कि अगर आपके पास ऑप्शन दूर दूर है तो अप्रोक्सीमेशन से काम चला लेना, इससे आपका टाइम काफ़ी ज़्यादा सेव होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
बच्चों इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है सेल कांस्टेंट का वैल्यू, और आपको गिवन इन्फॉर्मेशन क्या दिया हुआ है कि आपका केसीएल का सॉल्यूशन है सेंटीमोलर, इसका मतलब इसका मोलिटी होगा वन बाई टेन, सेंटीमोलर का मतलब होता है वन बाई टेन, ठीक है। उसके अलावा दिया हुआ है इस सेंटीमोलर सॉल्यूशन का कंडक्टिविटी दिया हुआ है, यानी आपको के का वैल्यू दे दिया है। अब के का वैल्यू आपको दिया है सी जी एस में। इसके अलावा और क्या दिया हुआ है, आपको रेसिस्टेंस का वैल्यू दे दिया है, इसका वैल्यू कितना दिया हुआ है सिक्सटी ओम। अब ध्यान देंगे आपको रिलेशन क्या फॉलो करना है, तो सेल कांस्टेंट को हम जी बोलते हैं, तो जी इक्वल टू होता है आर इंटू के। अब रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना है जी आपके पास, तो रेजिस्टेंस का वैल्यू आपके पास है सिक्सटी, के का वैल्यू कितना है point zero two one zero, ठीक। तो इसको जब आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो ये आ जाएगा one point two six centimetre inverse,
तो आपका जो ऑप्शन ए होगा, ए होगा करेक्ट ऑप्शन। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन में आपसे एसिटिक एसिड का मोलर कंडक्टेंस पूछा गया है एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, और आपको इन्फॉर्मेशन क्या दिया है, तो आपको लिमिटिंग वैल्यू दिया हुआ मोलर कंडक्टेंस का NaCl का, HCl का एंड सोडियम एसिटेट का। तो इसका जो वैल्यू दिया हुआ है NaCl का 126.45 है, HCl का है 426.16 है एंड सोडियम एसिटेट का वैल्यू दिया हुआ 91। ठीक, अब ध्यान देंगे आपको एक वीक इलेक्ट्रोलाइट यानी एसिटिक एसिड एक वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, उसका मोलर कंडक्टेंस चाहिए एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन। तो सिंपली इसको पता करने का तरीका होता है कोलराउश लॉ। तो कोलराउश लॉ के अकॉर्डिंग क्या है, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी जो होता है एसिटिक एसिड का या किसी भी इलेक्ट्रोलाइट का, उसके आयंस के मोलर कंडक्टेंस से किसके सम के बराबर होता है। यानी एसिटिक एसिड का जो मोलर कंडक्टेंस होगा acetate ion and H plus ion के लिमिटिंग कंडक्टेंस के सम के बराबर होगा। बात समझ में आ गया। तो limiting value of acetate ion and H plus ion जो होगा उनके मोलर कंडक्टेंस का सम क्या होगा, एसिटिक एसिड के मोलर कंडक्टेंस के इक्वल होगा। अब आपको गिवन दिया हुआ है सोडियम एसिटेट का, तो सिंपल सा चीज़ है। अब गिवन वैल्यू में से अगर एसिटेट आयन को चाहिए तो एसिटेट आयन कहाँ मिलेगा, मेरे को सोडियम एसिटेट मिलेगा। तो हम क्या करते हैं, सोडियम एसिटेट के वैल्यू को हम अगर यूज करेंगे तो इसमें एसिटेट आयन तो मिल गया, साथ में आपको, आपको एक्स्ट्रा क्या मिल रहा है, एन ए प्लस आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है। जो एन ए प्लस आपके पास एक्स्ट्रा है इसको आपको बाद में माइनस करना पड़ेगा। एच प्लस का जो वैल्यू है कहाँ से मिलेगा, आपको मिलेगा एच सी एल से। कहाँ से मिलेगा, एच सी एल से। तो आप एच सी एल का जब लिमिटिंग वैल्यू का जब आप लिखोगे तो उसमें एच प्लस तो मिल गया, साथ में आपको क्या मिल जाएगा, सी एल माइनस मिल जाएगा, जिसको आपको हटाना है। यानी आपको इन दोनों को ऐड करने पे आपको एक्स्ट्रा क्या मिल गया, एन ए प्लस एक्स्ट्रा मिल गया, सी एल माइनस एक्स्ट्रा मिल गया, जिसको आपको रिमूव करना है। तो सिंपली आप क्या करना है, एन ए सी एल के वैल्यू को माइनस कर देना, तो minus limiting molar conductance of N A C L. ठीक, ऐसा करने पे अल्टीमेटली आपको अगर जब ई इन सबको आप सम करके माइनस कर लोगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको ऊपर वाला क्वांटिटी मिल चुका होगा, यानी आपको limiting molar conductance, limiting molar conductance of acetic acid आपको मिल जाएगा। सिंपल सा चीज़ था, वैल्यूज को डाल देते हैं हम लोग। तो सोडियम एसिटेट का वैल्यू कितना लिया हुआ है, 91 प्लस एच सी एल का कितना था 426.16 एंड माइनस एन ए सी एल का कितना 126.45। इस समेशन और सब्ट्रैक्शन के बाद आपको जो आंसर मिलेगा, आंसर मिलेगा 390.71। ठीक है, यानी आपका जो आंसर मैच करेगा वो मैच करेगा हमारे सी ऑप्शन के साथ। तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट एनालिसिस। मूव करता हूँ मूव नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है dissociation constant of acetic acid, ये आपको निकालना है। ठीक है, और आपको दिया हुआ है कि मोलर कंडक्टिविटी of point zero zero seven molar acetic acid का वैल्यू दिया हुआ है ट्वेंटी। बात समझ में आ गया? अब साथ में और क्या गिवन दिया हुआ है आपको, लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस का वैल्यू दिया हुआ है एच प्लस का एंड एसीटेट आयन का। तो ध्यान देंगे हम पहले क्या निकालेंगे, limiting molar conductance of acetic acid निकालेंगे जो उसके आयन के सम के बराबर होगा। तो लिमिटिंग वैल्यू जो होगा वो निकलेगा acetate ion plus H plus ion का सम। कोलराउश लॉ अप्लाई कर रहे हैं हम लोग बच्चों लोग, कोलराउश लॉ अप्लाई करने के बाद आप वैल्यूज को ऐड कर लो तो ये हो जाएगा थ्री फिफ्टी एच प्लस का और एसीटेट आयन का कितना होगा, ये हो जाएगा आपके पास फिफ्टी, तो समेशन कितना हो जाएगा, समेशन हो जाएगा फोर हंड्रेड। तो आपके एसिटिक एसिड का जो लिमिटिंग कंडक्टेंस उसका वैल्यू आ गया कितना, फोर हंड्रेड आ चुका है। अगला पॉइंट हम लोग क्या निकालते हैं, इसका अल्फा निकालेंगे, इसका हम अल्फा निकालेंगे। तो अल्फा किस पॉइंट का, जब आपका कंसंट्रेशन होगा point zero zero seven molar, तो उस पॉइंट का अल्फा हमको चाहिए। तो अल्फा जो होगा, तो अल्फा होगा उस पॉइंट का मोलर कंडक्टिविटी और लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी का रेशियो होता है। तो इस पॉइंट का वैल्यू है ट्वेंटी और इस टाइम का निकला फोर हंड्रेड, तो रेशियो हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी। तो मेरे को अल्फा मिल गया। अब एसिटिक एसिड का ऐसा एसिड होता है, वीक एसिड होता है। तो वीक एसिड का अगर हम लिखते हैं इक्विलिब्रियम तो क्या होगा, H plus plus A minus से ब्रेक करेगा। अब यहाँ पे क्या था, इसको हम सी बोल दिए, तो सी माइनस सी अल्फ़ा, यहाँ पे होगा सी अल्फ़ा सी अल्फ़ा, तो आपका जो के होगा, के क्या हो जाएगा, C alpha square one minus alpha. अब जो अल्फ़ा का वैल्यू काफ़ी छोटा है तो आप वन माइनस अल्फ़ा को ऑलमोस्ट क्या लिख सकते हो, वन लिख सकते हो। तो के इक्वल टू क्या होगा, सी अल्फ़ा स्क्वायर। बात समझ में आया? अल्फ़ा का वैल्यू पुट कर दो, सी का वैल्यू कितना क्वेश्चन दिया हुआ है, सी का वैल्यू है पॉइंट जीरो जीरो सेवन और अल्फ़ा क्या था वन बाई ट्वेंटी, तो इसका स्क्वायर कर लिए हम लोग, तो अल्टीमेटली हो जाएगा पॉइंट जीरो जीरो सेवन, नीचे हो जाएगा ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। तो अल्टीमेटली आप देखोगे यहाँ पे पावर कितना आने वाला है, तो यहाँ पे इसको आप तो सात into ten power minus three और नीचे में हो जाएगा four into ten power minus two बस टू। अब जो टू होगा ऊपर चला जाएगा तो क्या होगा, ये हो जाएगा ten power minus three in, तो ये होगा seven by four, ten power minus क्या हो जाएगा, चलो ये हो जाएगा माइनस फाइव और फोर, सेवन बाई फोर का वैल्यू क्या होता है, ये हो जाएगा one point one point seven five. यानी इसको सॉल्व करके अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, तो आपका के का वैल्यू आ जाएगा one point seven five into ten power minus five. तो आपका जो के का आंसर जो होगा, के का आंसर कौन सा होगा, तो के का आंसर होगा ऑप्शन डी वाला। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन और कॉन्सेप्ट और एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस का वैल्यू दिया हुआ है एच टू फोर का, के टू एस ओ फोर का एन पोटेशियम एसिटेट का, उसका यूज करके हमको निकालना है एसिटिक एसिड का लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस। तो ध्यान देंगे इसको आप कैसे निकालोगे, तो सिंपल आप अप्लाई करो कोलराउश लॉ। तो लिमिटिंग वैल्यू अगर चाहिए आपको एसिटिक एसिड का, तो ये वैल्यू इसके आयन के लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस के सम का बराबर होगा, यूजिंग कोलराउश आप बोल सकते हो। तो ये ऐसा होना चाहिए। अब ध्यान देना आपको एसिटेट आयन कहाँ से मिलने वाला है, तो एसिटेट आयन मिलने वाला है आपको इस पोटेशियम एसिटेट से। तो आप क्या करो, आप लिमिटिंग वैल्यू ले लो पोटेशियम एसिटेट का, लेकिन जब पोटेशियम एसिटेट का वैल्यू को आप लोगे तो आप इसमें एक्स्ट्रा क्या ऐड कर रहे हो, एक्स्ट्रा आपके पास पोटेशियम आयन जो एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है, यानी बाद में इसको आपको निकालने पे सोचना है, इसको आपको निकालने का सोचना है, ठीक। नेक्स्ट ध्यान देंगे, आपको चाहिए एच प्लस, एच प्लस कहाँ से मिलेगा, आप, आपको एच प्लस मिल रहा है एच टू एस ओ फोर से, लेकिन एच टू एस फोर में आपके पास दो एच प्लस है, आपको चाहिए कितना एच प्लस, आपको चाहिए एक एच प्लस चाहिए, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, तो आप अगर लिखते हो एच टू एस ओ फोर, तो एच टू फोर का लिमिटिंग वैल्यू अगर आप लिखते हो यहाँ पे, तो उसमें आपको दो एच प्लस मिल गया, आपको चाहिए था एक एच प्लस, तो आप क्या करना, इसको बाई टू कर सकते हो, इसको बाई टू कर सकते हो। अब इस प्रोसेस में आपके पास एक्स्ट्रा क्या आ गया, तो एक्स्ट्रा आ गया सल्फेट आयन का आधा मोल। इस प्रोसेस में यहाँ जो सल्फेट आयन मैं लिख रहा हूँ, ये आपके पास एक्स्ट्रा आ गया है आधा मोल, बात समझ में आ गया। तो आपके पास के प्लस का एक पार्टिकल एक्स्ट्रा है यहाँ से, और sulphate minus S O four minus two का आधा पार्टिकल है, इसको हटाना है। तो के और सल्फेट है आपके पास यहाँ पे इस पे, तो इसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो माइनस करेंगे तो क्या होगा, limiting value of K two S O four, लेकिन के टू एस ओ फोर में दो सल्फ, दो पोटेशियम और एक सल्फेट है, तो उसको आपको एक, एक पोटेशियम हटाना हो और आधा सल्फेट हटाना है, तो इसको बाई टू कर लो, इसको बाई टू कर लो। तो ऐसा करने पे क्या होगा, आपको पोटेशियम एक और सल्फेट जो हाफ है बाहर निकल जाएगा। अब इसमें वैल्यूज को पुट कर दो, तो आपका जो पोटेशियम एसिटेट है उसका वैल्यू कितना था, दिया हुआ था जेड था। आपका सल्फ्यूरिक एसिड का जो वैल्यू दिया था एक्स था, तो एक्स बाई टू कर लेंगे। और आपका पोटेशियम सल्फेट का वैल्यू दिया था वाई, तो यानी माइनस वाई बाई टू कर लेंगे। यानी जो वैल्यू होगा उसको आप अच्छे से लिखो तो क्या होगा, Z plus X minus Y by two या बोल सकते हो। तो लिमिटिंग जो कंडक्टेंस होगा, लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस जो होगा एसिटिक एसिड का, उसका वैल्यू क्या हो जाएगा इस गिवन सिचुएशन में, Z plus X minus Y by two, यानी ऑप्शन डी जो होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है मोलर कंडक्टिविटी, यानी आपको लैम्डा एम पूछा गया है एट कंसंट्रेशन पॉइंट फाइव मोल पर डेसीमीटर यानी पर लीटर, यानी आपको दिया ये दे दिया गया मोलरिटी मिल गया क्वेश्चन का आपको।
और आपको कंडक्टिविटी ऑफ सॉल्यूशन दिया हुआ है, यानी आपको के दे दिया है, के दे दिया है, इतना दे दिया है, और के दिया गया है सी जी एस में, तो हम लेमडा में निकालेंगे सी जी एस यूनिट में, सी जी एस ये हो जाएगा, फॉर्मूला होगा thousand K by C, thousand into K का वैल्यू क्या होगा, चलो तो के का वैल्यू क्वेश्चन दिया हुआ था five point seven six into ten पर माइनस थ्री, और सी का वैल्यू कितना दिया मोलिटी में, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, तो ए टेन पर माइनस थ्री और ए टेन, ए टेन पर थ्री ये कैंसिल कर लेगा, तो अल्टीमेटली क्या होगा five point seven six by five, ये डेसिमल कैंसिल कर लो यहाँ से, तो ये हो जाएगा fifty seven point six by five, तो ये जो वैल्यू आ जाएगा ये आ जाएगा eleven point five to, तो आपका जो आंसर होगा, आंसर होगा ऑप्शन बी। तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपसे अमोनियम हाइड्रोक्साइड का डिग्री ऑफ आयनाइजेशन पूछा गया है, यानी आपसे अल्फा पूछा गया है इन परसेंटेज में, इन परसेंटेज में, और बोला गया है आपको अमोनियम हाइड्रोक्साइड का लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, यानी लेमडा इनफाइनाइट आपके पास दिया हुआ है, ये दिया हुआ वैल्यू टू थर्टी एट यहाँ पे दिया हुआ है आपके पास। और जिस पॉइंट पर आपको अल्फा निकालना है, क्योंकि लिमिटिंग, लिमिटिंग पॉइंट पे, यानी लिमिटिंग पॉइंट पे आपका अल्फा वन होता है, तो वहाँ तो आपसे पूछेगा नहीं, तो आपसे पल-, अल्फा पूछा गया था जब आपका कॉन्सेंट्रेशन था पॉइंट वन मोलर, यानी इस पॉइंट पूछा गया था। इस पॉइंट का जो लेमडा यानी मोलर कंडक्टेंस जो था उस पॉइंट का दिया हुआ है नाइन पॉइंट फाइव फोर। बात समझ में आया? तो आपको सिंपली अगर जिस पॉइंट का आपको अल्फा निकालना है उस पॉइंट का आपको लेमडा उसको डिवाइड करेंगे लेमडा इनफाइनाइट से, यानी यहाँ पे होगा नाइन पॉइंट फाइव फोर को डिवाइड करोगे टू थर्टी एट से, ठीक है, नाइन पॉइंट फाइव फोर को आप डिवाइड करो टू थर्टी एट से तो वैल्यू निकल के आ जाएगा point zero four, point zero four zero zero eight के आसपास आएगा। परसेंटेज में कितना आ जाएगा, तो परसेंटेज में निकालने के लिए, परसेंटेज में निकालने के लिए क्या करोगे, इस क्वांटिटी को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वैल्यू आ जाएगा परसेंटेज में four point zero zero eight percent हो जाएगा, यानी हमारा जो आंसर होगा ऑप्शन ए से मैच करेगा। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का correct analysis and solution. Move करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि limiting molar conductivity of N H four O H को किस तरह से आप एक्सप्रेस कर सकते हो। तो ध्यान देना, यूजिंग कोलराउश लॉ हम बोल सकते हैं कि limiting molar conductance of N H four जो ओ एच होगा वो अपने आयन के लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस के सम के बराबर होगा, यानी limiting molar conductance of N H four plus and limiting molar conductance of O H minus के सम के इक्वल होने वाला है। अब ध्यान देंगे किस ऑप्शन में हमारा वैल्यू इससे मैच करेगा वही मेरा आंसर होगा। तो पहले वाले में ध्यान देना, आपको N H four O H चाहिए तो उसमें अमोनियम आयन चाहिए एंड ओ एच माइनस चाहिए। तो इस पहले वाले ऑप्शन में एन एच फोर प्लस तो मिल जाएगा आपको, बट यहाँ पे ओ एच माइनस मेरे को नहीं मिल रहा है, यहाँ पे ओ एच माइनस कहीं भी समेशन में नहीं है, तो इसको आप हटा सकते हो। सेकंड वाले केस में क्या है कि एन ओ से आपको ओ एच माइनस तो मिल जाएगा, बट यहाँ पे अमोनियम आयन का एडिशन में नहीं है, अमोनियम आयन सब्ट्रैक्शन में चला गया, उसको हटाओ। सी वाले ऑप्शन में क्या है, N H four O H यहाँ पे है तो यहाँ पे अमोनियम आयन मिल जाएगा और यहाँ ओ एच भी लिख दिया है जो कि पॉसिबल ही नहीं है। अगर N H four O H का मेरे को लिमिटिंग वैल्यू पता होता तो क्वेश्चन बनता ही नहीं, इसे सी को हटा दो। डी में आता है, डी में N H four C L से आपको अमोनियम आयन मिल जाएगा, लेकिन साथ में आपको सी एल माइनस भी मिल गया एक्स्ट्रा, उसको हटाना है। आपके पास अगला एडिशन है एन ए ओ एच का, तो उसमें आपको मिल गया ओ एच माइनस, तो यहाँ पे मिल गया आपको N H four and O H minus दोनों मिल गया आपको। बट इसके प्रोसेस में आप एक्स्ट्रा क्या ले लिए हो, तो एक्स्ट्रा ले लिए हो आप सी एल को एंड एन ए को, उसको हटाना है तो आप एन ए सी एल को हटा दो, तो यहाँ पे एन ए सी एल हटाया गया है, यानी हमारा जो डी होगा, डी करेक्ट वे होगा इस को रिलेट करने का, तो हमारा आंसर डी करेक्ट होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों आपको लिमिटिंग मोलर कंडक्टेंस दिया हुआ है एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे कितना दिया हुआ है, एन ए सी एल का, एच सी एल का एंड सोडियम एसिटेट का वैल्यूज लिखा हुआ है। एन ए सी एल का 126.4, एच सी एल का 425.9 एंड सोडियम एसिटेट का 91 लिया हुआ है। अब इसका यूज करके आपको दिया बोला गया है कि एसिटिक एसिड का लिमिटिंग मोलर कंटेंट कैसे निकालोगे, तो ध्यान देना सिंपली हम यूज करेंगे कोलराउश लॉ। तो limiting value of acetic acid जो होता है वो अपने आयन के लिमिटिंग वैल्यू के सम के इक्वल होगा, यानी acetate ion N H plus ion के सम के इक्वल होगा। अब एसिटेट आयन क्वेश्चन में किस सॉल्ट का पार्ट है, तो सोडियम एसिटेट का पार्ट है, तो यहाँ पे हो जाएगा सोडियम एसिटेट। अब सोडियम एसिटेट के वैल्यू को लिखने का मतलब हम इसमें एसिटेट आयन तो ले लिए, लेकिन साथ में मेरे पास सोडियम आयन भी आ चुका है जिसको मुझे निकालना पड़ेगा बाद में, यानी आज जो सोडियम आयन एक्स्ट्रा अपने पास है इसको मुझे निकालना पड़ेगा बाद में। नेक्स्ट ध्यान देना, आपको एच प्लस किस आयन से मिलेगा, तो एच प्लस मिलेगा आपको एच सी एल से, तो हम यहाँ लिमिटिंग वैल्यू एच सी एल का जोड़ लेते हैं, तो एच सी एल का एडिशन करने पे मेरे को एच प्लस तो मिल गया, लेकिन साथ में सी एल माइनस एक्स्ट्रा मिल चुका है, मुझे सी एल माइनस को बाहर निकालना है, यानी इसको बाहर निकालना है, यानी अब किसको बाहर निकालना आपको, आपको बाहर निकालना है एन ए प्लस को एन सी एल माइनस को, यानी एन ए सी एल को बाहर निकालना है तो माइनस कर देना limiting value of N A C L.
तो ये हो गया आपका इक्वेशन सेटअप। अब वैल्यूज को पुट कर देते हैं। तो सोडियम एसिटेट का वैल्यू होता है कितना, 91, एस एल का वैल्यू होता है 425.9, माइनस ऑफ एन ए सी हो जाता है 126.4। अब जो वैल्यू निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा अराउंड 390.5। तो आपका जो आंसर होगा ये आंसर डी हमारा करेक्ट होगा। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इसमें बोला गया है कि जब हम डाइल्यूशन करते हैं स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का तो आपका जो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस है वो बढ़ता क्यों है। तो ध्यान देना, जब आप डाइल्यूशन करते हो उससे होता क्या है, उससे होता है increase in ionic mobility of ions, क्योंकि आपका जो आयनिक सॉलिड होता है उसमें एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है। जैसे N A plus L minus है तो इसमें N A plus L minus आपस में अट्रैक्टेड है, जितना डाइल्यूशन करोगे उतना ही आयन क्या होगा, आयन का सेपरेशन बढ़ेगा, यानी आयन का डिस्टेंस बढ़ेगा। तो इन इनका जो इंटर इलेक्ट्रॉनिक अट्रैक्शन है, यानी जो इंटर आयनिक अट्रैक्शन था उसका फोर्स वीक होगा, तो उनका मोबिलिटी क्या होगा, इंक्रीज करेगा, और मोबिलिटी इंक्रीज करेगा तो उनका इक्विवेलेंट कंडक्टेंस भी ऑटोमेटिकली क्या होगा, इंक्रीज करेगा। तो इसका आंसर ए होगा करेक्ट। ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है equivalent conductance at infinite dilution of aluminium sulphate के लिए कौन सा एक्सप्रेशन करेक्ट होगा। तो सिंपली ध्यान देना, जब भी आपसे पूछा जाएगा लिमिटिंग इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, तो सिंपली जो होगा जिसका ही पूछा जाएगा उसके आयन का बस सम कर देना, ठीक है। बहुत सिंपल सा काम करना आपको, उनके आयंस का लिमिटिंग वैल्यू का बस सम कर देना और कुछ मत करना, मतलब उनके कोएफिशिएंट से कोई मतलब ही नहीं होना चाहिए आपको। यानी सिंपली इसका जो वैल्यू होगा वो लिमिटिंग वैल्यू होगा एल प्लस थ्री का plus limiting value of sulphate ion का। कोएफिशिएंट से मतलब नहीं है। जब भी आप इक्विवेलेंट कंडक्टेंस निकालते हो इनफाइनाइट डाइल्यूशन में तो सिंपली आपको बस आयन जो भी बना हुआ उसको सम कर देना है और कुछ मत करना। तो आपका जो आंसर होगा हमारे बी ऑप्शन से मैच करेगा। तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपको इक्विवेलेंट कंडक्टेंस दिया हुआ है एम बाई थर्टी टू, यानी one by thirty two molar a weak monobasic acid का दिया हुआ है वैल्यू 8, और आपसे बोला गया है कि इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे जो वैल्यू है, है 400। अब आपको के पता करना, के मतलब डिसोसिएशन कांस्टेंट पता करना एसिड का। तो पहले आप अल्फा निकालो ना, तो जब अल्फा निकालोगे, अल्फा होगा, अल्फा किस पॉइंट पे निकालना है, तो जब कॉन्सेंट्रेशन था वन बाई थर्टी टू, तो उसका अल्फा क्या होगा, तो उस पॉइंट का जो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस होगा divided by limiting equivalent conductance जो होगा, यानी इनफाइनाइट डाइल्यूशन में जो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस होगा उसका रेशियो ले लोगे तो ये हो जाएगा एट बाई क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है। अब ये वैल्यू कितना निकल गया, वन बाई फिफ्टी, तो अल्फा हो गया वन बाई फिफ्टी। अब जो आपका वीक एसिड है, वीक एसिड कैसा आयोनाइज करेगा, तो एच ए टूटेगा एच प्लस में एंड ए माइनस में, तो यहाँ पे सी होगा तो क्या होगा, C minus C alpha, C alpha, C alpha, तो आपका जो के होगा, के इक्वल टू क्या हो जाएगा, एच प्लस का कॉन्सेंट्रेशन इंटू ए माइनस का कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई क्या होगा, एच ए का कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, इसको वैल्यू को पुट करो तो क्या होगा, C alpha into C alpha divided by C minus C alpha, तो अल्टीमेटली हो जाएगा C alpha square one minus alpha. चूँकि अल्फा बहुत छोटा है तो इसको आप लिख सकते हो equal to C alpha square. One minus alpha को हम क्या माना, ऑलमोस्ट इक्वल टू वन मान लिए। चूँकि अल्फा छोटा है तो अप्रोक्सीमेशन में कोई दिक्कत नहीं होगा, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा सी अल्फा स्क्वायर। अब ध्यान देंगे तो अब हमको K equal to C alpha square में के का वैल्यू जो है कैसे निकलेगा, तो आप यहाँ डालोगे वन बाई थर्टी टू हो गया सी, अल्फा का वैल्यू कितना होगा वन बाई फिफ्टी का स्क्वायर, तो अल्टीमेटली आ जाएगा one by thirty two into one by fifty into one by fifty, ठीक है। अब इसको आपको सॉल्व करना है, इसको आप सॉल्व करोगे तो ध्यान देंगे आप लोग, तो नीचे जो है थोड़ा सा अप्रोक्सीमेशन करने की कोशिश करते हैं हम लोग ताकि क्वेश्चन जल्दी बन जाए। तो यहाँ पे दो जीरो है तो इसको टेन पर माइनस टू कर लेते हैं ऊपर में, और डिवाइडेड बाई क्या रहेगा, तो थर्टी टू को आप थर्टी मान लो थोड़ी देर के लिए आप, या थर्टी टू भी चलेगा, तो thirty into five into five, तो थर्टी टू इंटू फाइव कितना होता है, तो इस कैलकुलेशन को हम ऊपर दिखा देते हैं आपके लिए, तो थर्टी टू इंटू फाइव हो जाएगा कितना बच्चों लोग, हो जाएगा वन सिक्सटी, यानी ऊपर टेन माइनस टू है, नीचे हो जाएगा वन सिक्सटी इंटू फाइव। अब इसको आपको सॉल्व करना है तो ये अराउंड कितना होगा, तो टेन पावर माइनस टू और नीचे हो जाएगा, ये हो जाएगा एट हंड्रेड, बात समझे। अब इसको यहाँ लिखो तो हो जाएगा ten power minus four by eight हो जाएगा। अब इसको फर्दर कैलकुलेशन करना आपको ten power minus four, four by eight को, तो ten power minus four by eight का जो सॉल्यूशन आएगा ये आ जाएगा point one two five into ten power minus four, यानी हो जाएगा one point two five into ten power minus five. तो आपका जो आंसर होगा, आपका आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा। तो ध्यान दें बच्चे लोग, बस हम लोग क्वेश्चन डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आपको अप्रोच ही बता रहे हैं, और ड्यूरिंग एग्जाम आपका कैलकुलेशन का अप्रोच यानी कैसे आपको कैलकुलेशन करना वो भी सिखा दे रहे हैं आपको, क्योंकि कैलकुलेशन जो है वो जब तक आप नहीं करोगे आप एग्जाम का टाइम नहीं कर पाओगे। तो बस कॉन्सेप्ट समझने से ऐसा नहीं हुआ कि एग्जाम का टाइम बना लोगे, क्योंकि एग्जाम के टाइम में मतलब प्रेशर का सिचुएशन होता है, उस सिचुएशन में आपको कैलकुलेशन करने भी आना चाहिए। तो आप जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करो तो पूरा कैलकुलेशन को पूरा करना है, क्योंकि अभी नहीं करोगे तो एग्जाम टाइम में भी मुश्किल होगा।
तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि कोलराउश लॉ का जो लॉ है क्या स्टेट करता है, तो ध्यान देंगे कोलराउश लॉ बोलता है कि एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे जो ईच आयन होगा उसका एक डिफरेंट कंट्रीब्यूशन होगा towards molar conductance of an electrolyte whatever be the nature of the other ion of the electrolyte H. यानी इसका मतलब आपका जो ऑप्शन ए होगा ये हो जाएगा करेक्ट। अगर आप बात करते हैं सी, ऑप्शन सी इनकरेक्ट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर डाइल्यूशन क्या फाइनाइट इसलिए इनकरेक्ट हो जाएगा। बाकी जो बी और डी में यहाँ पे जो दिया हुआ है, यहाँ पे वर्ड यूज किया है इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, इसके कारण ये दोनों रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन ए क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपके सामने barium plus two and C L minus का इक्विवेलेंट कंडक्टेंस दिया हुआ है एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे, और बोला गया है आपको निकालना है equivalent conductance of B S L two at infinite dilution. तो बहुत सिंपल है, जब भी हम इक्विवेलेंट कंडक्टेंस का बात करते हैं तो सिंपली हमको आयंस के वैल्यू को ऐड कर देना और कुछ नहीं करना है। यानी आपको अगर निकालना है limiting value of B S L two का इक्विवेलेंट कंडक्टेंस निकालना है तो सिंपली आप क्या करना, उसके आयन को सम कर देना, यानी कोएफिशिएंट से कोई मतलब नहीं है। तो आयंस का वैल्यू क्या दिया उसमें, तो आपका बैरियम का वैल्यू दिया हुआ है 127 और आपका ये दिया हुआ है 76, ठीक है। तो वैल्यू कितना आ जाएगा, इन दोनों को आप ऐड कर लो, तो ऐड करने से जो वैल्यू आ जाएगा ये 203 आ जाएगा। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा इसका, इसका होगा ऑप्शन सी। तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में आपके सामने स्पेसिफिक कंडक्टेंस दिया हुआ है, आपको के दे दिया गया है पॉइंट वन नॉर्मल के से सॉल्यूशन का, जिसका वैल्यू पॉइंट जीरो वन टू। आपको साथ में क्या दे दिया गया है, आपको रेसिस्टेंस का वैल्यू दे दिया गया है 55 ओम। आपसे पूछा गया है जी, यानी सेल कांस्टेंट पूछा गया है, तो अब ध्यान देना जी इक्वल टू क्या होता है के इंटू आर, तो बस के इंटू का आर करना आपको, तो point zero one two into का कर दोगे आप 55 कर दोगे, ठीक है। Point one two into fifty five कर देना है। अब इसको आप सॉल्व करो तो आंसर कितना आएगा, तो ध्यान देना आप डेसिमल को जब यहाँ खींचोगे तो ये पॉइंट यहाँ आ जाएगा, इसको आप लिख सकते हो one point two into point five five भी लिख सकते हो। यानी आपका जो वैल्यू होगा वो कहीं ना कहीं आपका जो है पॉइंट वन टू का ऑलमोस्ट आधा होगा, क्योंकि पॉइंट फाइव मतलब ऑलमोस्ट हाफ के बराबर होता है। तो हमारा जो आंसर होगा इसका आंसर निकालने पे आ जाएगा पॉइंट सिक्स सिक्स, यानी हमारा आंसर बी होगा। ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
बच्चों इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जब आप हीट करते हो किसी भी मेटल को किसी एक एंड पे तो दूसरा एंड हॉट क्यों हो जाता है? तो इसका रीजन होता है कि due to movement of electron. Electron क्या होता है? एनर्जी को कैरी करता है और वाइब्रेशन के थ्रू मूव करता है और एनर्जी को ट्रांसफ़र करेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो ए था इस क्वेश्चन का करेक्ट एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि जब आप इलेक्ट्रोलाइसिस करते हो डाइल्यूट एच टू फोर का यूजिंग पी टी electrode, तो आपको एनोड पे क्या मिलेगा? तो ध्यान देना, जो एनोड होता है वहाँ पे क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है और एनोड का साइन पॉजिटिव होता है। तो पॉजिटिव होता है तो उसके पास कौन सा आयन अट्रैक्ट होगा जो कि नेगेटिव होगा? तो सिस्टम में आपका नेगेटिव आयन होगा sulphate and O H minus, तो ये दोनों एनोड पर अट्रैक्ट होगा। अब एनोड पे होगा क्या? इनका ऑक्सीडेशन होगा। तो सल्फेट और ओ एच माइनस में आयन में चूँकि सिस्टम डाइल्यूट है तो डाइल्यूट सिस्टम में क्या होता है कि सल्फेट का ऑक्सीडेशन डिफिकल्ट होता है, उसके इसमें ओ एच माइनस से ओ टू फॉर्म करेगा। ठीक है, तो डाइल्यूट सिस्टम में सल्फेट का ऑक्सीडेशन नहीं होगा, आपका ओ एच का होगा। तो इसका जो आंसर होगा एनोड पे कौन सा गैस निकलेगा? तो ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। अगर क्वेश्चन में अगर कॉम थोड़ा सा ट्विस्ट करे और बोल दे कि सॉल्यूशन एच टू फोर का कॉन्सेंट्रेटेड है, तब क्या होगा? तो ध्यान देंगे, अगर आपका मेंशन होता है कि सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड है यानी एच टू फोर कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूशन है, तो उस केस में होता है कि जब अनायन का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होता है, ध्यान देना, अगर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अनायन इंक्रीज करेगा तो उसका ऑक्सीडेशन इजी होता है, तो ऑक्सीडेशन बिकम इजी, ये ध्यान देना। जब भी आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाते हैं तो उसका ऑक्सीडेशन करना आसान हो जाता है। अब बोलोगे सर ओ एच पे क्यों नहीं हो रहा है? तो ओ एच तो सॉल्वेंट से आ रहा है ना, ओ एच किसका पार्ट है? वाटर का पार्ट है, तो उसका अमाउंट तो फिक्स ही रहेगा, तो उसे कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा घटा सकते नहीं है। तो बढ़ा घटा किससे सकते हैं हम लोग? जो हम बाहर से ऐड कर रहे हैं, यानी जो सॉल्यूट हम ऐड किए हैं। तो अगर कॉन्सेंट्रेट होता तो उस केस में एनोड के पास फिर से क्या होता है, एनोड का साइन पॉजिटिव है, यहाँ प्रोसेस क्या करेंगे हम, ऑक्सीडेशन करेंगे। ठीक है, अब ऑक्सीडेशन प्रोसेस में यहाँ पे दो आयन होगा, एक होगा सल्फेट, एक होगा ओ एच। लेकिन चूंकि सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड है तो उस केस में क्या होता है, उस केस में सल्फेट का ऑक्सीडेशन होता है। अब सल्फेट में किसका ऑक्सीडेशन होता है, ध्यान देना, सल्फेट में जो सल्फर है, सल्फर ऑलरेडी प्लस सिक्स स्टेट में है, तो सल्फर का ऑक्सीडेशन नहीं होगा। इस केस में होता क्या है कि जो सल्फेट का जो ओ सेंटर है वहाँ से इलेक्ट्रॉन लूज करता है और ये खुद को यहाँ भेजेगा, यानी रेडिकल में भेजेगा।
ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा। अब यहाँ पे ये फॉर्म कर गया इस तरीके का रेडिकल। अब ऐसा दो रेडिकल मिलके क्या करे, डायमराइज करेगा। तो ऐसा दो रेडिकल मिलके डायमराइज करता है और सिस्टम आपस में क्लब करता है। ठीक, जब क्लब कर लेगा तो यहाँ डॉट यहाँ डॉट इसको जोड़ देना है, दो नेगेटिव को आपको जोड़, ये नेगेटिव नहीं था, नेगेटिव ऑलरेडी यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो ये दोनों जो है डॉट को आप कनेक्ट कर दो, तो यहाँ पे यहाँ इसको कनेक्ट कर दो तो ये बॉन्ड बन गया। ठीक, तो ये, ये जो बनता है इसको आप लिख सकते हो S four S two O eight minus two. तो यानी सल्फेट का ऑक्सीडेशन होता है तो सल्फर का ऑक्सीडेशन नहीं होता, होता है ओ एटम का। तो अल्टीमेटली सिस्टम में अगर सल्फर का, सल्फेट का ऑक्सीडेशन होगा तो बनेगा S two O eight minus two. तो अगर सल्फेट का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हाई होगा उस केस में ओ एच का ऑक्सीडेशन ना होके सल्फेट का करेंगे। तो क्वेश्चन में अगर डाइल्यूट लिखा रहेगा तो ओ एच से ओ टू निकलेगा और कॉन्सेंट्रेटेड लिखा रहेगा तो सल्फेट से S two O eight minus two बनाएंगे। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो चलो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि 20 ग्राम कैल्शियम आपको चाहिए फ्रॉम मोल्टन कैल्शियम क्लोराइड से, तो आपको कितना फैराडे चार्ज को पास करना पड़ेगा। तो ध्यान देंगे, तो आप ध्यान देना आपका जो मोल्टन कैल्शियम क्लोराइड है उसमें कैल्शियम का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, प्लस टू। तो इस प्लस टू से आपको कैल्शियम चाहिए, तो आपको पता है कि प्लस टू से कैल्शियम का स्टेट जीरो जाने में आपको दो इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा। तो आपको बस रिलेशन क्या आ चुका है कि दो इलेक्ट्रॉन से एक कैल्शियम मिलता है आपको। सिंपल सा मोल कॉन्सेप्ट हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। तो दो इलेक्ट्रॉन से अगर एक कैल्शियम मिलता है तो अगर हम दो मोल इलेक्ट्रॉन लेंगे तो आपको कैल्शियम मिलेगा, एक मोल कैल्शियम मिलेगा। अब दो मोल इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उसको बोलते हैं दो फैराडे। तो दो फैराडे चार्ज करने पास करने पर आपको एक मोल कैल्शियम मिलने वाला है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका कैल्शियम का वेट ट्वेंटी ग्राम दिया हुआ है, तो ट्वेंटी ग्राम वेट को मोल में चेंज करो ना, तो मोल में चेंज कितना होगा, तो twenty by forty, forty calcium का मोलर मास होता है, तो मोल हो गया हाफ। तो ध्यान देंगे आपको ये पता चल चुका है कि एक मोल कैल्शियम के लिए दो फैराडे चार्ज चाहिए, तो हाफ मोल के लिए कितना चाहिए होगा, तो फैराडे होगा वन फैराडे। तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर होगा ए वन फैराडे। तो ये जो क्वेश्चन लोग सॉल्व किए हैं ये फंडामेंटल अप्रोच को लेकर सॉल्व किए हैं। अब ध्यान देंगे इसको आप फैराडे लॉ का यूज करके सॉल्व करो तो उसको भी हम सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका जो सेकंड अप्रोच देखते हैं, तो ये हम लोग जो पहला अप्रोच तो था फंडामेंटल अप्रोच से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब मूव करते हैं हम लोग अगले अप्रोच पे। तो ध्यान देना आपका जो फैराडे लॉ बोलता है कि डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, क्यू के प्रोपोर्शनल होता है वेट, तो वेट क्यू के प्रोपोर्शनल होगा और डब्ल्यू इक्वल टू क्या होता है, जेड क्यू ए था आपका फैराडे लॉ। तो यहाँ डब्ल्यू है वेट, तो वेट ट्वेंटी ग्राम डिपॉजिट करेगा। जेड होता है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंस, ये होता है आपका ई बाई एफ, ई होता है इक्विवेलेंट वेट बाई फैराडे, आपका क्यू हो गया। अब ई जो होगा, ई होता है molar mass by N factor, तो यहाँ पे यहाँ पे डिपॉजिट कौन कर रहा है, कैल्शियम प्लस टू कैल्शियम में जा रहा है, तो यहाँ पर एन फैक्टर क्या होगा, एन फैक्टर हो जाएगा टू, तो ई हो जाएगा मोल, आपका जो ई है ये हो जाएगा molar mass by N factor. Calcium का मोलर मास कितना होता है फोर्टी, तो फोर्टी बाई टू कर लेंगे आप, यानी ई का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी, तो यानी ई हो गया ट्वेंटी और नीचे हो नीचे कितना एफ है, एफ मतलब फैराडे, और यहाँ पे क्या था इंटू क्यू, तो twenty by F into Q, और वेट कितना था, वेट दिया हो ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी आपका वेट दिया हो तो ट्वेंटी को इक्वेट कर रहे हो आप ट्वेंटी एफ इंटू क्यू से, तो ट्वेंटी ट्वेंटी कैंसिल करेगा तो चार्ज क्यू का वैल्यू कितना आ जाएगा वन फैराडे। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। तो अपना आंसर क्या होगा, वन फैराडे होगा। बात समझ में आया? तो बच्चों लोग इस तरीके से हम लोग दोनों मेथड का यूज़ करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना सीख चुके हैं। आपको जो मेथड अच्छा लगे उसको आप अडॉप्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मेरा हमेशा रिकमेंडेशन मेरे से पूछोगे तो पहला मेथड बेटर है, क्योंकि इसमें कोई याद करने का चीज़ ही नहीं है, ना एन फैक्टर ना इक्विवेलेंट वेट, कोई झमेला नहीं है। सिंपल आपको इक्वेशन लिखना है, आपको दिख जाएगा। सेकेंड मेथड शॉर्टर जल्दी बनेगा, बट आपको इक्विवेलेंट वेट का कॉन्सेप्ट थॉरो होना पड़ेगा, नहीं तो आप कंफ्यूज करोगे। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन बोला गया है कि जब आप इलेक्ट्रोलाइसिस करते हो मोल्टन एन सी एल का, तो point one mole chlorine gas evolve जो करेगा बाईपासिंग करंट ऑफ थ्री एम्पेयर, तो बोला गया टाइम क्या रिक्वायर करेगा। तो ध्यान देना सी एल माइनस से सी एल टू फॉर्मेशन होता है, तो इक्वेशन बैलेंस कर लिए हम लोग, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस करने से हो सकता है। अब यहाँ पे ध्यान देना दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा तो आपका एक सी एल टू बनेगा, तो अगर दो मोल इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा तो आपका सी एल टू क्या होगा, एक मोल निकलेगा। इसको उल्टा सोचो, एक मोल सी टू बनने के लिए दो मोल इलेक्ट्रॉन चाहिए और दो मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होता है, दो फैराडे। इसका मतलब है अगर सी एल टू होगा पॉइंट वन मोल तो उसमें आपका जो फैराडे यूज होगा वो हो जाएगा पॉइंट टू फैराडे। तो इतना चार्ज आप यूज करने वाले हो। अभी जो चार्ज है पॉइंट टू फैराडे, तो point two into nine six five double zero coulomb ये चार्ज हो गया। बात समझे? तो आपको पता है क्यू इक्वल टू क्या होता है, आई इंटू टाइम होता है, करंट इंटू टाइम। तो इसको इक्वल कर दो आई इंटू टी से, ठीक, तो आई का वैल्यू कितना था, थ्री एम्पेयर, तो टाइम क्या हो जाएगा, point two into nine six five double zero into यहाँ पे कितना, ठीक है, बाई बाई थ्री एम्पेयर से डिवाइड कर दिए हम लोग। अब इसको हमको सॉल्व करना है तो सॉल्व करते हैं। अब ध्यान देना, इससे जो आंसर निकलेगा निकलेगा सेकंड्स में। आपको आंसर किसमें दिया हुआ है, आपको दिया हुआ आंसर मिनट्स में, तो हमको मिनट्स में सॉल्व करना है, यानी क्या होगा, टाइम इन मिनट्स क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा point two into nine six five double zero divided by three divided by sixty further. तो इसको आप कैंसिल करो, यहाँ से कटेगा, और एक डेसिमल यहाँ से खींच लो, तो ये हो जाएगा two into nine six five by यहाँ पे हो जाएगा एटीन, यहाँ दो से कैंसिल कर लो इसको, तो क्या हो जाएगा nine six five by nine. अब इसको आप डिवाइड करो तो क्या होगा, एक से कटेगा, ठीक है। अब सिक्सटी फाइव को लोगे तो ऑलमोस्ट जो होगा one zero one zero seven, ठीक है, one zero seven point three three के आसपास जो है आपका वैल्यू रहेगा, मतलब नियर अबाउट थ्री रहेगा, one zero seven point three के आसपास आपका वैल्यू आने वाला है मिनट्स में। तो आप देखोगे कि आपका जो कौन सा ऑप्शन इससे नियर बाई रहेगा, नियरेस्ट रहेगा, तो आपका जो ऑप्शन जो बी है, बी हमारे आंसर से नियरेस्ट है, तो हम बी को टिक कर सकते हैं। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन में बोला गया है आपको पता करना है number of electrons deliver at cathode during electrolysis by a current of one ampere in sixty second. तो ध्यान देना, अगर करंट वन एम्पेयर का होगा एंड सिक्सटी सेकेंड का होगा तो आपका जो चार्ज होगा ये होगा सिक्सटी कूलम। बात समझ में आया? तो चार्ज निकाल लिए। अब ध्यान देंगे आपको निकालना है कितना मोल्ट्रॉन होगा, तो ध्यान देंगे वन मोल इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उसको बोलते हैं हम लोग वन फैराडे, और कूलम में बोलते हैं कितना, तो कूलम में बोलते हैं nine six five double zero coulomb. तो ये होता है इलेक्ट्रॉन का मोलर चार्ज, इलेक्ट्रॉन का मोलर चार्ज। तो ध्यान देना इस चार्ज को हमको अगर चेंज करना होगा किसमें, मोल में, तो यानी इस सिक्सटी कूलम के इक्विवेलेंट कितना चार्ज, कितना मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, तो सिक्सटी कूलम में मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा, तो सिंपली क्या करोगे आप, इस सिक्सटी को डिवाइड कर दोगे nine six five double zero से, ठीक है, तो इतना मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गया। इसका नंबर पता करना आपको, तो नंबर पता करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, तो नंबर पता करने के लिए क्या करेंगे, इस मोल को मल्टीप्लाई कर देंगे आप नंबर से, तो sixty by nine six five double zero into N A. अब एन ए का वैल्यू को पुट कर लेना, तो एन ए का वैल्यू पुट करेगा तो कैलकुलेशन कर लेते हैं एक बार हम लोग। तो sixty divided by nine six five double zero into six point zero two two into ten to power twenty थ्री, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे एक कैंसिल यहाँ पे डेसिमल ए कर चुका है, ठीक। अब यहाँ से आप क्या कर सकते हो, तो यहाँ से इसको आप ऐसे लिख सकते हो, ऊपर लिख दो छत्तीस लिख दो, नीचे लिख दो नाइन पॉइंट सिक्स फाइव के आसपास लिख दो, और जो है नीचे लिखोगे टेन का पावर, अगर nine point six five zero लिख रहे हो तो टेन का पावर कितना होगा, थ्री हो जाएगा, और ऊपर हो जाएगा टेन टू ट्वेंटी थ्री होगा। यहाँ पे कैंसिल करके क्या हो जाएगा, तो thirty six by nine point six five into ten power twenty हो जाएगा। अब ध्यान देना थर्टी सिक्स और nine nine point six five को ऑलमोस्ट नीचे वाला नाइन पॉइंट सिक्स फाइव इसको ऑलमोस्ट आप नाइन मान सकते हो, तो ऑलमोस्ट ये चार बार में कटेगा। तो आपका जो आंसर नियर अबाउट होगा four into ten power twenty के आसपास। तो आपका जो वैल्यू फोर है उससे थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि जो डायमीटर था वो नाइन से हल्का सा बड़ा था, तो फोर से हल्का सा कम वैल्यू कौन सा दिख रहा है आपको, सी, यानी ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। तो बच्चों लोग हम लोग कैलकुलेशन कैसे करना है वो भी साथ साथ सीखते जा रहे हैं, क्योंकि आप लोग मेडिकल वाले बच्चों को कैलकुलेशन में दिक्कत होता है। तो हम लोग ट्राई करें कि हर कैलकुलेशन को एक्सप्लेन कर रहे हैं, कितना ईजी वे से आप लोग अप्रोक्सीमेशन करके अपने आंसर को टिक कर सकते हो, भी आप लोग साथ में सीखते जा रहे हो। तो ये क्वेश्चन बहुत फंडामेंटल लेवल पे था, ईजी क्वेश्चन था और सिंपली आप इसको सॉल्व कर सकते हो। इसमें बस कॉम्प्लिकेशन था कैलकुलेशन का, तो भी हम लोग आपके लिए आसान कर दिए हैं। तो इस तरह के ईजी ट्रिक्स के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग आपसे पूछा गया है कि M N O four minus two का अगर आप पॉइंट वन मोल क्वांटिटी को ऑक्सीडाइज करते हो M N O four minus में, तो कितना क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी को आप यूज करोगे, आपको कूलम में चार्ज को बताना है। तो ध्यान देंगे M N O four minus two में एम एन का ऑक्सीडेशन प्लस सिक्स होता है और यहाँ पे प्लस सेवन है, तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है इस प्रोसेस में। तो पॉइंट वन मोल में अगर आप देखोगे तो एक में एक का लॉस होगा तो point one mole of this में आपका इलेक्ट्रॉन का लॉस भी क्या होगा, पॉइंट वन मोल इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा। आपको पता है कि एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होता है, तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है वन फैराडे। तो पॉइंट वन मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज को क्या बोल सकते हैं, पॉइंट वन फैराडे बोल सकते हो। अब इसको आप चेंज करो कूलम में, तो point one into nine six five double zero coulomb, यानी हो जाएगा nine six five zero coulomb, ये हो जाएगा इसका आंसर। हमारा आंसर ऑप्शन सी से मैच कर रहा है। तो ये था इस, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो बच्चों लोग ये था इस क्वेश्चन का सबसे सिंपलेस्ट वे से कैसे सॉल्व करना है, डिस्कशन हम लोग कर लिए। तो हम लोग इस तरह के क्वेश्चन को फर्दर और भी आपके लिए इजी करेंगे। तो इस तरह के डिस्कशन के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि 5600 M L of O two को डिस्प्लेस करने के लिए एस टी पी पे जितना आप इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हो उतने ही चार्ज में आपका सिल्वर का वेट कितना डिस्प्लेस होगा पता करना है। तो ध्यान देंगे आपका जो ओ टू फॉर्म करता है वो बनता है ऑक्साइड से,
तो ऑक्साइड से O2 बनने में इसको बैलेंस कर लेते हैं तो यहाँ टू लिख देते हैं। तो आपका ऑक्साइड पे ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होता है, ओ का माइनस टू, माइनस टू से कहाँ जा रहा है ऑक्सीडेशन स्टेट, जीरो में। तो एक ओ एटम में दो का इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है, दो में कितने का होगा, चार इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा। अब इस बैलेंस इक्वेशन को आप देखोगे तो एक ओ टू के लिए चार इलेक्ट्रॉन है, तो अगर हम एक मोल ओ टू लेंगे तो ये होगा चार मोल इलेक्ट्रॉन, और चार मोल इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उसको बोलते हैं हम लोग फोर फैराडे, फोर फैराडे, यानी एक मोल ओ टू के लिए चार फैराडे चार का रिक्वा-, चार फैराडे चार्ज का रिक्वायरमेंट होगा। अब क्वेश्चन में आपके सामने वॉल्यूम दिया हुआ था ओ टू का fifty six hundred M L, उसको मोल में चेंज कर लेना। मोल में चेंज करेगा तो डिवाइड किससे करना पड़ेगा, two two four double zero M L से, तो मोल निकल के आ जाएगा वन बाई फोर। तो one by four mole O two के लिए आपका जो इलेक्ट्रॉन का मोल होगा वही हो जाएगा वन मोल इलेक्ट्रॉन होगा, यानी आपका चार्ज हो जाएगा वन फैराडे। तो हम लोग चार्ज का वैल्यू मिल गया। अब यही चार्ज हमको पास करना किसमें, सिल्वर के सॉल्यूशन में, जहाँ सिल्वर आयन मौजूद है। तो सिल्वर आयन से Ag डिपॉजिट करता है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन का हम लोग गेन करते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन से एक Ag बनेगा। तो एक मोल इलेक्ट्रॉन यानी एक मोल इलेक्ट्रॉन से आपका एक मोल Ag बनने वाला है, और एक मोल Ag जो इलेक्ट्रॉन है उसका चार्ज को बोलते हैं हम लोग वन फैराडे, यानी वन फैराडे के चार्ज से आपका एक मोल Ag फॉर्म करेगा। तो हमारा चार्ज कितना था वन फैराडे, तो वन फैराडे से एक मोल Ag बनेगा। एक मोल Ag का वेट कैसे निकलेगा, तो Ag का मोलर मास होता है वन जीरो एट, तो वेट ऑफ Ag क्या हो जाएगा one into one zero eight, यानी वन जीरो एट ग्राम। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन और एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन बोला गया है कि how many grams of cobalt metal will deposited when a solution of cobalt two chloride is electrolyzed with a current of ten ampere for one zero nine minutes. तो ध्यान देंगे आप सिंपली क्या करोगे, इसमें फैराडे लॉ अप्लाई कर ले, तो W इक्वल टू क्या होगा जेड क्यू। अब Q इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो Z into I into time. अब Z यहाँ पे क्या है, तो Z होता है आपका E बाई F। अब E क्या है, तो F हो गया फैराडे कांस्टेंट। E क्या होता है, E होता है जो भी सब्सटेंस डिपॉजिट कर रहा है, यानी कोबाल्ट यहाँ डिपॉजिट करने वाला है, तो कोबाल्ट का जो मोलर मास होगा उसको डिवाइड करोगे उसके एन फैक्टर से, तो मोलर मास कोबाल्ट का कितना दिया हुआ है फिफ्टी नाइन, और एन फैक्टर कितना है यहाँ पे टू है, तो ये हो गया आपका ई का वैल्यू। तो W इक्वल टू क्या हो गया फिफ्टी जेड क्यू यानी fifty nine by two by F, F मतलब nine six five double zero, ये हो जाएगा आपका ई बाई एफ का रेशियो यानी जेड हो गया आपके पास। करंट कितना आपके पास है, दस एम्पेयर, और टाइम कितना है तो आपको वन जीरो नाइन मिनट्स में है, उसको आप चेंज करो सेकंड में, तो one zero nine into sixty कर लो ना, ठीक है। अब ध्यान देंगे आपका जो option A B C D है थोड़ा दूर दूर है, एक ऑप्शन चार है, एक ऑप्शन क्या है ट्वेंटी है, एक फोर्टी है, एक पॉइंट सिक्स है, तो हम लोग थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, कैलकुलेशन को आसान करने के लिए जो फिफ्टी नाइन है उसको सिक्सटी मान सकते हैं, तो ये हो जाएगा सिक्सटी बाई टू यानी हो जाएगा थर्टी। हम लोग क्या इसको सिक्सटी मान लिया, सिक्सटी, तो थर्टी हो गया, thirty by nine six five double zero है, इंटू क्या ऊपर में है, यहाँ पे टेन है, और यहाँ पे जो वन जीरो नाइन है उसको आप हंड्रेड टेन मान सकते हो, और इंटू सिक्सटी कर लो, ठीक है। हल्का फुल्का चेंज से हमारा आंसर में हल्का फुल्का चेंज होगा, तो चूँकि ऑप्शन बहुत दूर दूर है तो हम उसमें मेरे आंसर में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो ध्यान देंगे A zero cancel, A zero cancel, A zero cancel इसके साथ हो जाएगा, ठीक। तो ऊपर में जो होगा thirty into ten into eleven into six बचा हुआ है, नीचे क्या होगा नाइन सिक्स फाइव। अब थोड़ा सा इसको और अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं हम लोग क्या, तो ध्यान देंगे अगर इसको हम लोग ऐसा मानते हैं, आ, नीचे वाला वैल्यू को नाइन सिक्सटी फाइव है उसको नाइन सिक्स सिक्सटी मान लें, नाइन सिक्सटी, तो नीचे अगर नाइन सिक्सटी मानता है तो ऊपर हो जाएगा थर्टी, नीचे हो जाएगा nine sixty into ten into eleven into six. अब इसको आप टेन से इसको यहाँ से कैंसिल कर सकते हो, तो थ्री से आपका थर्टी टू बार में कैंसिल होगा, तो ऊपर हो गया ten into eleven into six और नीचे हो जाएगा थर्टी टू, ठीक। अब ध्यान देना इसमें से फर्दर क्या होगा, दो से कैंसिल करो तो यहाँ पे दस इंटू ग्यारह इंटू तीन होगा और नीचे सोलह आ जाएगा, नीचे क्या होगा आपका सोलह आ जाएगा। अब इसको फर्दर सॉल्व कर रहे हैं तो ऊपर का जो वैल्यू होगा ये हो जाएगा थ्री थर्टी, तो three thirty by sixteen, and ultimately value क्या आ रहा है थ्री थर्टी बाई सिक्सटीन, इसको तो हम सॉल्व कर सकते हैं, तो ये होगा ट्वेंटी टू, ठीक है, तो टू पे वन आएगा तो ट्वेंटी, ट्वेंटी पॉइंट समथिंग आ रहा है ये, मतलब ट्वेंटी पॉइंट यानी ट्वेंटी का लमसम में आपका आंसर आने वाला है, ठीक है। तो ट्वेंटी पॉइंट आपका सिक्स के आसपास आएगा। तो आपको ध्यान देना क्योंकि आप अप्रोक्सीमेशन किए हो तो आपका जो आंसर येट होगा वो आंसर बी होगा, तो आपका येट आंसर क्या होगा बी एंड ट्वेंटी के ट्वेंटी होगा। क्योंकि हमारा आंसर जो है ट्वेंटी के आसपास था तो हम ट्वेंटी को सेफली क्या कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन, और आप कैलकुलेशन को कैसे सिंप्लीफाई करोगे इस पर भी हम डिस्कशन कर लिए हैं। तो इस तरह के सिंप्लीफाइड कैलकुलेशन को कैसे करना है समझने के लिए हमारे साथ बने रहें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि आप अल्युमिना का इलेक्ट्रोलाइसिस कर रहे हैं using current four into ten power four ampere और जो करंट पास किया गया छः घंटे के लिए पास किया गया है, तो बोला है कि मास ऑफ अल्युमिनियम जो डिपॉजिट करेगा उसका वैल्यू बताना है, ठीक है। तो इसको दो तरीके से सॉल्व करते हैं, एक होता है फंडामेंटल तरीका, तो ध्यान देंगे एल प्लस थ्री यानी अल्युमिना जो है उसमें एल्युमिनियम का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, एल प्लस थ्री होगा। इसमें तीन इलेक्ट्रॉन डालने से आपका बन जाएगा एक एल्युमिनियम। तो अगर आप तीन मोल इलेक्ट्रॉन डालोगे तो यहाँ पे बनेगा एक मोल, बात समझ में आया। और तीन मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होता है, थ्री फैराडे। तो थ्री फैराडे चार्ज पास करने पे आपका एक मोल एल्युमिनियम फॉर्म कर रहा है, बात समझ में आया। तो आप चार्ज का पहले वैल्यू निकाल लो, तो चार्ज का जो वैल्यू है, तो करंट का वैल्यू है four into ten power four into time, तो टाइम था छः घंटे का, तो छः घंटे को चेंज करो सेकंड में, तो six into thirty six hundred ये हो गया सेकंड्स में, तो इतना कूलम हो गया आपके पास। इस कूलम को चेंज करो फैराडे में, तो डिवाइड करना पड़ेगा nine six five double zero से, तो इतना हो गया आपका, ये जो कूलम था चेंज हो जाएगा फैराडे में। तो ध्यान देना तीन फैराडे से आपके पास एक मोल एल्युमिनियम होता है, तो जितना फैराडे होगा उसका वन थर्ड मोल होगा एल्युमिनियम का, तो इतना फैराडे है तो मोल ऑफ जो एल्युमिनियम होगा वो होगा इसका वन थर्ड, यानी one third of four into ten power four into six into thirty six hundred divided by divided by nine six five double zero coulomb, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपका मोल हो गया एल्युमिनियम का। अब एल्युमिनियम का मोल को आपको चेंज करना वेट में, तो वेट में कैसे चेंज करेंगे, तो इसी को मल्टीप्लाई करो, आपको वेट निकालना है ना, तो मोल ऑफ एल्युमिनियम को मल्टीप्लाई कर किससे करोगे, ट्वेंटी सेवन से, यानी उसके मोल मास से। तो जो वेट ऑफ एल्युमिनियम आपको मिलने वाला है, तो वेट ऑफ एल्युमिनियम क्या मिलेगा बच्चे लोग, तो one by three into four into ten power four into six into thirty six hundred divided by nine six five double zero into twenty seven. अब इसको आपको सॉल्व करना है, तो इसको चलते हैं हम लोग सॉल्व करते हैं। ध्यान देना आपका जो थ्री है, थ्री से कैंसिल हो जाएगा टू बार में, बात समझे, तो ये दो बार में कैंसिल कर लिए। अब क्या करना, यहाँ पे जो है, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन है, यहाँ थर्टी सिक्स है, तो यहाँ पे आप जीरो को कैंसिल आउट करना चालू करो ना, तो आपको यहाँ पे आप जीरो को कैंसिल करो तो यहाँ पे आपका यहाँ पे दो जीरो है, तो आप दो जीरो यहाँ पे कैंसिल कर लो, ठीक। अब नीचे क्या है, नाइन सिक्स फाइव है, ऊपर क्या है, तो उसको भी एक बार देख लेते हैं। तो इस कैलकुलेशन को फर्दर हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो आपका जो कैलकुलेशन ऊपर बचा है वेट वाले में, ऊपर बचा फोर इंटू टेन पर फोर बचा हुआ है,
into two into thirty six, ठीक है, इंटू ट्वेंटी सेवन। अब नीचे जो बचा हुआ, नीचे क्या है, नाइन सिक्स फाइव है, नाइन सिक्स फाइव बचा हुआ है। बात समझ में आया? अब इसे जब सॉल्व करते हैं हम लोग तो ध्यान देंगे, अगर नाइन सिक्स फाइव को थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट करते हैं तो क्योंकि आपका आंसर जो है, आंसर में अप्रोक्सीमेशन करने से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि टेन का पावर जहाँ पे कॉमन है वहाँ पे वैल्यूज़ दूर दूर है, और या नहीं तो टेन का पावर कॉमन ही नहीं है। तो अगर हम थोड़ा सा अगर अप्रोक्सीमेशन करते हैं तो शायद हमारा क्वेश्चन जल्दी बन जाए। तो हम लोग इसमें अप्लाई क्या करते हैं, ये जो नाइन सिक्स फाइव है इसको आप थाउजेंड मान लो, थाउजेंड मानोगे तो इसको अगर थाउजेंड मानते हो नियरली, तो ऊपर का जो है ऊपर होगा four into ten power one, ये जो फोर था उसमें टेन पावर थ्री को कैंसिल कर लो, ठीक। तो यहाँ टू होगा, यहाँ पे थर्टी सिक्स होगा, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन होगा। अब इसको अगर हम लोग वैल्यू निकालते हैं तो ध्यान देंगे आपका फोर से आप टू को मल्टीप्लाई कर लो ना तो एट होगा, और एट इंटू टेन क्या होगा, एट्टी होगा। एट्टी के साथ थर्टी सिक्स है एंड ट्वेंटी सेवन है, ठीक। अब इसमें क्या कर, <clears throat> थर्टी सिक्स को आप क्या कर, थर्टी सिक्स को आप थोड़ा सा अगर उसको घटाओगे तो चल सकता है, तो थर्टी सिक्स को आप मान सकते हो, या एक काम करो थर्टी सिक्स को आप क्या कर सकते हो, इसको थोड़ा सा बढ़ा के फोर्टी कर लो और ट्वेंटी फाइव को थोड़ा घटा के ट्वेंटी फाइव कर लो, ट्वेंटी सेवन को। इतना करने से आपके आंसर में हल्का सा वेरिएशन होगा तो हमारे ऑप्शन को टिक करने में कोई इशू नहीं आएगा। तो ध्यान देंगे एट्टी फोर्टी ट्वेंटी फाइव, तो आपका जो वैल्यू होगा तो एट्टी इंटू फोर्टी करने से कितना होगा, इसको आप टेन का पावर निकालो अलग से ना, तो थर्टी टू इंटू यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और टेन का पावर टू है। अब thirty two into twenty five को मल्टीप्लाई करना आसान है, तो कितना होगा जीरो, पचास यहाँ से गया और पचहत्तर प्लस एट्टी आठ सौ, तो आठ सौ इंटू टेन पावर टू है, तो ये अल्टीमेटली आ जाएगा आपका एट इंटू टेन पावर फोर आ जाएगा। तो आपका जो आंसर होगा आ, इसके आसपास होगा, किसमें होगा, ग्राम में होगा। तो इसका जो वैल्यू होगा आपके ऑप्शन ए से मैच कर जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन होगा ये होगा ऑप्शन ए। तो इस पूरे प्रोसेस में मेन इशू होता है कैलकुलेशन। तो कैलकुलेशन को ड्यूरिंग एग्जाम आपको कैसे करना मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो ये कोई भी एक्सप्लेन नहीं करता है कैलकुलेशन कैसे करना है। तो हम लोग इस पार क्या कर रहे हैं, आपको स्टेप बाय स्टेप किस तरह से अप्रोक्सीमेट करोगे ताकि ड्यूरिंग एग्जाम आपका कैलकुलेशन में ज़्यादा मिस्टेक ना हो और आप ऑप्शन को ज़्यादा कॉन्फिडेंट तरीके से टिक कर सकते हो। इस पूरे अप्रोक्सीमेशन में कहीं भी हम ज़्यादा वेरिएशन नहीं लिए हैं, मिनिमम से मिनिमम तरीके से आप कैसे अप्रोक्सीमेट करोगे ताकि आपका आंसर ज़्यादा वेरी ना करे, ताकि आप जब टिक मारो तो आपका कॉन्फिडेंस हाई होना चाहिए कि ये सही आपका ऑप्शन था। तो इसका आंसर होगा बच्चों लोग ए। तो बच्चों मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के एनालिसिस पे। बच्चों लोग आपसे क्वेश्चन बोला गया है कि 45 ग्राम ऑफ एल्युमिनियम
अगर डिपॉजिट होता है कैथोड पे फ्रॉम एल प्लस थ्री, तो जितना आप चार्ज यूज कर रहे हो सेम चार्ज से अगर हम एच प्लस से एच टू गैस निकाले तो उस एच टू गैस का वॉल्यूम क्या होगा। तो ध्यान देंगे आपका एल प्लस थ्री से आप अल्मोनियम निकाल रहे हो तो तीन इलेक्ट्रॉन लेके आपका अल्मोनियम निकलता है। अल्मोनियम का अमाउंट कितना है, फोर पॉइंट फाइव ग्राम, इस, इसका मोल निकालो four point five by twenty seven. तो इसको आप सॉल्व करोगे तो ये नाइन से कटेगा तो ये ऊपर हो जाएगा फाइव, नीचे हो जाएगा थर्टी, नाइन से काटने पे तो अल्टीमेटली आ जाएगा वन बाई सिक्स। तो one by six mole of aluminium के लिए आपका कितना इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो एक अल्मोनियम के लिए तीन, तो one by six mole of aluminium के लिए आपका मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा हाफ मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। ठीक, अब इतना ही मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन आप पास करोगे हाइड्रोजन से, तो ध्यान देंगे दो हाइड्रोजन से आपका एच टू गैस बनता है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन का यूज होता है, तो दो इलेक्ट्रॉन से एक हाइड्रोजन गैस निकलेगा, तो एक इलेक्ट्रॉन, एक मोल इलेक्ट्रॉन से कितना निकलेगा, आधा मोल ऑफ हाइड्रोजन निकलेगा। तो अगर आपके पास गिवन कितना दिया, हाफ मोल इलेक्ट्रॉन, तो अगर आपके पास हाफ मोल इलेक्ट्रॉन है तो हाफ मोल इलेक्ट्रॉन से कितना आपका एच टू निकलेगा जी, बैलेंस इक्वेशन अकॉर्डिंग ये निकलेगा one by four H two, यानी वन बाई फोर मोल बोल सकते हैं हम लोग। तो one by four mole H two निकलने वाला है। अब इसका वॉल्यूम पता करना है एस टी पी पे, तो वॉल्यूम कैसे निकलेगा, तो वॉल्यूम इक्वल टू होगा twenty point four into mole यानी वन बाई फोर, ये वैल्यू आया था फाइव पॉइंट सिक्स लीटर। तो आपका जो आंसर होगा आंसर डी करेक्ट होगा इसका। तो बच्चों ये क्वेश्चन हम लोग सॉल्व के लिए फंडामेंटल तरीके से, इस तरह का सिंपल तरीका जल्दी कोई डिस्कस नहीं करेगा। तो आपको इस सॉल्यूशन से काफ़ी कुछ सीखना है और इसको डिफरेंट डिफरेंट तरीके पे क्वेश्चन पे आपको अप्लाई कर लेना है। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों इस क्वेश्चन बोला है कि एन का जब इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं पी टी इलेक्ट्रोड से तो उस केस में एच टू गैस निकलता है कैथोड पे, लेकिन जब मरकरी कैथोड का यूज करते हैं तो उस केस में सोडियम डिपोजिट करता है मरकरी कैथोड पे और सोडियम अमलगम का फॉर्मेशन होता है। इसका रीजन क्या है, तो बोला गया है कि मरकरी जब कैथोड लोगे तो मरकरी का बहुत हाई एफिनिटी होता है सोडियम आयन के लिए, क्योंकि सोडियम आयन से जब सोडियम बनेगा तो आपका अमलगम फॉर्म करेगा, और उसी कैथोड में अगर हम लेंगे एच प्लस तो उसमें आपको ज़्यादा वोल्टेज का रिक्वायरमेंट होगा। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा, the more voltage required to reduce H plus at H G then P T. तो इसका आंसर बी करेक्ट होगा। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन के एनालिसिस पे। बच्चों इस क्वेश्चन बोला गया है कि जब पाँच एम्पेयर का करंट पास करते हो through solution of zinc sulphate for forty minutes तो आपका जिंक कितना डिपॉजिट करेगा। तो ध्यान देना इस प्रोसेस में जिंक प्लस टू से क्या हो रहा है, जिंक का फॉर्मेशन हो रहा है। तो इस प्रोसेस में जिंक का जो इक्विवेलेंट वेट होगा, ये जिंक का मोलर मास बाई एन फैक्टर होता है, मोलर मास कितना होगा सिक्सटी फाइव, एन फैक्टर कितना होगा टू होगा, तो ये हो जाएगा ई। अब वेट का फॉर्मूला क्या होता है, वेट होता है जेड इंटू क्यू। जेड क्या होता है, जेड होता है ई, ई बाई एफ, ठीक है। तो जेड हो गया आपका ई बाई एफ। और चार्ज का वैल्यू क्या होगा, आई इंटू टी। करंट कितना था आपके पास पाँच एम्पेयर, टाइम है फोर्टी मिनट्स, उसको सेकंड में चेंज करो तो फोर्टी इंटू सिक्सटी। अब ई का वैल्यू पुट करते हैं तो सिक्सटी फाइव बाई टू कर लेते हैं ना, और एफ होगा nine six five double zero, तो ऊपर में five into forty into sixty है। अब इसको कैंसिल करना हम लोग को, तो ध्यान देंगे, इसको कैंसिल करोगे आप लोग तो आप ध्यान देना ये दो जीरो कैंसिल हो गया यहाँ पे। अब ये जो टू है ये टू से कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, तो ये टू हो गया, तो ऊपर क्या हो जाएगा sixty five into ten into six, नीचे हो जाएगा नाइन सिक्स फाइव। अब नीचे को जो नाइन सिक्स फाइव है उसको आप थोड़ा सा अप्रोक्सीमेट करके बोल सकते हो नाइन सिक्स जीरो, तो ऊपर sixty five into ten into six और डिवाइडेड है नाइन सिक्स जीरो कर सकते हो। अब ये कटेगा कितने बार में, तो कैंसिल करके देखो तो ये हो जाए, ये कटेगा आपका वन सिक्स जीरो, ठीक है। अब ये दस है तो यहाँ से इसको कैंसिल कर लो, तो ऊपर हो जाएगा सिक्सटी फाइव और नीचे हो चुका है सिक्सटीन, तो आपका जो आंसर आएगा सिक्सटी फाइव बाई सिक्सटीन, तो सिक्सटी फाइव बाई सिक्सटीन जो होता है वो नियर अबाउट कितना होगा चलो four point something, four point something. तो आपका जो आंसर होगा, आंसर जो होगा आंसर डी हो जाएगा। तो बच्चों लोग आपको इस क्वेश्चन में सीखने को मिला कि कैलकुलेशन को सिंप्लीफाई कैसे करना है। कॉन्सेप्ट तो बहुत सिंपल सा था, मेन था कि कैलकुलेशन कैसे करेंगे। तो कैलकुलेशन का हर स्टेप को हम लोग दिखा रहे हैं ताकि ड्यूरिंग एग्जाम आप कैलकुलेशन से डरो ना। देखो कैलकुलेशन पे ज़्यादा काम नहीं करना, जो आप लोग नाइन टेंथ तक जो सीखे थे ना वही अप्लाई करना होता है। तो बिना मतलब जो मैथ्स का फोबिया आप लोग के अंदर बैठा हुआ है उसे निकालो। कैलकुलेशन बहुत ईजिली होता है, तो थोड़ा बहुत अप्रोक्सीमेशन सीखेंगे, उसको अप्लाई करेंगे ड्यूरिंग प्रैक्टिस, वो ऑटोमेटिक आपके साथ ड्यूरिंग एग्जाम सेट हो जाएगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि सोडियम को जो हम डिपॉजिट करते हैं तो हम इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं molten mixture of forty percent N A C L का and sixty percent C S L two का। तो इसमें बोला गया है कि सी एस एल टू को हम ऐड क्यों करते हैं, तो ध्यान देना जो कैल्शियम क्लोराइड का एडिशन बेसिकली किया जाता है ताकि जो एन ए सी एल का मेल्टिंग पॉइंट है उसको लोअर किया जा सके। इसका मेल्टिंग पॉइंट को डिक्रीज करने के लिए हम लोग इसमें सी एस एल टू को ऐड करते हैं।
तो इसका आंसर डी होगा इसका करेक्ट। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों बोला गया है कि कॉपर सल्फेट का इलेक्ट्रोलाइसिस करने पे यूजिंग प्लेटिनम electrode आपको क्या मिलेगा। तो ध्यान देना आपके कैथोड पे कॉपर प्लस टू से कॉपर डिपॉजिट करने वाला है, और जो एनोड है एनोड पे क्या होगा, सल्फेट और OH दोनों होता है, OH माइनस आता है सॉल्वेंट से, तो आपका बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, सॉल्यूशन डाइल्यूट होता है जब तक कुछ मेंशन नहीं किया जाए। In case of sulphate, in case of sulphate by default आप मानोगे सॉल्यूशन क्या डाइल्यूट है, ये चीज़ ध्यान देना। जब भी सल्फेट रहेगा कुछ मेंशन नहीं है तो बाय डिफॉल्ट क्या माना डाइल्यूट मानोगे, और डाइल्यूट सॉल्यूशन में सल्फेट के रिस्पेक्ट में OH का ऑक्सीडेशन ईजी होता है, तो यहाँ O2 निकलेगा एनोड पे, तो एनोड पे O2 निकलेगा और कैथोड पे निकलेगा क्या है, कॉपर। यहाँ पे H plus भी था बट H plus और कॉपर में जल्दी कॉपर डिपोजिट करेगा क्योंकि कॉपर का रिएक्टिविटी हाइड्रोजन से क्या होता है, कम होता है। तो आपका O2 निकलेगा एनोड पे और कॉपर निकलेगा कैथोड पे। तो आंसर जो बी होगा, बी होगा करेक्ट। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों बोला गया इस क्वेश्चन में कि आप जब इलेक्ट्रोलाइसिस करते हो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का यूजिंग पीटी electrode तो आपको एनोड पे क्या मिलेगा। ध्यान देना आपके पास एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, एनोड का साइन पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव साइन पे नेगेटिव आयन अट्रैक्ट होगा तो इस सिस्टम में नेगेटिव आयन क्या होगा, सल्फेट आयन होगा एंड ओ एच माइनस होगा जो सॉल्वेंट से आएगा। अब चूंकि सॉल्यूशन डाइल्यूट है तो डाइल्यूट सॉल्यूशन में सल्फेट का अमाउंट डाइल्यूट होगा तो उसमें ऑक्सीडेशन डिफिकल्ट होता है, तो उसके इसमें ओ एच से ओ टू निकलता है, तो एनोड पे आपका ओ टू निकल जाएगा। आंसर बी इसका करेक्ट होगा। अगर आपका सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड होता तो कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन में सल्फेट का सॉल्यूशन कॉन्सेंट्रेटेड दिया हुआ क्वेश्चन में, तो उस केस में, उस केस में आपका सल्फेट का ऑक्सीडेशन होकर S two O eight minus two का फॉर्मेशन होता है। उस केस में ओ एच का ओ टू मत करना, ये मत करना। लेकिन चूंकि क्वेश्चन में डाइल्यूट दिया हुआ था तो डाइल्यूट सॉल्यूशन में आपका ओ एस ओ टू भेजना है आपको, ठीक। तो आंसर क्या होगा, बी होगा। मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे।
बच्चों लो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि उस डिवाइस का नाम बताना है जो कन्वर्ट करता है कंबशन ऑफ फ्यूल के एनर्जी को डायरेक्टली इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो ध्यान देंगे इस डिवाइस को हम बोलते हैं फ्यूल सेल, जहाँ पे हाइड्रोजन मीथेन लाइक फ्यूल को आप कंबशन करते हो और उस कंबशन के एनर्जी को हम कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल फॉर्म में। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल सेल। तो ध्यान देंगे एफिशिएंसी ऑफ फ्यूल सेल का जो डिफाइन किया गया है बेसिकली होता है delta G by delta H का रेशियो। तो जिस फ्यूल सेल का हम बात कर रहे हैं वहाँ पे एक रिएक्शन होगा, उस रिएक्शन का डेल्टा जी निकालना है, उस रिएक्शन का डेल्टा एच निकालना है, उसका जो रेशियो होता है वो उस सेल का एफिशिएंसी बताएगा। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि जिंक का कोटिंग करके हम आयरन को गैल्वनाइज कर सकते हैं।
बट रिवर्स ट्रू नहीं होता, यानी हम जिंक के ऊपर आयरन का लेयर बना के जिंक को कोट नहीं करते हैं। रीजन क्या होता है ध्यान देना, इसका सिंपल रीजन होता है कि जिंक और आयरन में रिएक्टिविटी में जिंक का रिएक्टिविटी क्या होता है, आयरन से ज़्यादा होता है, ठीक है। यानी अगर हम आयरन के ऊपर जिंक का कोटिंग करते हैं तो इसमें दो काम होता है, क्योंकि जो जिंक का लेयर होता है आयरन के लेयर को प्रिवेंट करता है बाहर के एटमॉस्फेयर से इंटरेक्ट करने से, इससे आपका आयरन का रस्टिंग प्रिवेंट होता है। और अगर जिंक का लेयर ब्रेक भी कर जाए तो उस केस में क्या होता है कि अगर आयरन का ऑक्सीडेशन होने का टेंडेंसी होगा भी तो जिंक जो कि ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है तो क्या करता है, उस टेंडेंसी को जिंक क्या करता है, खुद ऑक्सीडाइज करके उसको ब्लॉक करता है, यानी जिंक इलेक्ट्रॉन लूज करके आयरन को दोबारा दे देगा और उसको वापस भेज देगा। यानी जिंक चूँकि ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है तो अगर आयरन का ऑक्सीडेशन का टेंडेंसी होगा भी तो जिंक खुद ऑक्सीडाइज करके उसको ब्लॉक कर देगा। तो इसलिए जिंक का कोटिंग आयरन के ऊपर फिजिबल है, बट जिंक के ऊपर आयरन का कोटिंग फिजिबल नहीं होगा क्योंकि आयरन का रिएक्टिविटी जिंक से कम होता है। तो उस केस में अगर कोटिंग ब्रेक करता है तो जिंक के अगर ऑक्सीडाइज करता है तो आयरन उसको रिवर्स नहीं कर पाएगा, यानी खुद को सेक्रीफाइस करके जिंक को नहीं बचा पाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन डी, क्योंकि जिंक का रिएक्टिविटी ज़्यादा होता है तो उसका जो रिडक्शन पोटेंशियल का वैल्यू है ज़्यादा नेगेटिव होता है, ठीक है, as compare to iron. Simple words में इस ऑप्शन को अगर एक्सप्लेन करें तो सिंपल आपको बता रहा है कि जिंक ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है देन आयरन, इसलिए हम ऐसा काम नहीं कर पाएंगे कि जिंक को बचाने के लिए आयरन का कोटिंग कर दे, ठीक है। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में। बच्चों लोग इस क्वेश्चन बोला गया है कि जो भी शिप्स बने हुए थे आयरन से, उसके बॉटम को रस्टिंग से बचाने के लिए आप क्या मेथड यूज करोगे इन चारों में से। तो ध्यान देना, जो भी शिप्स आयरन से बने होते हैं जब मूव करते हैं आपके सॉल्टी वाटर में, यानी सी में मूव करते हैं, तो रस्टिंग बहुत फास्ट होता है। तो बाकी जो भी मेथड हम उसको अप्लाई करने के बाद हम एक्स्ट्रा प्रिकॉशन क्या लेते हैं कि उस शिप के बॉटम एरिया को कनेक्ट करते हैं मैग्नीशियम ब्रिक्स से। अब मैग्नीशियम जो ब्रिक्स होता है उसमें क्या होता है, एम जी मेटल है, जो कि एम जी मेटल का रिएक्टिविटी क्या होता है आपके आयरन से काफ़ी ज़्यादा होता है। तो अगर मान लेते हैं कि किसी भी रीजन से अगर आयरन अगर यहाँ पे रस्टिंग होना स्टार्ट हुआ तो आयरन रस्टिंग जो होगा तो खुद को ऑक्सीडाइज करने का की तरफ मूव करेगा। अब जो ऑक्सीडाइज होगा तो मैग्नीशियम जो है उसको पता है कि आयरन का ऑक्सीडेशन हो रहा है और मैग्नीशियम क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है, तो मैग्नीशियम खुद के इलेक्ट्रॉन को लूज करता है और इलेक्ट्रॉन दे करके वापस क्या होता है, वापस आयरन को क्या करता है, बैक भेज देगा, यानी उस रस्टिंग को ब्लॉक कर देगा। यानी इस केस में मैग्नीशियम खुद को ही सेक्रीफाइस कर रहा है और आयरन के रस्टिंग को क्या करता है, ब्लॉक करता है। तो ये मेथड हम लोग यूज करते हैं आपके शिप्स में। सेम मेथड यूज किया जाता है कि जो पाइपलाइंस, जो पाइपलाइंस होते हैं जो ज़मीन से काफ़ी अंदर बिल्ड होते हैं, उस पाइपलाइन में बेसिकली जैसे आपका ऑयल फ्लो कर रहा है तो उसमें क्या होता है कि कहीं भी रस्टिंग से अगर मान लेते हैं कि अगर आपका होल्स हो गया तो उसको वो प्रॉब्लमेटिक होता है। तो उससे बचने के लिए क्या करते हैं, उस केस में भी उस पाइपलाइन को कनेक्ट करते हैं एम जी ब्रिक्स से।
ठीक है, ताकि रस्टिंग क्या हो, प्रिवेंटेड रहे। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस एंड सॉल्यूशन। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन बोला गया है कि आयरन को हम रस्टिंग से बचाने के लिए किस मेटल का प्लेटिंग करते हैं। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें हम करते हैं गैल्वनाइजेशन यानी जिंक का कोटिंग करते हैं। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा बी। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
बच्चों इस क्वेश्चन में आपके सामने लिस्ट वन में कुछ कन्वर्जन मेंशन किया हुआ है और लिस्ट टू में उस कन्वर्जन के लिए आपका कितना फैराडे रिक्वायर्ड होगा मेंशन किया हुआ है। तो बेसिकली ये क्वेश्चन आपके इलेक्ट्रोलाइसिस टॉपिक से लिया हुआ है, या इसको बोल सकते हो कि ये टॉपिक आपके ELECTROCHEMISTRY के फैराडे लॉ से लिया हुआ है। तो ध्यान देंगे जो आपका लिस्ट वन का जो ए आपका जो प्रोसेस है उसमें बोला हुआ है कि आप एक मोल एच टू ओ कन्वर्ट कर रहे हो ओ टू में, तो एच टू ओ में ओ का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, माइनस टू होता है, और ओ टू में ओ का ऑक्सीडेशन स्टेट होता है जीरो। तो इस प्रोसेस में कहीं ना कहीं दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है। तो एक ओ एटम अगर माइनस टू से जीरो में कन्वर्ट होगा तो आपका दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होता है। और यहाँ पे मेंशन क्या हुआ, वन मोल एच टू ओ, तो वन मोल एच टू ओ में आपका ओ का कितना एटम होगा, तो ओ एटम होगा एक मोल। तो एक ओ एटम में दो इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा तो एक मोल ओ एटम में लॉस कितना होगा, दो मोल इलेक्ट्रॉन का। तो दो मोल इलेक्ट्रॉन का जो वैल्यू होता है चार्ज का होता है दो फैराडे, क्योंकि पता है कि एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है वन फैराडे, तो दो मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या होगा, दो फैराडे। तो आपका जो ए है, ए प्रोसेस मैच करेगा आपके सेकंड के साथ, इन लिस्ट टू का जो सेकंड है उसके साथ इन दो फैराडे से मैच करवा देना है इसको आपको। तो ए का टू है, ठीक है। जो बी लिस्ट वन का जो बी है उसमें प्रोसेस मेंशन किया हुआ है M N O four minus को आप चेंज करो एम एन प्लस टू में, तो ध्यान देना M N O four minus में एम एन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगा, प्लस सेवन उसको भेज रहा है प्लस टू में, तो इस प्रोसेस में पाँच इलेक्ट्रॉन का गेन होगा। तो एक पार्टिकल में पाँच इलेक्ट्रॉन का गेन होगा, तो आपके पास इसका दिया हुआ एक मोल, तो एक मोल में गेन कितने का होगा, पाँच मोल इलेक्ट्रॉन का। तो पाँच मोल इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या होगा, चार्ज का वैल्यू हो जाएगा फाइव फैराडे। तो बी जो है बी मैच करेगा फोर्थ के साथ, लिस्ट टू का फोर्थ से मैच करेगा। तो ए का टू बी का फोर, ए का टू बी का फोर, बस आपके फर्स्ट यानी वन ऑप्शन नंबर वन में दिया हुआ है। तो आपका जो ऑप्शन वन क्या होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट ध्यान देना, आपका सी जो है, सी में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है one point five mole of calcium. तो ध्यान देना कैल्शियम बेसिकली निकलता है कैल्शियम प्लस टू से, तो कैल्शियम प्लस टू से कैल्शियम निकालने के लिए आपको दो इलेक्ट्रॉन डालना पड़ता है। तो कैल्शियम का एक पार्टिकल के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो कैल्शियम का अगर एक मोल होगा तो इलेक्ट्रॉन का वैल्यू कितना होगा, दो मोल होगा। तो कैल्शियम का अगर 1.5 मोल चाहिए आपको तो उसका इलेक्ट्रॉन कितना देना पड़ेगा आपको, तीन मोल इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा। और तीन मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्या, क्या होता है बच्चे लोग, ये होता है तीन फैराडे।
तो जो सी है सी मैच करेगा वन के साथ, ठीक है। आपका जो डी होगा वन मोल एफ ई ओ को कन्वर्ट करना मेरे को एफ ई टू ओ थ्री में, तो इसमें बेसिकली आप क्या कर रहे हो, आयरन जो है एफ ई ओ में आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट होता है प्लस टू, इस प्लस टू को हम भेज रहे हैं कहाँ पे, प्लस थ्री में, इस प्लस टू को भेज रहे हैं हम लोग कहाँ पे, प्लस थ्री में, ठीक। तो इस प्रोसेस में आपका एक इलेक्ट्रॉन का लॉस होने वाला है। अब एफ ई ओ के एक मोल में एफ ई प्लस टू का है एक मोल होगा, तो अगर एक पार्टिकल में एक इलेक्ट्रॉन का लॉस होगा तो एक मोल में क्या होगा, आपका इलेक्ट्रॉन का वैल्यू क्या होगा, वन मोल हो जाएगा। और वन मोल इलेक्ट्रॉन का जो वैल्यू का चार्ज होता है क्या होता है, वन फैराडे होता है। तो आपका जो डी है डी मैच करेगा थ्री के साथ। तो अल्टीमेटली आपका जो सारा मैच हम लोग पहले ही सही ऑप्शन टिक कर चुके थे, तो अल्टीमेटली हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, वन, जो कि हम लोग पहले से मार्क कर चुके हैं। तो ये क्वेश्चन था, इस ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर एनालिसिस। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बच्चों लोग आपसे हमने एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें बोला गया है कि कॉपर का डिपोजिशन हो रहा है जब हम करंट पास करते हैं कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में, और बोला गया है कि करंट हम पास कर रहे हैं 9.6487 एम्पेयर और टाइम जो पास किया गया है ये पास किया गया 100 सेकेंड के लिए। तो आपसे पूछा गया है कि कॉपर का वेट कितना डिपॉजिट करने वाला है। तो ध्यान देंगे इसको हम दो तरीके से सॉल्व करते हैं। तो पहला अप्रोच अपना फंडामेंटल अप्रोच होगा, उसमें ध्यान देंगे कॉपर प्लस टू में अगर आप दो इलेक्ट्रॉन डालते हो तो आपका कॉपर फॉर्म करता है, यानी एक कॉपर बनाने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो अगर आपको चाहिए एक मोल कॉपर, तो एक मोल कॉपर के लिए कितना इलेक्ट्रॉन पास करना पड़ेगा, दो मोल इलेक्ट्रॉन पास करना पड़ेगा। और दो मोल इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है उसको दो फैराडे बोलते हैं, तो यानी दो faraday equivalent to one mole of copper, ठीक है। अब ध्यान देंगे आपके सामने करंट का वैल्यू दिया हुआ है nine six four, nine point six four eight seven. तो पहले हम लोग चार्ज पता करते हैं, तो चार्ज जो पता करेंगे तो चार्ज का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो आई इंटू टी, ये हो जाएगा nine six four point eight seven coulomb हो जाएगा, ठीक है। इसको चेंज करो फैराडे में, तो कितना फैराडे चार्ज पास किए हो, तो चार्ज को डिवाइड करते हैं हम लोग nine six four eight seven से, तो आपका फैराडे मिल जाएगा, कितना फैराडे पता चल जाएगा। तो आप पता करोगे तो फैराडे का वैल्यू आ जाएगा ये, तो चार्ज आ जाएगा आपका एफ बाई हंड्रेड फैराडे। तो ध्यान देना अकॉर्डिंग टू गिवन इक्वेशन क्या हो सकता है कि दो फैराडे से कॉपर का एक मोल डिपॉजिट करता है, तो अगर एक फैराडे होगा तो मोल कितना होगा, हाफ मोल होगा। तो आपका चार्ज का वैल्यू कितना है, एफ बाई हंड्रेड फैराडे, तो उस केस में आपका मोल कितना होगा, मोल होगा वन बाई टू हंड्रेड। तो ये हमको कॉपर का मोल मिल गया। अब कॉपर का वेट निकालना है तो सिंपली क्या करेंगे, वेट मतलब क्या होगा, तो वेट मतलब हो जाए वेट इंटू क्या होगा, तो mole into molar mass. Molar mass कितना दिया कॉपर का, सिक्स थ्री, गिवन क्वेश्चन में सिक्सटी थ्री दिया तो इसको इतना ही हम लेके चलते हैं, ठीक है। तो ध्यान देंगे, अब इस, इसके अकॉर्डिंग आप देखोगे तो वेट कितना हो जाए, तो one by two hundred into six three, तो ये वैल्यू जो आएगा, ये वैल्यू हो जाएगा अराउंड आ जाएगा point three one five gram. तो आपका जो ऑप्शन टू होगा इसका करेक्ट आंसर था। तो ये था अपना आंसर यूजिंग फंडामेंटल अप्रोच। अब हम लोग मूव करते हैं, इस आंसर को निकालेंगे यूजिंग फैराडे लॉ। तो फैराडे लॉ के अकॉर्डिंग क्या था कि वेट जो डिपॉजिट होता है ये होता है equal to Z I T. तो I T का वैल्यू तो हम निकाल चुके थे, I T का वैल्यू कितना था अपने पास, इतना है, तो Z into nine six four point eight seven. अब जेड क्या होता है, जेड होता है, जेड होता है आपका इक्विवेलेंट वेट बाय फैराडे का वैल्यू। अब आपको पता है कि कॉपर का एन फैक्टर कितना होता है, टू होता है, तो यहाँ पे जो इक्विवेलेंट वेट होगा ये हो जाएगा उसका molar mass by two. Molar mass कितना दिया हुआ सिक्स थ्री, तो बाई टू पुट करेंगे और एफ के बदले क्या पुट करेंगे, तो एफ के बदले पुट करोगे आप जो गिवन वैल्यू दिया हुआ है। अब इसको बस पुट कर दो आप, तो जेड हो जाएगा ई, ई हो जाएगा सिक्स थ्री बाई टू हो जाएगा। नीचे जो एफ का वैल्यू कितना दिया हुआ है nine six five, nine six four eight seven, ये वैल्यू यहाँ पे पुट करो नीचे में, और ऊपर नाइन सिक्स फोर एट सेवन रहेगा। तो अल्टीमेटली वैल्यू फिर से निकल के आ जाएगा six three by two hundred, यानी आ जाएगा पॉइंट थ्री वन फाइव ग्राम। यानी इस तरीके से भी आपका जो आंसर आ रहा है ऑप्शन बी आ रहा है। तो ये था इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। तो बच्चों लोग मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के एनालिसिस पे।